मुझे आज भी बखूबी याद है, सन 2015 की बात है जब मैंने अपना कॉल सेंटर का जॉब छोड़ करके किसी यूट्यूबर का वीडियो देख के ही WordPress सीखना शुरू किया था। और नवंबर 2015 में मुझे पहला प्रोजेक्ट मिला था, क्लाइंट का नाम था डेनियल टेंसले। 300 डॉलर का पहला प्रोजेक्ट था। आप यहाँ पे डेट भी देख सकते हो, 11 नवंबर 2015 को ये प्रोजेक्ट मिला था। इसके बाद सेम क्लाइंट ने मुझे अगला प्रोजेक्ट दिया 420 डॉलर का। फिर डेनियल टेंसले ने मुझे अगला प्रोजेक्ट दिया 400 डॉलर का, 311 डॉलर का, 380 डॉलर का, 200 डॉलर का एंड सो ऑन। तो एक ही क्लाइंट से मैंने तकरीबन 2300 यूएस डॉलर्स, अगर इंडियन रुपीज़ में बात करें तकरीबन एक लाख अस्सी हज़ार रुपये सिर्फ WordPress पे वेबसाइट से डेवलप करके ही अर्न किया। और आज की डेट में ऑलमोस्ट मैं 50,000 यूएस डॉलर से भी ज़्यादा की अर्निंग कर चुका हूँ। एक बार आपको पेज भी रिफ्रेश करके दिखा दूँ, 50,000 यूएस डॉलर्स, अगर इंडियन रुपीस में बात करें तकरीबन 42 लाख रुपए मैंने सिर्फ WordPress पे वेबसाइट से डेवलप करके ही अर्न किया है। और आप यहाँ पर क्लाइंट्स के रिव्यूज़ भी देख सकते हो। जैसे एक प्रोजेक्ट मैंने किया था हंड्रेड डॉलर मैंने इस पर कमाए हैं, दूसरा प्रोजेक्ट था पचास डॉलर कमाया है, इसके बाद छः सौ आठ डॉलर का भी ये प्रोजेक्ट था, ये भी WordPress से रिलेटेड ही था। एक प्रोजेक्ट है जिसपे एक सौ छिहत्तर घंटे मैंने काम किया है, एक घंटे का मैं दस डॉलर चार्ज करता हूँ, मतलब सत्रह सौ साठ डॉलर मैंने सिर्फ एक ही प्रोजेक्ट पे अर्न किया है, तकरीबन डेढ़ लाख रुपए। तो WordPress में वाकई बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में WordPress सिखाऊंगा। आठ साल का मेरा एक्सपीरियंस है, मैं रियल क्लाइंट्स के लिए वेबसाइट्स डेवलप करता हूँ, कोई मैं ऐसी आपको थ्योरिकल चीज़ें नहीं दूंगा। पूरा जीरो लेवल से लेकर के कि WordPress पे वेबसाइट कैसे डेवलप करते हैं, सेटअप कैसे करना है, डोमेन होस्टिंग और एक वेबसाइट को बना के कैसे लाइव करना है। तो यहाँ पर मैंने आपके लिए एक demo site open की है। ये एक डिजिटल मार्केटिंग कंपनी की वेबसाइट है, हालांकि एक demo site है बट इस तरह की साइट आज की डेट में हम बनाना सीखेंगे। बड़ी अमेजिंग साइट है। यहाँ पर आप देख सकते हो सबसे टॉप वाला जो एरिया है इसे हम कहते हैं हेडर एरिया। तो यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पे हम एक लोगो पुट करना सीखेंगे। मैं आपको लोगो डिजाइन करना सिखाऊंगा, वो भी बिना फोटोशॉप के, बिना ग्राफिक डिजाइनिंग स्किल के। कोई भी अपना लोगो खुद का बना सकता है और 100% कॉपीराइट फ्री लोगो रहेगा। Then after ये सारे मेन्यूज कहलाते हैं। इस तरह के मेन्यूज हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं वो मैं आपको सिखाऊंगा। यहाँ पे काफी बड़ा ये बैनर एरिया कहलाता है, इसे हम हीरो सेक्शन भी कहते हैं, जिसमें ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसे हम हेडिंग कहेंगे। ये सब हेडिंग कहलाती है और ये लॉन्ग टेक्स्ट है। ये कैसे पुट करते हैं, किस तरह से ऊपर नीचे लेफ्ट राइट में अरेंज करते हैं, फॉन्ट साइज छोटा बड़ा कैसे करते हैं, चेंज कैसे करते हैं, फॉन्ट कलर कैसे चेंज करते हैं, वो सारी चीज़ें हम बिना कोडिंग के इस पूरे वीडियो में सीखने वाले हैं। यहाँ पर ये खूबसूरत सा बटन लगा हुआ है जिसमें दो कलर्स का कॉम्बिनेशन लिया गया है। अगर आप यहाँ पे गौर से देखोगे ये डार्क पिंक है और ये थोड़ा फेडेड टाइप का पर्पल कलर है। तो इस तरह का ग्रेडियंट बैकग्राउंड बटन में कैसे लेते हैं ये मैं आपको सिखाऊंगा। इस बटन पे क्लिक करने पे कोई स्पेसिफिक पेज ओपन हो जाता है, तो लिंक वगैरह कैसे लगाना होता है वो सारी चीजें हम सीखने वाले हैं। Then after यहाँ पे काफी बड़ी सी एक इमेज है, देखो ये एक इमेज है, लेफ्ट हैंड साइड पे इमेज है, राइट हैंड साइड पे ये हेडिंग लिखी है, इसके बाद यहाँ पे टेक्स्ट है, फिर बटन है। तो ये सारा सेक्शन कैसे क्रिएट होगा ये मैं आपको सिखाऊंगा, वो भी बिना कोडिंग के। आपको एक लाइन ऑफ कोड भी लिखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। इस तरह का सेक्शन कैसे क्रिएट करते हैं जहां पे आइकन्स हैं, इसके बाद हेडिंग है, टेक्स्ट है, यहाँ पे एक बटन लगा हुआ है जो कि ओवरलैप कर रहा है। देखो आप यहाँ पे ये पूरा एक सेक्शन है, इसके ऊपर बटन ओवरलैप करता है, मतलब चढ़ा हुआ है। तो इस तरह की ओवरलैपिंग हम कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखो थोड़ा थ्री डी टाइप का इफेक्ट भी लगा है, मतलब ये व्हाइट कलर का सेक्शन है बट यहाँ पे थोड़ा शेडो टाइप का इफेक्ट लगा हुआ है। इसे हम बॉक्स शेडो इफेक्ट कहते हैं। ये कैसे लगाएंगे आप सीखेंगे इस पूरे वीडियो में। ओवरऑल यहाँ पे एक वीडियो भी लगा हुआ है, क्लिक करने पे एक वीडियो प्ले हो जाता है यूट्यूब का। तो इस तरह से वीडियोस कैसे आप अपने वेब पेज में लगा सकते हो ये भी आप सीखने वाले हो। बैकग्राउंड कलर आप देखो यहाँ पे पर्पल बैकग्राउंड कलर है, ये वीडियो भी ओवरलैप हो रहा है, मतलब दो सेक्शंस के बीच में वीडियो ऊपर वाले सेक्शन पे ओवरलैप कर रहा है। तो कैसे कर सकते हैं ये सारी चीजें आप सीखने वाले हो। यहाँ पर देखो ये इमेज लगी है, तिरछी इमेज है, राइट हैंड साइड पे ऑरेंज कलर से यहाँ पे हेडिंग लिखी है, व्हाइट कलर से टेक्स्ट है, देन बटन है। तो इस तरह का सेक्शन भी आप क्रिएट करना सीखोगे। यहाँ पर देखो ये इफेक्ट आपको दिख रहा होगा, तिरछा टाइप का इफेक्ट है, बेसिकली ये शेप्ड डिवाइडर होता है, तो इसे भी लगाना हम सीखने वाले हैं। ये एनिमेशन कैसे लगाते हैं, आपने देखा होगा जैसे ही मैंने स्क्रॉल किया इस सेक्शन को तो ये इमेज राइट हैंड साइड वाली थोड़ी सी एनिमेट होकर के आई। इसको भी क्रिएट करना आप सीखोगे। यहाँ पे बुलेट पॉइंट्स में डेटा रखा हुआ है, कैसे पुट करना ये आप सीखने वाले हो। नीचे यहाँ पर सक्सेस स्टोरीज यानी कि टेस्टिमोनियल्स, हैप्पी कस्टमर्स होते हैं, उनके रिव्यूज आप अपने वेब पेज पे लगा सकते हो। इमेजेस हैं, यहाँ पर टेक्स्ट है, यहाँ पे उनके बारे में थोड़ी बहुत डिटेल दी हुई है, इसको भी क्रिएट करेंगे। एक फॉर्म यहाँ पे बना हुआ है, हालांकि ये तो बड़ा बेसिक सा फॉर्म है, बट हम थोड़ा एडवांस लेवल का फॉर्म बनाएंगे जिसे हम कॉन्टैक्ट फॉर्म कहते हैं। यूजर उस फॉर्म को फिलअप करके आपसे कॉन्टैक्ट कर सकता है, वो फॉर्म क्रिएट करना भी आप सीखोगे। एक शानदार इफेक्ट यहाँ पे देखो, जैसे ही मैं स्क्रॉल अप करता हूँ ना, देखो बैकग्राउंड से ये इमेज थोड़ी सी मूव होती दिखाई दे रही है, दिख रही है आपको, बैकग्राउंड में थोड़ी सी मूव हो रही है, स्क्रॉल करने पे हो रही है। तो ये कैसे क्रिएट करते हैं इस तरह का सेक्शन, ये भी आप सीखने वाले हो। और यहाँ पर सोशल मीडिया आइकन्स है, फेसबुक है, ट्विटर है, लिंक्डइन है, इंस्टाग्राम वगैरह है। तो आप जितने चाहो उतने सोशल मीडिया आइकन्स पुट कर सकते हो और अपने सोशल मीडिया प्रोफाइल के लिंक्स भी अपनी वेबसाइट पे लगा सकते हो। तो इस तरह की एक अमेजिंग वेबसाइट हम बनाना सीखेंगे। और एक चीज आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे जो चीज मैं आपको सिखाने वाला हूं, बस आप इसको प्रॉपर तरीके से सीख लेना, इस ट्यूटोरियल से आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा। आप किसी भी तरह की डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स बना पाओगे। मतलब माइंड में कोई भी आपके पास आइडिया आएगा कि मेरे को ऐसी वेबसाइट बनानी है, ये कल को क्लाइंट आपको मिल जाता है, उसके माइंड में कोई नया आइडिया है, वो अपने आइडिया के हिसाब से वेबसाइट कस्टमाइज करवाना चाहता है, तो आप उसके लिए इजीली वेबसाइट बना पाओगे। और मैंने आपके लिए पूरा का पूरा प्लान रेडी किया हुआ है, हम Step-by-step आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले एक फ्री डोमेन नेम कैसे मिलेगा वो मैं आपको बताऊंगा। एक ऐसी वेब होस्टिंग चूज करेंगे जो सस्ती भी होगी, अच्छी भी होगी। ये डोमेन होस्टिंग क्या होता है इसके बारे में डिटेल में समझेंगे भी, और मैं आपको इसको परचेज करना सिखाऊंगा। WordPress एक ऐसा टूल है जिसमें बिना कोडिंग के वेबसाइट्स बना सकते हो। कैसे इंस्टॉल करना है फ्री ऑफ कॉस्ट वो मैं आपको सिखाऊंगा। एक फ्री थीम हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं, उस थीम पे ही हम इस तरह की प्रीमियम वेबसाइट बनाना सीखेंगे। देन आफ्टर प्लगइन्स को इंस्टॉल करना सीखेंगे। प्लगइन्स बेसिकली छोटे छोटे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो आपकी वेबसाइट में फीचर्स को ऐड करते हैं, फंक्शनैलिटीज को ऐड करते हैं। तो यहाँ पर हम Elementor Pro एक प्लगइन यूज करने वाले हैं जो कि एक पेड प्लगइन है, बट ये आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में प्रोवाइड करूंगा।
कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। फिर पेजेस क्रिएट करेंगे, मेन्यूज क्रिएट करेंगे, अपने होम पेज को डिजाइन करेंगे, कॉन्टैक्ट पेज क्रिएट करेंगे, कॉन्टैक्ट पेज पे गूगल मैप्स भी लगाएंगे, ड्रैगेबल गूगल मैप रहेगा, कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करेंगे, आप अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स पुट कर सकते हो। इसके बाद फ्री लोगो डिजाइन करना सीखेंगे, अपना खुद का हेडर डिजाइन करेंगे, खुद का फुटर डिजाइन करेंगे। ये वीडियो थोड़ा सा डिटेल्ड होगा क्योंकि मैं सारी चीज़ें प्रैक्टिकल सिखाता हूँ और पूरा डिटेल में सिखाऊंगा, कोई भी चीज़ मिस नहीं करूंगा। तो आप थोड़ा टाइम निकाल करके प्रॉपर तरीके से इस वीडियो को देखें। WordPress एक लाइफ चेंजिंग प्लेटफॉर्म है, अगर आपने इसको सही तरीके से सीख लिया तो आपकी लाइफ सेट हो सकती है, फाइनेंशियली आप बिल्कुल फ्री हो सकते हो, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं पैसे कमाने की। लेकिन इस स्किल को पहले सीखना बेहद ज़रूरी है। अगर मैं WordPress नहीं सीखता तो आज आपको नहीं सिखा पाता, आज इस जगह पर नहीं बैठा होता और हर एक चीज़ जो मुझे पसंद आती है वो नहीं खरीद पाता। WordPress ईजी भी है, WordPress पॉपुलर है, WordPress सिक्योर है और मार्केट में WordPress के सैकड़ों प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं। लोग खुद से कहते हैं कि मुझे WordPress पे वेबसाइट चाहिए। मैं आपको एक बार दिखा भी देता हूं, एक बार फाइंड वर्क वाले पेज पे चलते हैं, मैं आपको दिखाता हूं। लोग खुद से कहते हैं कि WordPress पे वेबसाइट चाहिए। देखो यहाँ पे रेप्लिकेट सिंपली WordPress वेब, बंदा खुद कह रहा है WordPress पे वेबसाइट बनी हुई उसे डुप्लीकेट करना है, पचास डॉलर का बजट है, पचास डॉलर यानी साढ़े तीन हजार रुपए। दूसरी एक और है, need a WordPress website for digital marketing company. लो हम खुद डिजिटल मार्केटिंग का यहाँ पे वेबसाइट बनाने वाले हैं और प्रोजेक्ट भी देखो लाइव पड़ा हुआ है, आठ घंटे पहले क्लाइंट ने डाला है, प्रोजेक्ट भी इंडिया से ही है और यूजर को डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी के लिए ही WordPress पे वेबसाइट चाहिए। एक और प्रोजेक्ट है developing real estate website on WordPress and Elementor, तीन सौ डॉलर का बजट है, दो घंटे पहले क्लाइंट ने पब्लिश किया है और ये भी इंडिया से ही क्लाइंट है। तो भाई WordPress के बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स अवेलेबल होते हैं, तो WordPress को प्रॉपर तरीके से सीख लीजिए और इसको अपना प्राइमरी सोर्स ऑफ इनकम बनाइए। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई Saddam Kassim, आठ साल से WordPress वेबसाइट्स डेवलप कर रहा हूं रियल क्लाइंट्स के लिए। सो विदाउट फर्दर डिले चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई हमारे प्लान के हिसाब से सबसे पहले हम समझेंगे ये डोमेन नेम और वेब होस्टिंग होता क्या है। देखो आप कोई भी चीज़ शुरुआत कर रहे हो तो पहले पता तो होनी चाहिए ना कि हाँ ये चीज़ है क्या एक्चुअल में। डोमेन नेम आपके ब्लॉग का या आपकी वेबसाइट का नाम होता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कभी ना कभी अमेजन से शॉपिंग तो ज़रूर की होगी, है ना। आप अमेजन की वेबसाइट कैसे ओपन करते हो? अगर मोबाइल ऐप नहीं है, अगर आप कंप्यूटर बैठे हो कैसे ओपन करते हो? आप टाइप करते हो अमेजन डॉट इन तो अमेजन की वेबसाइट ओपन हो जाती है। या अगर आपको फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करनी है तो आप क्या टाइप करते हो? फ्लिपकार्ट डॉट कॉम, तो भाई फ्लिपकार्ट की साइट ओपन हो जाती है, है ना। तो ये जो फ्लिपकार्ट डॉट कॉम है या अमेजन डॉट इन है, ये डोमेन नेम कहलाता है। वेबसाइट का नाम या हम यूं कह लें वेबसाइट का इंटरनेट पे एड्रेस कहलाता है। इसे हम यूआरएल भी कहते हैं, ठीक है। इसे हम वेबसाइट का लिंक भी कहते हैं। चारों चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। अब एक डाउट आपके माइंड में हो सकता है, ये अमेजन डॉट इन है, ये फ्लिपकार्ट डॉट कॉम है, तो ये इन कॉम ये क्या चीज़ है? इसे हम डोमेन एक्सटेंशन कहते हैं। डॉट इन का मतलब ये है कि ये इंडिया को रिप्रेजेंट करता है। आपने कभी ना कभी ऑनलाइन गाने ज़रूर डाउनलोड किए होंगे। सॉन्ग्स डॉट पी के काफ़ी पॉपुलर वेबसाइट थी, सॉन्ग्स डॉट पी के।
तो वो डॉट पी के जो था ना, वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करता था, यानी कि वो वेबसाइट या वो डोमेन पाकिस्तान से बिलोंग करता है। अगर कोई वेबसाइट है जिसमें लास्ट में लगा हुआ है डॉट को डॉट यू के, तो यानी वो वेबसाइट यूनाइटेड किंगडम की है। और डॉट कॉम का मतलब कमर्शियल डोमेन है। डॉट कॉम से पता नहीं चलता किस कंट्री की वेबसाइट है या किस कंट्री का डोमेन नेम है। तो ये सारे डोमेन एक्सटेंशन कहलाते हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन ये खड़ा होता है कि अगर मैंने डॉट इन डोमेन नेम ले लिया है तो क्या मेरी वेबसाइट सिर्फ इंडिया में ही खुलेगी, क्या कहीं और नहीं खुलेगी? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। डोमेन एक्सटेंशन से सिर्फ ये मालूम चलता है कि वो पर्टिकुलर वेबसाइट किस कंट्री से बिलोंग करती है, that's it. बाकी वेबसाइट आपकी पूरी दुनिया में किसी भी कोने में खुलेगी, बस इंटरनेट बंदे के पास होना चाहिए, आपकी वेबसाइट कहीं से भी एक्सेस की जा सकती है। ठीक है, तो ये आपका हो गया डोमेन नेम। अब दूसरी चीज़ है वेब होस्टिंग। ये क्या चीज़ होती है? अमेजन वेबसाइट है, है ना, हमने टाइप किया अमेजन डॉट इन, जैसी वेबसाइट ओपन हुई यहाँ पे बहुत सारी इमेजेस भी हैं, टेक्स्ट भी लिखा हुआ है, कुछ वीडियोस वगैरह भी होंगे। भाई इन सब का कुछ ना कुछ साइज़ तो होता है ना। हमारी वेबसाइट पे अगर हम ये सारा कंटेंट रखेंगे तो हमारी वेबसाइट का काफ़ी बड़ा साइज़ भी बनता है। अब इंटरनेट पे अगर वेबसाइट चलानी है तो हमें इंटरनेट पे वेब स्पेस लेना पड़ेगा, किराए पे हमें स्पेस लेना होता है, वहाँ पे हमारी वेबसाइट का सारा कंटेंट रख दिया जाता है और तभी हमारी वेबसाइट इंटरनेट पे चलती है, या हम यूँ कह लें इंटरनेट पे लाइव होती है। तो यहाँ पे जो वेब होस्टिंग है वो बेसिकली एक कंपनी होती है जो हमें वेब स्पेस प्रोवाइड करती है। डोमेन नेम आपको क्लियर है, वेब होस्टिंग आपको क्लियर हो गया। अब मार्केट में बहुत सारी कंपनीज हैं जो आपको डोमेन नेम प्रोवाइड करती हैं, आपको वेब होस्टिंग प्रोवाइड करती हैं। आपने गोडैडी का नाम सुना होगा, ब्लू होस्ट का नाम सुना होगा, बिग रॉक का नाम सुना होगा, कई सारी कंपनीज हैं। मैं ऑलमोस्ट हर एक कंपनी को यूज़ कर चुका हूँ अपने आठ साल करियर में। अभी तक जो सबसे बढ़िया कंपनी मुझे लगी है वो है Hostinger। Hostinger की वेबसाइट है H O S T I N G E R dot in. Hostinger कमाल की वेब होस्टिंग कंपनी है। सबसे अच्छी बात यह है कि हर एक होस्टिंग प्लान के साथ हमें डोमेन नेम बिल्कुल फ्री मिलता है। दूसरी कंपनीज फ्री नहीं देती हैं, वो आपसे पैसे चार्ज करती हैं, बट Hostinger में आपको बहुत सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती हैं वेब होस्टिंग के साथ में। तो यहाँ पे हम Hostinger की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। इसके बाद आपको WordPress मेन्यू पे जाना होता है। नाउ यहाँ पर सबसे नीचे आपको तीन प्लान देखने को मिलते हैं। हम अपनी नीड के हिसाब से प्लान लेते हैं, ठीक है। पहला प्लान है प्रीमियम प्लान, जिसकी कॉस्ट नो डाउट सबसे कम है, one forty nine rupees per month. अब इस प्लान में आपको क्या मिलता है, आप एक वेब होस्टिंग में सौ वेबसाइट्स तक बना सकते हो। ये सबसे अच्छी बात है Hostinger में। जितने भी प्लान है ना, देखो हर एक प्लान में कम से कम आप सौ वेबसाइट तो बना ही सकते हो। इसमें तो आप तीन सौ वेबसाइट बना सकते हो। कौन सा प्लान है? क्लाउड स्टार्टअप है। अब सौ वेबसाइट का मतलब क्या हुआ, आज की डेट में मान लो आपको एक क्लाइंट मिलता है, आपने एक डोमेन नेम बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इस प्लान में तो आपको मिल जाएगा। आपने क्लाइंट के लिए साइट बना दी, क्लाइंट से आपने होस्टिंग के पैसे ले लिए चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये पर ईयर के हिसाब से, ठीक है। कल को दूसरा क्लाइंट मिल गया तो आप उसकी भी वेबसाइट आप इसी प्लान में बना सकते हो। क्लाइंट से आप चार से पाँच हज़ार रुपये चार्ज कर लेना, बस आपको डोमेन अलग से खरीदना पड़ेगा, क्योंकि इस प्लान में आपको एक डोमेन तो भाई बिल्कुल फ्री मिलेगा, बाकी निन्यानवे अदर वेबसाइट्स अगर आपको बनानी है तो आपको निन्यानवे अदर डोमेन्स खरीदने पड़ेंगे, ठीक है। लेकिन होस्टिंग की कॉस्ट आपकी बच जाएगी। आप हर बार क्लाइंट से तीन से चार हजार रुपए लो, लेकिन यहाँ पे आप सौ वेबसाइट तक बना सकते हो, मतलब आपके पैसे सिर्फ एक बार लगते हैं, अब बाकी आप क्लाइंट से रिकवर करते रहो। तो ये एक अच्छा अर्निंग सोर्स भी बन जाता है। दूसरी चीज, इस प्रीमियम प्लान में आपको स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस मिलती है, बहुत हाई फाई परफॉर्मेंस नहीं मिलेगी। वहीं अगर बिजनेस प्लान की बात करें तो इसमें आपको फाइव एक्स तक की स्पीड मिल जाती है, मतलब आपकी वेबसाइट पांच गुना ज्यादा फास्ट लोड होती है। इस वाले प्लान में हंड्रेड जीबी का एसएसडी स्टोरेज मिलता है, मतलब सौ जीबी तक आप टोटल स्टोर कर सकते हो अपनी हंड्रेड वेबसाइट्स पे या एक ही वेबसाइट पे। जबकि यहाँ पे आपको दो सौ जीबी तक का एनवीएमई स्टोरेज मिलता है, बहुत फास्ट आपका डेटा प्रोसेस वगैरह होगा। इसके बाद वीकली बैकअप्स मिलते हैं, यहाँ पर डेली बैकअप मिलता है। इसका फायदा यह है कि मान लीजिए अगर आपकी वेबसाइट में कोई दिक्कत आ गई है तो डेली बैकअप आपके पास रहेगा, आप पिछले दिन का बैकअप रिस्टोर करवा लोगे, पूरी पूरी साइट आपकी रिस्टोर हो जाती है। देन आफ्टर दोनों प्लान में आपको अनलिमिटेड फ्री एसएसएल मिलता है। ये बेहद इंपॉर्टेंट फीचर है। एसएसएल का मतलब यहां पर आप देखो लॉक सिंबल दिख रहा है आपको डोमेन के पहले लिख के आता है कनेक्शन सिक्योर। आज की डेट में गूगल ने मैंडेटरी कर दिया है, अगर आपको गूगल पर रैंक करना है तो आपके डोमेन नेम पर एसएसएल सर्टिफिकेट इंस्टॉल्ड होना ही चाहिए, सिक्योर सॉकेट लेयर। तो Hostinger में आपको ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, अदर कंपनीज आपसे पैसे चार्ज करती हैं। फिर अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, दोनों प्लान में आपको एक डोमेन बिल्कुल फ्री मिलेगा, अदर डोमेन्स आपको खरीदने पड़ेंगे, बट स्टार्टिंग में एक डोमेन आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। बिजनेस प्लान में आपको फ्री सीडीएन मिलता है, कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क, बट आपको प्रीमियम प्लान में ये फीचर नहीं मिलता है। ये काफी इंपॉर्टेंट फीचर है, अगर आप सिक्योर तरीके से अपनी वेबसाइट को फास्ट डिलीवर करना चाहते हो अपने डेडिकेटेड ऑडियंस को, यानी कि आपकी वेबसाइट फास्ट लोड हो उनके ब्राउजर पे, तो सीडीएन बेहद इंपॉर्टेंट फीचर है। तो ये सीडीएन तो आपको बिजनेस प्लान में एब्सोल्युटली फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है, और बिजनेस प्लान में आपको एनहांस्ड डीडॉस प्रोटेक्शन भी मिलता है। डीडॉस अटैक आजकल बहुत ज्यादा होता है वेबसाइट्स पे, हैकर्स आपकी वेबसाइट पे इलीगल ट्रैफिक भेज के आपके वेबसाइट को डाउन करवा देते हैं। तो बिजनेस प्लान में आपको ये फीचर मिलता है, बट यहाँ पर आपको सिंपली स्टैंडर्ड डीडॉस प्रोटेक्शन मिलता है, मतलब नॉर्मल वाला, तो उतना हाई प्रोटेक्शन यहाँ पे नहीं है, लेकिन इस वाले प्लान में ज्यादा अच्छा रहेगा। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि आप बिजनेस प्लान चूज करें अगर आप सीरियसली WordPress सीख रहे हैं और अपनी क्लाइंट्स के लिए वेबसाइट्स बनाना शुरू करने वाले हैं। तो बिजनेस प्लान लेने से पहले बात करते हैं कि आपको Elementor Pro plugin absolutely फ्री कैसे मिल सकता है। अगर आप मेरा affiliate link Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger use करते हैं, यहाँ पे आप एफिलिएट लिंक मेरा देख सकते हो Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger. अगर आप इस लिंक को यूज़ करते हो आपको दो फायदे होने वाले हैं। पहला फायदा तो ये है कि आपको होस्टिंग पे 10% का एब्सोल्युटली डिस्काउंट मिल जाएगा। दूसरा फायदा ये है कि आपको Elementor Pro प्लगइन जिसका एक्चुअल कॉस्ट $59 है वो आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलेगा और Elementor Pro प्लगइन आज के इस वीडियो में हम यूज़ करने वाले हैं। वापस आप फिर से Hostinger के डैशबोर्ड पे आ जाओगे, आपको सिंपली यहाँ पे बिजनेस प्लान चूज करना अगर आपका बजट है तो। अगर बजट नहीं है तो फिर आप प्रीमियम प्लान भी ले सकते हो। एटलीस्ट स्टार्टिंग तो करनी है ना, आप स्टार्ट तो करो कम से कम, बाद में आप चाहो तो बिजनेस प्लान में अपग्रेड भी करवा लेना अगर आप प्रीमियम प्लान अभी ले रहे हो तो। नाउ अब हमें यहाँ पे बिलिंग पीरियड चूज करना होगा। आप जो वेब होस्टिंग लेने वाले हो या तो आप एक महीने के लिए ले सकते हो, एक साल के लिए ले सकते हो, दो साल या चार साल। एक महीने की होस्टिंग कभी मत लेना, बहुत महंगी पड़ेगी, छः सौ निन्यानवे रुपये पर मंथ। अगले महीने फिर से आपको इतना ही अमाउंट पे करना पड़ेगा, तो ये तो बहुत एक्सपेंसिव है और एक महीने में आप कुछ भी सीख नहीं पाओगे। एटलीस्ट आप बारह महीने की होस्टिंग लोगे, ट्वेल्व मंथ्स की कम से कम, या फिर आप सीधा फोर्टी एट मंथ्स की होस्टिंग लो, ये सबसे बढ़िया रहेगा। फोर्टी एट मंथ्स में आपके काफी ज्यादा पैसे बच जाते हैं। कैसे? इसकी मंथली कॉस्ट तो वैसे भी two six ten rupees per month है, सबसे कम कॉस्ट है। प्लस अगर आप चार साल की होस्टिंग एक साथ लेते हो, मतलब चार साल के लिए आप एक साथ पैसे पे कर देते हो, नेक्स्ट ईयर मान लो होस्टिंग की प्राइस बढ़ गई, दस हजार रुपये पर मंथ भी हो गई, तो भी आपकी पॉकेट पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। आपने चार साल के पैसे एक साथ पे किए हैं, अब आप चार साल के बाद ही रिन्यू करोगे, उससे पहले आपको कुछ भी देने की जरूरत नहीं होगी। तो या तो आप 48 मंथ की होस्टिंग लो, सबसे बढ़िया है, या फिर आप 12 मंथ की भी ले सकते हो और 24 मंथ्स की भी ले सकते हो, टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद आप सिंपली यहाँ पे अकाउंट क्रिएट कर लेना। आप फेसबुक चलाते होगे, जीमेल वगैरह चलाते होगे, तो उसके थ्रू आप अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पर आप एक बार अपना ऑर्डर रिव्यू कर सकते हो। मैंने 48 मंथ्स का प्लान चूज किया है, तो चार साल की कॉस्ट पड़ती है बारह हजार नौ सौ बारह रुपए, मतलब एक साल की वेब होस्टिंग कॉस्ट पड़ता है तकरीबन साढ़े तीन हजार या सवा तीन हजार रुपए के आसपास, जिसमें आप हंड्रेड वेबसाइट्स तक बना सकते हो। तो इससे सस्ती होस्टिंग मुझे नहीं लगता कहीं मिलने वाली है, और सिर्फ सस्ती ही नहीं अच्छी होस्टिंग भी है। अब टैक्स वगैरह मिलाकर कॉस्ट कितनी पड़ती है, पंद्रह हजार दो सौ छत्तीस इंडियन रुपीज। यहाँ पर एक Coupon Code आप अप्लाई करोगे SADDAM7, ठीक है। जैसे आप अप्लाई कर देते हो तो देखना यहाँ पे दस परसेंट का आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल जाएगा, ऑलमोस्ट पंद्रह सौ रुपये आपके ऑफ हो जाएंगे। तो ये आप देखो अब टोटल प्राइस कितना दिखा रहा है, तेरह हजार सात सौ बारह रुपये टैक्स वगैरह सब कुछ मिला करके। तो पहले आपको मेरा एफिलिएट लिंक यूज करना है Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger, उसके बाद इस Coupon Code को यूज कीजिएगा तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। अब जब आप पेमेंट कर दोगे, यहाँ पे काफी सारे पेमेंट मेथड्स अवेलेबल हैं, जैसे ही आप पेमेंट कर देते हो उसके बाद Hostinger की तरफ से आपको कंफर्मेशन मेल आएगा कि भाई आपने होस्टिंग खरीद ली है, उसका फोटो खींच लेना या स्नैपशॉट ले लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने एक फॉर्म का लिंक दिया हुआ है, उस फॉर्म को फिल कर देना और स्नैपशॉट को अपलोड कर देना।
जैसी मेरी टीम वेरीफाई कर लेगी कि आपने हमारा एफिलिएट लिंक यूज़ करके Hostinger से होस्टिंग परचेज की है, तो विद इन फाइव मिनट्स जब आप फॉर्म सबमिट करते हो, पाँच मिनट के अंदर आपको व्हाट्सएप पे Elementor Pro का डाउनलोड लिंक मिलेगा, उस प्लगइन को आप डाउनलोड कर लेना। एक और चीज़ बताना चाहूँगा, काफ़ी सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझसे कॉन्टैक्ट किया है कि वो जब यूपीआई पेमेंट मेथड चूज़ करते हैं, यानी फ़ोन पे, गूगल पे वगैरह चूज़ करते हैं, तो कार्ट पेज पे तो प्राइस कम दिखा रहा होता है, तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये अगर वो एक साल की होस्टिंग ले रहे हैं, लेकिन यूपीआई पे पाँच हज़ार रुपये दिखाता है। तो असल में वो आपसे फाइव थाउजेंड रुपीज़ चार्ज नहीं करते हैं, वहां पे वो मैसेज दिखाता है कि यूपीआई के थ्रू Hostinger आपसे मैक्सिमम फाइव थाउजेंड ही चार्ज कर सकता है, बट अमाउंट उतना ही कटेगा जितना आपके चेकआउट पेज पे दिखा रहा था। ठीक है, तो आपको टेंशन नहीं लेना, फाइव थाउजेंड रुपीज़ नहीं कटता है अगर आप एक साल की होस्टिंग ले रहे हो, और चार साल की होस्टिंग लेते हो तो उससे बढ़िया तो कोई प्लान है ही नहीं। ये तो सबसे किफ़ायती प्लान मुझे लगता है, मैंने इवन खुद भी लिया हुआ है। अब हमारे प्लान के हिसाब से अगला स्टेप क्या है? अगला स्टेप है कि हमें WordPress इंस्टॉल करना है अपने डोमेन नेम पर। WordPress सॉफ्टवेयर जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो WordPress इंस्टॉल करने के लिए हमें अपने Hostinger अकाउंट में लॉगिन करना होगा। कैसे लॉगिन करते हैं? आपको सिंपली जाना है Hostinger डॉट इन पर, टॉप राइट कॉर्नर पर लॉगिन का बटन मिलेगा। सिंपली जो भी आपने अकाउंट क्रिएट करा है उसमें लॉगिन कर लेना। सो, ये है मेरा Hostinger का डैशबोर्ड। यहाँ पर मैंने भी बिजनेस वेब होस्टिंग प्लान ले रखा है, चार साल वाला प्लान लिया हुआ है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो 2027 में ये प्लान एक्सपायर होगा। अभी 2023 चल रहा है जिस वक्त मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। मैंने ऑलरेडी अपना फ्री वाला डोमेन नेम ले लिया है how to search dot in. तो अब मुझे फ्री डोमेन नहीं मिलेगा। अब अगर मुझे अगली वेबसाइट बनानी है तो मुझे डोमेन नेम अलग से खरीदना पड़ेगा। बट आपके एंड पे जब आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पे कहीं लिख करके आ रहा होगा क्लेम माई फ्री डोमेन, ऐसा कुछ। या तो आप उस बटन पर क्लिक कर देना, या फिर आप डोमेन्स वाले मेन्यू पे जाओगे तो यहाँ पर गेट अ न्यू डोमेन पे आपको क्लिक करना होगा। अब मान लीजिए मैं एक एजेंसी स्टार्ट करना चाह रहा हूँ जिसका डोमेन नेम मैं ऐसा कुछ रखना चाहता हूँ, ice cream apps triple nine dot com. ठीक है, तो इस डोमेन नेम को हम यहाँ पे टाइप कर देंगे, ऐप्स कर देते हैं चलो इसको। ठीक, देन आफ्टर सर्च पे हमें क्लिक करना होगा। अगर इस डोमेन नेम को किसी और ने नहीं खरीदा होगा तो मैं ले सकूंगा। यहाँ पर आप देखो ये डोमेन नेम अवेलेबल है, यहाँ पे लिख के आ रहा है ना, we found a great domain for you, मतलब ये डोमेन नेम अवेलेबल है। मेरे एंड पे इसकी प्राइसिंग दिखा रहा है, बट आपके एंड पे यहाँ पे लिख के आएगा get this domain for free, click कर देना, आपकी होस्टिंग से कनेक्ट हो जाएगा। तो हमने डोमेन नेम को अपनी होस्टिंग से भी कनेक्ट करवा लिया। अब अगला स्टेप है कि हमें WordPress अपने डोमेन नेम पर इंस्टॉल करना है। WordPress इंस्टॉल करने के लिए आपको सिंपली जाना होगा वेबसाइट्स वाले मेन्यू पे, और यहाँ पर आपको ये वाला ऑप्शन दिखाई देगा, क्रिएट और माइग्रेट अ website. सिंपली इस पर क्लिक करना। देन आफ्टर हमें स्टार्ट पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे आपसे कुछ स्टेप्स पूछे जाएंगे, जैसे क्रिएट और माइग्रेट अ website. क्या आप एक नई वेबसाइट बनाना चाहते हो या आप बनी बनाई वेबसाइट को Hostinger पे लाना चाहते हो, उसे हम माइग्रेशन कहते हैं। तो हमें फिलहाल नई वेबसाइट क्रिएट करनी है, इस ऑप्शन को चूज करेंगे। इसके बाद हमें प्लेटफॉर्म चूज करना है जिसके ऊपर हम वेबसाइट बिल्ड करने वाले हैं। तो ऑफकोर्स यहाँ पर हम WordPress विद एआई अब एआई हालांकि Hostinger में एक नया फीचर आ चुका है, बट ओवरऑल हम इस वाले ऑप्शन को ही चूज़ करेंगे। सिंपली आपको सेलेक्ट करना होगा। अब जो आप वेबसाइट बनाओगे उस वेबसाइट में एक एडमिन पैनल भी होगा जहां से आप लॉगिन करके पेजेस क्रिएट कर सकते हो, पेजेस डिलीट कर सकते हो, मेन्यूज बना सकते हो, पूरे वेब पेज की डिजाइनिंग करोगे। आपको लॉगिन तो करना पड़ेगा ना, तो वो लॉगिन डिटेल हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं। तो आपको सिंपली अपना ईमेल एड्रेस पुट करना है और एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको यहाँ पर बना लेना है। ठीक है, इसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे कुछ प्लगइन्स के ऑप्शन आते हैं, फिलहाल इन प्लगइन्स को हमें इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली स्किप कर देना। थीम वाले ऑप्शन को भी आपको स्किप कर देना है और यहाँ पर ये कंटेंट राइटिंग वाले का ऑप्शन आएगा, इसे भी आप स्किप कर दोगे। अब ये लास्ट स्टेप है नेम योर वेबसाइट। आपको इस ड्रॉप डाउन में से अपना डोमेन नेम चूज करना है जिस डोमेन पर आप WordPress को इंस्टॉल करना चाहते हो। एट लास्ट हम सेलेक्ट कर देंगे एंड then finish setup पे आपको क्लिक कर देना है। अब कुछ ही सेकेंड्स में WordPress सॉफ्टवेयर आपके डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे प्रोसेस ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। सो, यहाँ पर हम देख सकते हैं WordPress सक्सेसफुली हमारे डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो चुका है। Well done, you are ready. अब हमें डबल चेक करना है कि हमारे डोमेन नेम पर एसएसएल सर्टिफिकेट इंस्टॉल हुआ है या नहीं। तो उसके लिए सिंपली आपको कंट्रोल पैनल के अंदर ये ऑप्शन मिलेगा मैनेज साइट, इस पर हम क्लिक करेंगे। नाउ लेफ्ट हैंड साइड पर आपको सर्च बॉक्स मिलेगा, इसमें आप टाइप करोगे एसएसएल, तो ये रहा एसएसएल। सो अभी हम देख सकते हैं हमारे डोमेन नेम पर एसएसएल एक्टिव है। अगर आपके एंड पे यहाँ पे एसएसएल फेल्ड दिखाता है तो फिर आप सिंपली डॉट्स पे क्लिक करना, यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा री इंस्टॉल एसएसएल। जैसे आप उस पर क्लिक करोगे कुछ ही सेकंड्स में एसएसएल सर्टिफिकेट आपके डोमेन नेम पर इंस्टॉल हो जाएगा। सो अभी मैं चेक कर लेता हूँ मेरे डोमेन नेम पर एसएसएल इंस्टॉल हुआ है कि नहीं और हमारी साइट कैसी दिखाई देती है। तो यहाँ पे सिंपली अपना डोमेन नेम मैं टाइप करूँगा how to search dot in और अभी आप यहाँ पर देखो एक बेसिक सी वेबसाइट बन करके आ गई। ये बेसिकली WordPress की तरफ से 2023 नाम की थीम है जो अभी राइट नाउ इंस्टॉल्ड है। तो अभी एक काम करते हैं, जितने भी अदर टैब्स हैं पहले इनको हम बंद कर देते हैं। नाउ अब ये जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है, यानी ये हमारा डोमेन नेम एंटर्ड है। कोई भी यूजर जब हमारा डोमेन नेम टाइप करेगा ब्राउजर में तो उसको जो वेब पेज दिखाई देता है वो कहलाता है फ्रंट एंड। फ्रंट एंड एक ऐसा एरिया है जिसको यूजर सिर्फ देख सकता है, उसमें कोई चेंजेस नहीं कर सकता, डिलीट नहीं कर सकता, एडिट नहीं कर सकता। यहाँ पर देखो कोई भी यूजर अगर मेरे डोमेन नेम ओपन करेगा तो ऑब्वियस सी बात है ये सारी इन्फॉर्मेशन पढ़ तो सकता है, बट ना वो ये टेक्स्ट डिलीट कर सकता है, ना इस टेक्स्ट को चेंज कर सकता है, कुछ नहीं कर सकता। इस एरिया को हम कहते हैं फ्रंट एंड। इसी तरह से एक बैक एंड भी होता है जिसे हम एडमिन पैनल भी कहते हैं। बैक एंड का एक्सेस सिर्फ एडमिन के पास होगा जिसकी वेबसाइट है, जैसे कि आपके या मेरे पास। तो बैक एंड एक्सेस करने के लिए सिंपली हमें अपने डोमेन नेम के आगे लगाना होता है forward slash W P minus या हाइफन भी कहते हैं एडमिन। जैसे ही आप ये स्लग टाइप करके एंटर पुश करोगे, डब्ल्यू पी माइनस एडमिन लगाते हो, तो ये आपसे यूजर नेम और पासवर्ड मांगेगा। कौन सा यूजर नेम और पासवर्ड है? सेम जो आपने WordPress के इंस्टॉलेशन टाइम पे क्रिएट किया था। आप यहाँ पे टाइप कर देना, इसके बाद सिंपली आप लॉगिन करोगे। अब ये जो इंटरफेस हमारे सामने ओपन होके आया है इसे हम कहते हैं बैकएंड, एडमिन पैनल भी कह सकते हैं, WordPress का डैशबोर्ड भी कह सकते हैं, तीनों चीजें कहलाती हैं। ठीक है, नाउ लेफ्ट हैंड साइड पे देखो काफी सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी, जैसे कि पोस्ट है। आपने अक्सर ब्लॉगिंग के बारे में सुना होगा, लोग ब्लॉग पोस्ट राइट करते हैं, वो सारी पोस्ट यहीं से राइट की जाती है।
मीडिया के अंदर आप जितनी भी मीडिया फाइल्स अपलोड करते हो अपनी वेबसाइट पे, फिर चाहे वो इमेजेस हैं, चाहे वो वीडियोज़ हैं, कोई भी पीडीएफ या टेक्स्ट फाइल है, वो सब कुछ मीडिया में जाके स्टोर हो जाती है। पेजेस वाले सेक्शन में जाकर के आप पेजेस क्रिएट करते हो, जैसे कि होम पेज है, अबाउट अस है, कॉन्टैक्ट अस है, जितने भी अदर पेजेस होते हैं, अभी हम सब कुछ क्रिएट करेंगे। कमेंट्स में वो सारे कमेंट्स आपको दिखाई देते हैं जो लोग WordPress के पोस्ट पे ड्रॉप करते हैं। अपीयरेंस में जाकर के हम थीम चेंज कर सकते हैं। थीम क्या होती है? थीम स्टाइल शीट का पैकेज होता है जो आपकी वेबसाइट के डिज़ाइन को स्पेसिफाई करता है कि आपकी वेबसाइट कैसी दिखाई देगी। तो यहाँ से हम थीम भी चेंज करेंगे। प्लगइन्स के अंदर आप जाकर के न्यू प्लगइन्स को ऐड कर सकते हो। प्लगइन्स छोटे-छोटे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, हर एक प्लगइन एक स्पेसिफिक टास्क को परफॉर्म करता है। जैसे मान लो अगर आपको अपनी वेबसाइट में कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करना है तो कॉन्टैक्ट फॉर्म का प्लगइन इंस्टॉल करना होगा। वो प्लगइन सिर्फ कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाने के ही काम आएगा। अगर आपको लाइव चैट लगाना है अपनी वेबसाइट में तो आप सिर्फ लाइव चैट का प्लगइन इंस्टॉल करोगे। तो हर एक प्लगइन एक स्पेसिफिक फंक्शनैलिटी आपकी WordPress website में ऐड कर देता है। इसके बाद यूजर्स है, यूजर्स में आप एडमिन यूजर्स वगैरह बना सकते हो। तो ये सारे ऑप्शंस फिलहाल हमारे किसी भी काम के नहीं है। अब हमारे प्लान के हिसाब से अगला काम क्या करना है, हमें थीम इंस्टॉल करनी है। थीम इंस्टॉल करने के लिए हम जाएंगे अपीयरेंस में और ये रहा थीम्स वाला ऑप्शन। नाउ ऐड न्यू पे हम क्लिक करते हैं और सर्च थीम्स में से हम सर्च करेंगे A S T R A Astra. Astra is one of the best free theme, काफ़ी लाइट वेटेड थीम है और इसी थीम की हेल्प से हम पूरी की पूरी वेबसाइट क्रिएट करेंगे। ये रही एस्ट्रा थीम, आप सिंपली इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करोगे। ओके, अब इस थीम को हमें एक्टिवेट भी करना होगा। इंस्टॉल करने का मतलब ये है कि हमने इस थीम को अपनी वेबसाइट में पुट कर दिया है, लेकिन अभी काम नहीं कर रही है। जब आप किसी भी थीम को एक्टिवेट कर देते हो तो वो थीम काम करना शुरू कर देती है। हमने अभी राइट now एस्ट्रा थीम को एक्टिवेट किया है। देखो इसके आगे लिख करके आ रहा है एक्टिव। अब एक काम करते हैं, ब्राउजर के न्यू टैब में अपने डोमेन नेम को ओपन करते हैं, how to search dot in. अभी राइट now कोई चेंजेस नहीं दिखाई दिए, कोई बात नहीं, ये ब्राउजर कैश मेमोरी का इशू है। एक बार हार्ड रिफ्रेश करते हैं तो अभी आप देखो यहाँ पर पूरा का पूरा इंटरफेस ही चेंज हो गया। सबसे टॉप पे आपको ये जो एरिया दिखाई देता है इसे हम हेडर कहते हैं। सबसे नीचे वाला जो एरिया है इसे हम फुटर कहते हैं। जैसे हमारी बॉडी में भी सर सबसे ऊपर हेड कहते हैं और पैर सबसे नीचे यानी फुट कहते हैं। सेम वेबसाइट में भी है, सबसे ऊपर वाला पार्ट क्या कहलाएगा हेडर, सबसे बॉटम का पार्ट कहलाता है फुटर। और हेडर और फुटर के बीच में क्या रह गया, बॉडी रह गई। तो ये पूरा बॉडी एरिया है, यहीं पे हम वेब पेज के कॉन्टेंट को क्रिएट करते हैं। ठीक है, अब हमारे प्लान के हिसाब से अगला काम क्या है, प्लगइन्स इंस्टॉलेशन। हमें कुछ प्लगइन्स को इंस्टॉल करना होगा। अब यहाँ पे कुछ फ्री प्लगइन भी होते हैं, कुछ पेड प्लगइन्स भी होते हैं। राइट now सबसे पहले हम फ्री प्लगइन्स को इंस्टॉल करेंगे। तो प्लगइन्स में आपको ऐड न्यू पे जाना होता है और यहाँ पर सर्च बॉक्स में आपको सर्च करना है। सबसे पहला प्लगइन है D I S A B L E G U T E N B E R G, disable Gutenberg. ये एक फ्री प्लगइन है, आपको सिंपली इस प्लगइन को बस इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर देना है। सबसे पहला प्लगइन आपको दिख रहा होगा Disable Gutenberg by Jeff Starr, इस प्लगइन को इंस्टॉल और एक्टिवेट कर लेंगे। ये प्लगइन बेसिकली आपके WordPress में जो डिफ़ॉल्ट पेज बिल्डर है उसे रिमूव कर देता है। हम यहाँ पे एलिमेंटर पेज बिल्डर यूज़ करेंगे तो डिफ़ॉल्ट पेज बिल्डर को हम हटा देते हैं। तो इस प्लगइन की हेल्प से वो डिफ़ॉल्ट गटनबर्ग नाम का पेज बिल्डर है वो रिमूव हो जाएगा। बस इस प्लगइन को आपको एक्टिवेट कर देना है। सो, अभी हम आ गए हैं प्लगइन्स के अंदर इंस्टॉल्ड प्लगइन्स वाले पेज पे। यहाँ पे देखो काफ़ी सारे प्लगइन्स आपको देखने को मिलेंगे। सारी चीज़ें मैं बारीकी से आपको समझाऊंगा। यहाँ पर देखो ये सारे प्लगइन्स अवेलेबल हैं। अब हमने तो खैर एक ही प्लगइन अभी इंस्टॉल किया है, इतने सारे प्लगइन्स तो इंस्टॉल किए नहीं है। तो ये सारे प्लगइन कहाँ से आ गए? किस्मेट एंटी स्पैम नाम का प्लगइन है, all in one W P migration है, ये सब कहाँ से आ गए? हमने तो सिर्फ डिसेबल गटनबर्ग डाला है। जब आप फर्स्ट टाइम WordPress अपने डोमेन नेम पर इंस्टॉल करते हो तो बाय डिफॉल्ट ये सारे प्लगइन्स अपने आप ही इंस्टॉल हो जाते हैं। अब यहाँ पे दो तरह के प्लगइन्स आपको देखने को मिल रहे हैं। एक तो प्लगइन ऐसा है जिसका फॉन्ट बोल्ड नहीं है, दूसरा प्लगइन है जिसका फॉन्ट बोल्ड है। दोनों में क्या डिफरेंस है? डिफरेंस ये है कि जिस प्लगइन का फॉन्ट बोल्ड नहीं है वो सिर्फ इंस्टॉल्ड है, एक्टिव नहीं है, मतलब वो सिर्फ वेबसाइट में पड़ा हुआ है, एक्टिव नहीं है। और जिस प्लगइन का फॉन्ट बोल्ड है मतलब ये प्लगइन इंस्टॉल्ड भी है और एक्टिव भी है। तो अभी एक काम करते हैं, हम ऐसे प्लगइन्स को हटा देंगे अपनी वेबसाइट से जिनका हमें फिलहाल कोई भी काम नहीं पड़ने वाला है। तो यहाँ पे जो इनएक्टिव प्लगइन है उसके नीचे तो डिलीट का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन जो एक्टिव प्लगइन है उसके नीचे डिलीट का ऑप्शन नहीं आ रहा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है, WordPress में एक रूल है, अगर आप किसी भी प्लगइन को या किसी भी थीम को डिलीट करना चाहते हो तो पहले आपको उसे डीएक्टिवेट करना होता है। All in one W P migration ये एक्टिव प्लगइन है तो पहले इसे डीएक्टिवेट करो। जब डीएक्टिवेट कर दोगे तो देखो इसके नीचे डिलीट का ऑप्शन आ जाता है, क्लिक करके हम ओके कर देंगे, ये प्लगइन डिलीट हो गया। इसी तरह से एक्समेट एंटी स्पैम को भी हम डिलीट कर सकते हैं। अब एक बार में फालतू के प्लगइन्स को हटाना है तो सिंपली आप क्या करोगे, जैसे यहाँ पे अब ये Hostinger वाला एक प्लगइन पड़ा हुआ है, इसकी फिलहाल अभी हमें जरूरत नहीं है, Hostinger एआई असिस्टेंट की भी जरूरत नहीं है। बाकी लाइट स्पीड कैश हम रखेंगे यहाँ पर। अब इन दोनों प्लगइन को हमने चूज किया, बल्क एक्शन में जाएंगे, डीएक्टिवेट करके अप्लाई कर देंगे, तो दोनों प्लगइन एक साथ डीएक्टिवेट हो गए। फिर एक एक करके इन दोनों को चूज करो, बल्क एक्शन में जाना है और डिलीट करके अप्लाई एंड then okay, तो दोनों प्लगइन एक साथ देखो डिलीट भी हो गए। हेलो डॉली को हम मैनुअली डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो अभी राइट now हमारे पास डिसेबल गटनबर्ग प्लगइन है और लाइट स्पीड कैश प्लगइन है, ठीक, दो प्लगइन से। अब अगला प्लगइन हमें इंस्टॉल करना है एलिमेंटर। एक काम करना, इस वाले इंटरफेस को बंद कर देना, इसकी फिलहाल हमें जरूरत नहीं है। अब ऐड न्यू पे क्लिक करते हैं। जो एलिमेंटर का प्रीमियम वर्जन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, असल में एलिमेंटर के दो तरह के प्लगइन्स आते हैं, एक फ्री वर्जन भी आता है, एक पेड वर्जन। पेड वर्जन मैं आपको दे दूंगा और फ्री वर्जन हम यहां से इंस्टॉल करेंगे। तो आपको सिंपली सर्च प्लगइन्स में क्लिक करना होता है और यहां पे टाइप करो एलिमेंटर। तो ये देखो सबसे पहला प्लगइन आ गया एलिमेंटर वेबसाइट बिल्डर।
5 मिलियन एक्टिव इंस्टॉलेशन, 50 लाख से भी ज़्यादा वेबसाइट्स पे एलिमेंटर यूज़ हो रहा है। आप सिंपली इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट करो। आप समझो पॉपुलैरिटी कितनी ज़्यादा है इस प्लगइन की, बहुत सारे लोग इस प्लगइन को यूज़ करते हैं और मुझे तो अभी तक सबसे बेस्ट पेज बिल्डर यही लगा है। इसमें सब कुछ बना बनाया होता है, बस आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, थोड़े बहुत चेंजेस कर दो, आपकी वेबसाइट अमेजिंग बन जाती है। तो अब हमें एलिमेंटर को एक्टिवेट करना होगा। तो अभी राइट now हमने फ्री वाला एलिमेंटर एक्टिवेट किया है यहाँ पर। ओके, सो यहाँ पर आप देख सकते हो एलिमेंटर फ्री इंस्टॉल हो चुका है। अब ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे। अब जो Elementor Pro मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वो डॉट जिप फॉर्मेट में आपके कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाता है। तो हमें अपने कंप्यूटर से वेबसाइट में अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, अपलोड करने के लिए यहाँ पे टॉप पे बटन दिया होता है अपलोड प्लगइन, ब्राउज पे क्लिक करेंगे और फिर ढूंढते हैं वो प्लगइन हमारे पास कहाँ पर डाउनलोडेड है। तो ये रहा Elementor Pro, है ना, आपको दिख रहा होगा Elementor Pro। सिंपली ओपन कीजिए, इंस्टॉल करके इस प्लगइन को हम एक्टिवेट करेंगे। ऑल राइट, सो हमने Elementor Pro को भी एक्टिवेट कर लिया है। फिलहाल हमें इन चार प्लगइन्स की ही अभी ज़रूरत है, किसी और प्लगइन की ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में इंस्टॉल करेंगे। अब एक टिप मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, हमेशा आपको कोशिश करनी है कि आप ऐसे प्लगइन्स को बिल्कुल वेबसाइट से हटा दीजिए जिनकी ज़रूरत नहीं है। जितने ज़्यादा प्लगइन्स आप अपनी वेबसाइट में इंस्टॉल या एक्टिवेट रखोगे, आपकी वेबसाइट पर उतना ही ज़्यादा लोड पड़ेगा, वेबसाइट उतनी ही स्लो लोड होगी। तो कोशिश करें जो प्लगइन्स यूजलेस हैं उनको डिलीट ही कर दीजिए। अब वापस चलते हैं प्लान की तरफ। अगला काम है we have to create pages. हमें अब पेजेस क्रिएट करने हैं। पेजेस क्रिएट करने के लिए आपको जाना होगा पेजेस में और यहाँ पे ऐड न्यू पे हम क्लिक करेंगे। सबसे ऊपर आपको ऐड टाइटल बॉक्स मिल रहा है, इसमें आप पेज का नाम डाल दो, HOME home. अभी फिलहाल इस पे कोई कंटेंट हम क्रिएट नहीं कर रहे हैं, अभी सिर्फ पेज क्रिएट करते हैं। अब इस पेज को हमें लाइव करना है तो यहाँ पे राइट हैंड साइड पे मिलेगा पब्लिश का button, let's click on it और ये पेज हमारा लाइव हो गया। देखो लिख के आ रहा है page published view page. New tab में ओपन करके देखते हैं तो ये है हमारा होम पेज, बिल्कुल वाइट आ रहा है क्योंकि हमने कोई कंटेंट अभी क्रिएट नहीं किया है, बट टाइटल यहाँ पे आ गया होम। ठीक है, इसी तरह से फिर से ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे, अगला पेज बनाएंगे अबाउट अस का, अबाउट अस पब्लिश कर दीजिए। एक पेज और क्रिएट कर लेते हैं सर्विसेज नाम का, SERVICES, इसे भी पब्लिश करते हैं। और एक पेज बनाएंगे हम कॉन्टैक्ट अस का, जो वेरी इंपॉर्टेंट पेज है किसी भी वेबसाइट का, कॉन्टैक्ट अस, इसे पब्लिश कर लिया। अब हम देखना चाहते हैं भाई हमने जितने भी नंबर ऑफ पेजेस बनाए हैं वो कहाँ पर हैं, तो आप सिंपली पेजेस में ऑल पेजेस पे क्लिक करो, पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पे प्राइवेसी पॉलिसी भी पहले से ही बाय डिफॉल्ट बन जाता है आपकी वेबसाइट में। आप चाहो तो इस पेज को डिलीट भी कर सकते हो। यहाँ देखो बिन आ रहा है ना, जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे प्राइवेसी पॉलिसी डिलीट हो जाएगा। अब सिर्फ चार पेजेस ही यहाँ पे रह गए, home, about us, contact us और सर्विसेज। ठीक है, तो इस तरह से हम पेजेस क्रिएट करते हैं। अगला काम क्या है, we have to create menus. अब मेन्यू बनाना है। मेन्यू बनाने से पहले एक बार अपने मेन डोमेन को रिफ्रेश कर लेते हैं, हार्ड रिफ्रेश करते हैं।
ओके, तो अभी आप यहाँ पर देखो मेन्यू पहले से ही बन करके आ गए। अब ये कैसे बन गए? असल में होता ये है कि जब आप फर्स्ट टाइम कोई भी पेजेस अपने WordPress website में क्रिएट करते हो तो जितने भी नंबर ऑफ पेजेस आप क्रिएट करोगे ऑटोमेटिकली वो एज अ मेन्यू क्रिएट हो जाते हैं, मतलब उनके नाम से मेन्यू ऑटोमेटिकली बन जाता है। हम चाहते हैं हम अपना मेन्यू खुद बनाएंगे। होम सबसे पहले आना चाहिए, फिर अबाउट अस आना चाहिए, फिर सर्विसेज आना चाहिए and at last contact us आना चाहिए। तो उसके लिए हमें मेन्यूज़ को मैनुअली बनाना पड़ेगा, मेन्यू को मैनुअली बनाना पड़ेगा, ठीक है, खुद से मतलब बनाना पड़ेगा। अब मेन्यूज़ क्रिएट करने के लिए आपको जाना होता है अपीयरेंस में और यहाँ पे मेन्यूज़ पे क्लिक करेंगे। सबसे पहले मेन्यू को एक नाम देंगे, जैसे कि मेन मेन्यू, आप कुछ भी नाम दे सकते हो। यहाँ पे डिस्प्ले लोकेशन हमें चूज करनी होती है प्राइमरी मेन्यू, बेहद ज़रूरी है ये, ठीक है। प्राइमरी मेन्यू नाम से एक डिस्प्ले लोकेशन है ये वाली, इस थीम के अंदर पहले से स्पेसिफाइड है कि जो भी मेन्यू आप यहाँ पे क्रिएट करोगे और अगर आपने प्राइमरी मेन्यू सेलेक्ट कर लिया है तो वो मेन्यूज इस प्राइमरी वाले लोकेशन पे दिखाई देगा। इतना करने के बाद एक बार पहले क्रिएट मेन्यू पे क्लिक कर देंगे, ये पेज रीलोड हो जाएगा। जैसे देखो पेज रीलोड होगा, लेफ्ट हैंड साइड पे पेजेस वाला सेक्शन अनलॉक हो गया। अब आप व्यू ऑल पे क्लिक करो, जितने भी नंबर ऑफ पेजेस ऑलरेडी आपने बना रखे हैं वो सब यहाँ पे दिखाई देंगे। जैसे home, about us, contact us, ये दो दो बार होम आ गए, ऐसा क्यों है? अभी समझाता हूँ ऐसा क्यों है। पहले आप सारे पेजेस को सेलेक्ट कर लो, ऐड टू मेन्यू पे क्लिक कर दो। अब होम नाम का मेन्यू भी पहले से ही WordPress में बन जाता है, लेकिन हमें पता लगाना है कि हमारा वाला होम पेज कौन सा है, जो हमने एच ओ एम ई नाम से होम बनाया था वो इसमें से कौन सा है, ये वाला है या ये वाला है। तो पहली चीज़ तो यहाँ पर आप देखो, ये जो होम है ना, इसके आगे लिखा हुआ है कस्टम लिंक, लेकिन हमारे वाले होम के आगे लिखा है पेज। कॉन्टैक्ट अस भी हमने बनाया था, कॉन्टैक्ट अस के आगे भी लगा हुआ है पेज, मतलब ये वाला वो जो होम है ना, ये हमारा बनाया हुआ है। तो इस कस्टम वाले को हम हटा देंगे। कैसे डिलीट करते हैं, इस एरो पे क्लिक करना और यहाँ पे मिलेगा रिमूव का ऑप्शन, बस रिमूव हो गया। अब सेव मेन्यू पे क्लिक कर दीजिए। अब जिस ऑर्डर में मेन्यू यहाँ पर है, एक बार फिर से क्लिक करते हैं, हाँ, अब जिस ऑर्डर में मेन्यूज़ यहाँ पे है सेम यही ऑर्डर यहाँ पे दिखाई देगा। एक बार रिफ्रेश करते हैं इसको, सेम ऑर्डर है, कुछ भी चेंजेस नहीं हुआ। अब मैं चाहता हूँ होम सबसे पहले आए, यहाँ पर जो होम मेन्यू है सबसे पहले आना चाहिए। तो कैसे आएगा, आप इस होम को उठाइए और सबसे टॉप पे इस तरह से रख दो, बस ये होम सबसे ऊपर आ गया। अब इसके बाद अबाउट अस तो ऑटोमेटिकली सेट हो गया। थर्ड नंबर पे मैं चाहता हूँ सर्विसेज आ जाए, तो ये है सर्विसेज, इसे उठा के थर्ड नंबर पे ऐसे पुट कर दो, दैट्स इट. तो home, about us, services, contact us. अब इस पेज को एक बार सेव कर देते हैं एंड देन अपने होम पेज को एक बार हार्ड रिफ्रेश करते हैं। आप देखो होम सबसे पहले आ गया, then about us, services, contact us. तो इस तरह से हम मेन्यूज क्रिएट करते हैं, ठीक है। हमारे प्लान में अगला काम क्या है, we have to design the home page.
अब काम की चीज़ यहाँ पे शुरू होती है। हमें अपने होम पेज को डिज़ाइन करना है। होम पे क्लिक करेंगे, इस वाले पेज को डिज़ाइन करना है, कुछ ऐसा बनाना है, है ना। तो चलिए ये काम शुरू करते हैं। सबसे पहले WordPress के बैकएंड में जाएंगे, पेजेस में ऑल पेजेस पे क्लिक करेंगे और इस होम पेज का बैकएंड ओपन करेंगे। बैकएंड मतलब इस होम का जो पीछे वाला एरिया है, तो आपको सिंपली एडिट पे क्लिक करना होता है और यहाँ पर राइट हैंड साइड पे आपको कुछ सेटिंग्स मिलती हैं एस्ट्रा थीम में, जैसे कि कंटेनर लेआउट, तो यहाँ पे कर दो फुल विद। कंटेनर का स्टाइल, तो यहाँ फिलहाल इसमें कुछ भी करने की हमें ज़रूरत नहीं है। साइड बार लेआउट, इसमें कर देना नो साइड बार, और साइड बार स्टाइल में भी कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे कुछ सेक्शंस को हमें डिसेबल करना होगा, जैसे कि टाइटल को डिसेबल करना है, ब्रेड क्रम्ब है, फीचर्ड इमेज है, बैनर एरिया, चार चीज़ें हमें हटा देनी होती हैं। अब अपडेट कर देते हैं इस पेज को। सबसे पहला काम तो ये करना है। अब इसके बाद एडिट विथ एलिमेंटर पे क्लिक करेंगे, एक नई स्क्रीन आपके सामने लोड हो जाएगी। तो यहाँ पर ये पॉपअप आपके सामने आता है फर्स्ट टाइम, इसको बंद कर देना। एक और पॉपअप आएगा, इसे भी बंद कर देना, ठीक है। नाउ राइट हैंड साइड पे ये जो एरिया है ना, यहाँ पे हम डिजाइनिंग करते हैं। आप कोई भी कंटेंट यहाँ पे क्रिएट करोगे, मतलब बटन भी अगर यहाँ पुट करोगे ना, तो वो आपको इस जगह पे दिखाई देगा बॉडी वाले एरिया में। लेफ्ट हैंड साइड पे देखो काफ़ी सारे एलिमेंट्स दिए हुए हैं, जैसे कि ये है हेडिंग। अब कोई भी हेडिंग आपको लिखनी है, फॉर एग्जांपल अगर ये एक हेडिंग लिखनी है फुल सर्विस डिजिटल मार्केटिंग, ये हेडिंग है, तो आपको यूज़ करना होगा इस हेडिंग एलिमेंट को। अगर आप कोई इमेज दिखाना चाहते हो तो ये है इमेज एलिमेंट। एक बटन क्रिएट करना है तो ये है बटन एलिमेंट। बस इसे उठा के राइट हैंड साइड पे छोड़ देते हैं और बटन अपने आप बन जाता है। अभी सब चीज़ें करके दिखाऊंगा मैं। अब सबसे पहली चीज़ यहाँ पे प्लस दिया होता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको बारह तरह के डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं। स्ट्रक्चर बेसिकली क्या है, एक कंटेनर है। कंटेनर के अंदर ही कंटेंट क्रिएट होता है। तो यहाँ पे ये जो कंटेनर है फर्स्ट वाला, ये एक कॉलम का है। इसके अंदर आप जो भी कंटेंट पुट करोगे, अगर आप हेडिंग पुट करोगे तो हेडिंग सेंटर में आ जाएगी, बटन पुट करोगे तो बटन हेडिंग के नीचे चला जाएगा, राइट या लेफ्ट में नहीं जाएगा, नीचे या ऊपर जा सकता है। इसी तरह से अगर आप मान लो वीडियो कोई पुट करते हो तो वीडियो उस हेडिंग के नीचे या ऊपर कहीं हो सकती है। मतलब ये वर्टिकली तो आपस में सेट हो जाएंगे लेकिन हॉरिजॉन्टली सेट नहीं होंगे। अगर आप चाहते हो कि वीडियो लेफ्ट हैंड साइड पे आ जाए, हेडिंग राइट हैंड साइड पे आ जाए, तो फिर आपको ये दो कॉलम वाला सेक्शन लेना होगा। पहले वाले कॉलम में वीडियो वगैरह पुट कर देना, सेकंड कॉलम में हेडिंग वगैरह पुट कर देना, एंड सो ऑन, ठीक है। ये सारे कॉलम्स होते हैं। अभी फिलहाल हम एक कॉलम का सेक्शन लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे और ये पिंक, ब्लू या ग्रीन बॉर्डर से आपको रिप्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये हमारा सेक्शन आ गया। अब अगली चीज़ क्या है, यहाँ पे हमें देखना है, इस सेक्शन के अंदर एक हेडिंग लिखी हुई है डिजिटल मार्केटिंग नाम की, है ना। इसे हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। ओके, अब वापस चलते हैं एलिमेंटर पे। उस हेडिंग को मुझे यहाँ पर पुट करना है। सबसे पहले चीज़ क्या करनी पड़ेगी, ये रहा हेडिंग विजेट, इसे उठाएंगे और पुट कर देंगे सेक्शन के अंदर। आपको यहाँ पे पिंक लाइन दिख रही होगी, हो सकता है आपके एंड पे ब्लू लाइन आएगी, बस छोड़ दीजिए। ये हेडिंग यहाँ पे ड्रॉप हो गई। इस हेडिंग एलिमेंट की सेटिंग भी ऑटोमेटिकली लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। अगर ये सेटिंग ऑटोमेटिकली यहाँ पे ओपन नहीं होती है तो आप क्या करोगे, सिंपली हेडिंग वाले एलिमेंट पे माउस रखना और ये पेंसिल का आइकॉन आता है, क्लिक करोगे, लेफ्ट क्लिक कर देना तो लेफ्ट हैंड साइड पे सेटिंग ओपन हो जाती है। अब कंटेंट टैब के अंदर ये रहा टाइटल बॉक्स, जो कुछ भी आप इस बॉक्स के अंदर लिख दोगे वो राइट हैंड साइड पे लिख जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर हम हेडिंग को पेस्ट करेंगे डिजिटल मार्केटिंग। ओके, अब इसके बाद स्टाइल पे चलते हैं। स्टाइल में जाकर के इसका कलर वगैरह हम चेंज कर सकते हैं। जो कुछ भी कलर है, फॉन्ट स्टाइल है, फॉन्ट साइज है, वो सब कुछ आपको स्टाइल के अंदर ही मिलेगा। ये रहा टेक्स्ट कलर, जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो ये कलर बॉक्स आपके सामने ओपन हो जाएगा। जैसा चाहो वैसा कलर आप इस हेडिंग का सेट कर सकते हो, that is completely up to you. ठीक, तो यहाँ पे एक काम करते हैं, अभी हम ब्लैक कलर कर देते हैं। ओके, अब इस हेडिंग को मुझे सेंटर में लेकर के जाना है। अच्छा, सेंटर में ले जाने से पहले इस हेडिंग का साइज़ भी छोटा करना है। यहाँ पर देखो साइज़ भी छोटा है फॉन्ट का, प्लस सारे लेटर्स कैपिटल लेटर में हैं। अब अगर हमें हर एक लेटर को कैपिटल लेटर करना है तो यहाँ पे एक सेटिंग दी होती है, आपको जाना होगा टाइपोग्राफी में और यहाँ पर आपको मिलेगा ट्रांसफॉर्म। इस ट्रांसफॉर्म में अगर आप अपर केस करते हो तो देखो सारे के सारे लेटर कैपिटल में हो जाते हैं। अगर आप लोअर केस करोगे सारे लेटर लोअर में हो जाएंगे। कैपिटलाइज करेंगे तो हर वर्ड का पहला लेटर कैपिटल हो जाता है। तो यहाँ पर हम अपर केस कर देते हैं। आप चाहो तो हर एक लेटर के बीच में एक्स्ट्रा स्पेस भी ऐड कर सकते हो, जैसा एक्स्ट्रा स्पेस यहाँ पर देखो ऐड है, हर लेटर के बीच में एक्स्ट्रा स्पेस है। एक्स्ट्रा स्पेस ऐड करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन पहले से दिया होता है लेटर स्पेसिंग, आप एरो की हेल्प से इस तरह से स्पेस बढ़ा सकते हो हर एक लेटर के बीच में। ठीक है, बहुत ईजी है। अब इसके बाद अगर फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है या फॉन्ट साइज छोटा या बड़ा करना है तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है, आप यहाँ से फॉन्ट साइज छोटा या बड़ा कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगे। तो हम फॉन्ट साइज छोटा कर लेते हैं 26 पिक्सल। ठीक है, फॉन्ट स्टाइल चेंज करना है तो ये है फैमिली, यहाँ पे जा करके जो चाहो वो फॉन्ट आप रख लो, that is completely up to you. मैंने यहाँ पर रोबोटो कॉन्डेंस्ड नाम का एक फॉन्ट सेट किया है। अब इस पूरी की पूरी हेडिंग को मुझे सेंटर में लेकर के आना है, तो उसके लिए हमें कंटेंट टैब पे जाना होगा। ये है अलाइनमेंट, यहाँ पे आप कर दो सेंटर, तो सेंटर में हो जाएगा। राइट में करना हो राइट में हो जाएगा, जस्टिफाई करना हो तो जस्टिफाई हो जाता है। फिलहाल हम सेंटर करेंगे। ठीक है, इतना करने के बाद अब सबसे नीचे दिया हुआ है अपडेट का बटन। जैसे आप अपडेट पे क्लिक करोगे तो ये हेडिंग हमारे पेज पे सेव हो गई। अब हम अपने होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं, ये देखो हेडिंग लिख करके आ गई है ना, आसान है। इसके बाद दूसरी हेडिंग है फुल सर्विस डिजिटल मार्केटिंग, इसे भी यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। अब दूसरी हेडिंग क्रिएट करने के लिए हमें दोबारा यहाँ पे जाकर के हेडिंग नहीं लेनी पड़ेगी, हम सिंपली इस हेडिंग पे राइट क्लिक करेंगे और डुप्लीकेट कर देंगे। देखो पूरी की पूरी हेडिंग डुप्लीकेट हो गई। इसके बाद सेकंड वाली हेडिंग की सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पर टाइटल को चेंज कर देते हैं। दूसरा टाइटल हमने पेस्ट कर दिया। ठीक, अच्छा, हमने ऊपर वाली हेडिंग को डुप्लीकेट किया है तो जो कुछ भी स्टाइल में हमने सेटिंग करी थी वो सब भी डुप्लीकेट हो जाती है। अब हम अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं, जैसे कि टाइपोग्राफी में जा करके यहाँ पे फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, रोबोटो कर देते हैं।
ट्रांसफॉर्म में अपर केस है, इसे हम कर देंगे डिफॉल्ट और लेटर स्पेसिंग भी सब खत्म कर देते हैं। लेटर में काफ़ी ज़्यादा स्पेसिंग है, आप चाहो तो इस वैल्यू को यहाँ से डिलीट भी कर सकते हो जिस तरह से। फॉन्ट साइज हम ज़रूर इंक्रीज करेंगे, थोड़ा बड़ा फॉन्ट दिखना चाहिए जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है, है ना। इसके बाद थर्ड टेक्स्ट है, यहाँ पर ये टेक्स्ट लिखा हुआ है ना, ये बेसिकली लॉन्ग टेक्स्ट है जिसे हम पैराग्राफ टेक्स्ट भी कहते हैं। तो इसके लिए हम हेडिंग यूज नहीं करने वाले हैं। अब अगर आपको फिर से वो सारे एलिमेंट्स की लिस्ट देखनी है तो आप सिंपली यहाँ पे छोटे छोटे डॉट्स दिए होते हैं, बस इस पर क्लिक कर देना तो आपके सामने वो लिस्ट आ जाएगी। अब लॉन्ग पैराग्राफ टेक्स्ट अगर आपको लिखना है तो उसके लिए यहाँ पे दिया होता है टेक्स्ट एडिटर। इसे उठा करके सिंपली ड्रॉप कर दो बड़ी वाली हेडिंग के नीचे। जैसे ही आप ड्रॉप करोगे इसकी सेटिंग भी लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो जाती है। और ये देखो विजुअल के अंदर यहाँ पे ये सारा टेक्स्ट लिखा हुआ है। पहले इस टेक्स्ट को यहाँ से रिमूव कर देते हैं। इसके बाद अगर आपने किसी दूसरी वेबसाइट से टेक्स्ट कॉपी किया है, जैसे मैंने यहाँ से ये वाला टेक्स्ट पूरा का पूरा कॉपी किया है, ये एक दूसरी वेबसाइट है, तो इसमें जो कुछ भी प्रॉपर्टी लगी होगी ना, अगर मैं डायरेक्टली यहाँ पे पेस्ट करूंगा विजुअल टैब में तो वो प्रॉपर्टी भी पेस्ट हो जाती है। मैं चाहता हूँ सिर्फ टेक्स्ट पेस्ट हो, तो उसके लिए मैं यहाँ पे टेक्स्ट वाले टैब पे जाऊंगा और यहाँ पर मैं डायरेक्टली उस टेक्स्ट को पेस्ट करूंगा। टेक्स्ट में प्लेन टेक्स्ट पेस्ट होता है, कोई प्रॉपर्टी वगैरह नहीं आती है। अब विजुअल में ओपन करके देख लेते हैं, सेम टेक्स्ट यहाँ पे दिखाई देता है। अब इसकी स्टाइलिंग करते हैं। सबसे पहली चीज, इस पूरे के पूरे टेक्स्ट को सेंटर में अलाइन करना है, बीचों बीच में, है ना। तो कैसे करेंगे, स्टाइल में जाते हैं, ये है अलाइनमेंट का ऑप्शन, सेंटर कर दिया। टेक्स्ट एडिटर के लिए स्टाइल में अलाइनमेंट का ऑप्शन दिया होता है, जबकि हेडिंग के लिए कंटेंट में ही अलाइनमेंट दिया होता है। ये थोड़ा बहुत डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपको याद हो जाएगा। ठीक, टेक्स्ट कलर हम यहां से कर देते हैं बिल्कुल ब्लैक, येलो ब्लैक हो गया। ठीक है, अब इसके बाद पेज को एक बार अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करना पड़ेगा। जितना भी आप काम करते जाओ अपडेट जरूर करते जाना, वरना आपका काम लॉस्ट हो सकता है। अगली चीज़ क्या है, यहाँ पे एक प्यारा सा बटन है, है ना, पिंक टाइप का यहाँ पे बटन दिया हुआ है और देखो दो कलर्स हैं। अब एक नई एडवांस चीज़ मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले एक बटन क्रिएट करते हैं जिसमें लिखा होगा गेट स्टार्टेड। तो बटन क्रिएट करने के लिए ये रहा बटन, उठा करके सिंपली ड्रॉप कर दो, बटन आ गया। बटन की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे बाय डिफॉल्ट ओपन हो गई। ये है टेक्स्ट वाला बॉक्स कंटेंट टैब के अंदर, तो यहाँ पे आप लिख दोगे गेट स्टार्टेड। अब ये लिंक वगैरह बाद में लगाएंगे, इस बटन पे क्लिक करने पे कौन सा पेज ओपन होना चाहिए वो हम बाद में लगाएंगे। फिलहाल यहाँ इस लिंक वाले बॉक्स के अंदर हैशटैग छोड़ देते हैं। बटन का अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर, बिल्कुल सेंटर में आ गया। अब चलते हैं स्टाइल पे। यहाँ पे एक चीज गौर करो आप, इस बटन का जो बैकग्राउंड है ना वो दो कलर्स का कॉम्बिनेशन है। यहाँ पे एकदम लाइट टाइप का पिंक है, यहाँ पे फेडेड टाइप का है। तो हर एक कलर का एक यूनिक कलर कोड होता है। इसका भी एक यूनिक कलर कोड होगा, इसका भी एक यूनिक कलर कोड होगा। तो इसका कलर कोड हमें कैसे मालूम चलेगा? मोजिला फायरफॉक्स ब्राउजर में ये फीचर है, आप राइट क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको मिलेगा इंस्पेक्ट। इंस्पेक्ट पे क्लिक करना, इस तरह का पैनल आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको ये मिलता है एक कलर पिकर या ड्रॉपर वगैरह होता है। लेफ्ट क्लिक करना तो ये सेलेक्ट हो जाएगा। देखो सेलेक्ट हो गया, स्क्रीन पे दिख रहा होगा। अब जहां भी आप मूव करोगे ना कलर कोड आपको दिखाई देगा। देख रहे हो यहाँ पे जैसे ही मैं बटन पे यहाँ पिंक वाले पे लेके आया, देखो कलर कोड आपको दिख रहा होगा।
F eight two C eight C है ना, हैशटैग के साथ स्टार्ट हो रहा है ये। तो ये कलर कोड है इस वाले पिंक का। तो पहले लेफ्ट क्लिक करेंगे, ये कलर कोड कॉपी हो गया। चलते हैं एलिमेंटर पे। अब इस बटन में बैकग्राउंड कलर सेट करना है। बैकग्राउंड कलर सेट करने का मतलब कहीं ना कहीं वो स्टाइलिंग का पार्ट है, तो आपको वो सारी सेटिंग बटन के स्टाइल में ही मिलेगी। ये रहा बैकग्राउंड टाइप। तो यहाँ पे एक तो है क्लासिक और दूसरा है ग्रेडियंट। दो कलर्स के मिक्सचर को हम ग्रेडियंट कलर कहते हैं। जैसे आप ग्रेडियंट पे क्लिक करोगे, यहाँ पे एक कलर ऑप्शन ये मिलेगा, दूसरा ऑप्शन ये मिलेगा। तो पहले वाले में हम यहाँ से इस कलर कोड को हटाएंगे, ये ग्रीन कलर का कलर कोड है, और अपना वाला पेस्ट कर देंगे पिंक वाला। देखो पूरा का पूरा बटन पिंक हो गया। अब दूसरा कलर कोड हमें इस वाले बॉक्स में पुट करना है, सेकंड कलर वाले बॉक्स में। तो दूसरा कलर कोड पहले निकाल लेते हैं, फिर से इस आई ड्रॉपर को क्लिक करेंगे हम और यहाँ पर सबसे फेडेड वाला जो कलर है उसको सेलेक्ट करेंगे लेफ्ट क्लिक से। अब इस सेकंड वाले कलर को हम सेकंड वाले बॉक्स में पुट कर देते हैं। देखो दो कलर का कॉम्बिनेशन हो गया। अब इसकी पोजीशन चेंज करेंगे, अभी ये वर्टिकल है, इसको हॉरिजॉन्टल करेंगे, ठीक है। इतना करने के बाद अब यहाँ पर देखो दिया हुआ है लोकेशन एंगल। तो ये दो ऑप्शन ऐसे होते हैं जिससे आप थोड़ा बहुत you know changes वगैरह कर सकते हो। जैसे मैं लोकेशन यहाँ से बढ़ाऊंगा, देखो पिंक वाला कलर थोड़ा सा बढ़ जाता है। अभी आपको उतना इफेक्ट नहीं दिखाई देगा। जब हम एंगल चेंज करेंगे, एंगल से देखो क्या होता है। यहाँ पे पिंक वाला कलर लेफ्ट में आ गया, देख रहे हो आप, यहाँ पे पिंक लेफ्ट में आ गया, फेडेड वाला राइट में हो गया। थोड़ा और एंगल चेंज करते हैं और यहाँ पर लोकेशन थोड़ा इंक्रीज करेंगे ताकि पिंक वाला कलर ज़्यादा दिखाई दे। अब बटन का साइज हमें बड़ा करना है। साइज कैसे बड़ा होगा, कंटेंट में चलते हैं और यहाँ पर दिया होता है साइज का ऑप्शन। स्मॉल है, आप मीडियम कर दो या आप लार्ज कर सकते हो या आप एक्स्ट्रा लार्ज कर सकते हो। तो यहाँ पे हम चूज करेंगे मीडियम। मीडियम साइज मुझे ठीक लग रहा है। अब बटन के टेक्स्ट का फॉन्ट चेंज करना है, गेट स्टार्टेड है। फॉन्ट वगैरह सब कुछ कहाँ मिलता है, स्टाइल टैब पे। यहाँ पे मिलेगा टाइपोग्राफी। टाइपोग्राफी के अंदर आपको फॉन्ट स्टाइल वगैरह सब कुछ मिलेगा। अब नई चीज़ है वेट। वेट का मतलब फॉन्ट की थिकनेस। तो यहाँ पे वेट है 500, इसे हम कर देते हैं 600। फॉन्ट थोड़े से बोल्ड हो गए। फॉन्ट्स के बीच में थोड़ा सा गैप ऐड कर देते हैं, तो वो गैप क्या कहलाता है, लेटर स्पेसिंग। तो यहाँ से आप गैप ऐड कर दो, थोड़ा कम कर देते हैं, चलो ठीक है, इतना हो गया। अब मुझे एक एरो भी लगाना है, स्टार्टेड के बाद एक एरो भी आना चाहिए। तो कंटेंट पे चलते हैं और यहाँ पे है आइकॉन, ये आइकॉन। तो यहाँ पे लास्ट में देखो दिया होता है आइकॉन लाइब्रेरी। यहाँ से आप कोई सा भी आइकॉन लगा सकते हो। मैं ऐड करूँगा A double R O W. देखें एरो मिलता है, एरो नहीं मिल रहा है। A N G L E angle, angle मिल गया, ये रहा है ना, राइट में सेलेक्ट करके इंसर्ट कर देते हैं। देखो यहाँ पे आ गया। हम चाहते हैं टेक्स्ट के बाद में एरो आना चाहिए, तो यहाँ पे देखो जैसे आप आइकन चूज करते हो ना, इसके नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा आइकन पोजीशन। बिफोर है, आप आफ्टर कर दो तो आफ्टर में लग जाएगा। इसके बाद अपडेट कर देते हैं पेज को और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। सिंपल है, है ना।
देखो होम पेज में फ्रंट में कैसा दिख रहा है बटन, ये बहुत बहुत ईजी होता है। अब हमें इस तरह का सेक्शन क्रिएट करना है। यहाँ पर बेसिकली है क्या चीज़, ये पूरा का पूरा एक बड़ा सेक्शन है जिसके अंदर हेडिंग एक कंटेंट है, ये दूसरी हेडिंग कंटेंट है, ये टेक्स्ट कंटेंट है, ये बटन कंटेंट है। इस पूरे सेक्शन के बैकग्राउंड में एक इमेज लगी हुई है। ये जो गोला गोला दिख रहा है ना, गोला है, ट्राइंगल है, लाइंस वाइंस बनी है, ये सब कुछ मिलाकर एक इमेज बनाई गई है जो कि बैकग्राउंड इमेज है ये, और इसमें एक कलर भी सेट किया गया है। तो अब हम सेक्शन में बैकग्राउंड इमेज कैसे सेट करते हैं, सबसे पहले इस इमेज को हम डाउनलोड कर लेते हैं। तो आप इस इमेज पर राइट क्लिक करोगे, ऑप्शन मिलेगा open image in new tab. Click करने पे न्यू टैब में ये इमेज आ गई। देखो इस तरह की इमेज है असल में ये। इसको आप सेव इमेजेस करके अपने कंप्यूटर वगैरह पे सेव कर लेना, मैंने ऑलरेडी सेव कर रखी है। अब इसके बाद इस इमेज को हमें अपने सेक्शन में अपलोड करना है। तो पहले सेक्शन की सेटिंग में जाना होगा क्योंकि हमें सेक्शन के बैकग्राउंड में सेट करनी है इमेज। तो आप सेक्शन की सेटिंग कैसे ओपन करते हो, यहाँ पे दिया हुआ है six little dots, left click करना तो सेक्शन की सेटिंग ओपन हो गई। ठीक, बैकग्राउंड में इमेज लगानी है तो कहीं ना कहीं वो स्टाइलिंग का पार्ट है, तो हम जाएंगे स्टाइल वाले टैब पे। बैकग्राउंड के अंदर यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ इमेज का, आप सिंपली चूज इमेज पे क्लिक करोगे, अपलोड फाइल्स में जाओगे और जहाँ भी आपने फाइल को डाउनलोड कर रखा है उसे आप अपलोड करोगे तो ये मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड हो गई। इसके बाद सेलेक्ट कर लेते हैं, देखो बैकग्राउंड में इमेज आ गई। ये देखो गोला लगाओ, गोले के ऊपर टेक्स्ट दिख रहा है, मतलब ये इमेज बैकग्राउंड में सेट हुई है। अब इस पर एक कलर भी है पर्पल टाइप का, यहाँ पर आप देखोगे पर्पल टाइप का कलर भी है। तो कलर कैसे सेट करेंगे सेक्शन में, उसका भी बड़ा सिंपल सा तरीका है। जहां से आपने इमेज सेट की है उसके जस्ट ऊपर कलर का ऑप्शन दिया होता है, यहां से आप कलर सेट करोगे। तो हम पहले रेड को सेलेक्ट करते हैं और इस स्लाइडर की हेल्प से हम पर्पल कलर लेकर के आएंगे। ठीक है, बेटर लग रहा है ये। अब इसके बाद एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, बैकग्राउंड कलर पर्पल का हो गया जिसकी वजह से फॉन्ट प्रॉपर नहीं दिख रहा है, क्योंकि फॉन्ट भी डार्क है, बैकग्राउंड भी डार्क है। हमें फॉन्ट कलर को वाइट कर देना होगा और यहाँ रेफरेंस वेबसाइट पे भी वाइट है। कैसे करते हैं, आप हर एक हेडिंग को सेलेक्ट करो, स्टाइल में जाओ, यहाँ पे टेक्स्ट कलर में जाके इसे वाइट कर दो, बेटर विजिबल हो जाएगा। सेम चीज़ यहाँ पे भी कर देनी है, इसे भी वाइट कर दिया और इस टेक्स्ट पैराग्राफ को भी हम वाइट कर देते हैं। कितना सिंपल है, बहुत बहुत ईजी है। अपडेट करके एक बार फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं, ये देखो है ना इजी। बस थोड़ा सा समझना पड़ता है कैसे कंटेंट को अरेंज करना है और कौन सा ऑप्शन कहाँ दिया हुआ है। अगर आपको अभी तक ये वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। इस तरह कंटेंट बनाने में ना बहुत मेहनत लगती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक चीज़ का आपको ध्यान देना है, ये जो डिजिटल मार्केटिंग है और ये जो बटन है, डिजिटल मार्केटिंग के ऊपर काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस है, बटन के नीचे काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस है, है ना।
इस एक्स्ट्रा स्पेस को हम पैडिंग कहते हैं, P A double D I N G. ये एक पूरा सेक्शन हमने लिया हुआ है ना, सेक्शन के अंदर अगर एक्स्ट्रा स्पेस है सेक्शन के अंदर तो उसे पैडिंग कहेंगे। अगर सेक्शन के बाहर एक्स्ट्रा स्पेस है, जैसे मान लो इस सेक्शन का बॉर्डर ये है, इसके बाहर अगर एक्स्ट्रा स्पेस होता तो उसे कहते हैं हम मार्जिन। अंदर पैडिंग है, ऊपर मार्जिन है। तो पैडिंग चार जगह पे होती है, टॉप पे होती है, लेफ्ट में होती है, बॉटम में होती है और राइट में होती है। तो अभी हमारे केस में हमें टॉप में और बॉटम में पैडिंग ऐड करनी पड़ेगी, और कहाँ पे, सेक्शन में। हम चलते हैं सेक्शन में, सेक्शन की सेटिंग वापस ओपन करेंगे। अब पैडिंग का ऑप्शन कहाँ मिलेगा आपको, एडवांस टैब पे मिलता है। ये दिया हुआ है पैडिंग, देखो top right bottom left. Similarly margin भी दी होती है, top right bottom left. Margin बाहर होगी, पैडिंग अंदर होगी, ठीक है। अब मुझे टॉप की पैडिंग बढ़ानी है तो यहां से आप टॉप की पैडिंग बढ़ाओ, लेकिन एक चीज़ का ध्यान दो, अगर मैं टॉप बढ़ा रहा हूं तो राइट भी अपने आप बढ़ रही है, बॉटम लेफ्ट सब बढ़ रही है, देखो सब के सब बढ़ रही है। कम करूंगा तो सब कम हो रही है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि यहाँ पे एक आइकॉन दिया हुआ है लिंक वैल्यूज टुगेदर। ये सारी की सारी वैल्यूज को आपस में लिंक कर देता है। कोई एक वैल्यू बढ़ाओगे तो सब बढ़ेगी, एक घटाओगे सब घटेगी। अब इन सारी वैल्यूज को इंडिपेंडेंट कैसे किया जाए, इस आइकन को अनचेक कर दो, बस सिंपल है। अब आप टॉप को बढ़ाओगे, देखो टॉप की पैडिंग बढ़ती जाएगी, यहाँ का एक्स्ट्रा स्पेस बढ़ रहा है, ये सेक्शन का बॉर्डर है, ये कॉन्टेंट है, इसके बीच में एक्स्ट्रा स्पेस बढ़ रहा है ऊपर साइड। देखो जैसे वैल्यूज बढ़ाता जाऊंगा अपने आप स्पेस बढ़ रहा है, है ना। इतना ही स्पेस आई थिंक मुझे लगता है रेफरेंस वेबसाइट पे भी है 116 पिक्सल। सिमिलरली बॉटम में भी ये सेक्शन का बॉर्डर ये है और सेक्शन के अंदर कंटेंट क्या है, बटन है, तो कंटेंट और बॉर्डर के बीच में एक्स्ट्रा स्पेस बढ़ा दो, बॉटम की भी इंक्रीज कर दो, इसे भी कर देते हैं 116 तक, ठीक है। तो ये काफ़ी हद तक एक्स्ट्रा स्पेस आ गया। आप चाहो तो और भी इंक्रीज कर सकते हो, यहाँ पे काम कर सकते हैं, 556 तो बहुत ज़्यादा हो गई है ना, इसे और कम करते हैं। 256 कितनी होती है, इतनी होती है, 200 करके देखते हैं। टॉप पे 200 इतनी ठीक है, बॉटम में भी 200 कर देते हैं, है ना, इतना काफ़ी हद तक ठीक लग रहा है। अब अपडेट कर देते हैं इस पेज को और एक बार अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं। ये देखो हमने एक लाइन ऑफ कोड भी नहीं लिखा है और एक अमेजिंग सा सेक्शन रेडी कर लिया है। बैकग्राउंड में इमेज भी आ गई, टेक्स्ट भी आ गया, कंटेंट भी आ गया। तो एलिमेंटर में काम करना बहुत बहुत आसान है। अगली चीज़ क्या है, अगली चीज़ है कि देखो यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड इमेज है इसके नीचे यहाँ पे देखो कुछ ऐसा डिज़ाइन बना हुआ है, इसे कहते हैं शेप्ड डिवाइडर। ये आपको देखा कर्व टाइप का, इसे शेप्ड डिवाइडर कहते हैं। दो सेक्शंस के बीच, ये एक सेक्शन है, दूसरा सेक्शन है, इन दोनों के बीच में यहाँ पे जो बीच वाला सेक्शन होता है ना, इसे डिवाइडर कहते हैं। तो यहाँ पे शेप्ड डिवाइडर का एक डिज़ाइन बना हुआ है। तो डिज़ाइन कैसे चेंज कर सकते हैं हम, इस सेक्शन की सेटिंग में जाएंगे, स्टाइल पे, और यहाँ आपको मिलेगा शेप्ड डिवाइडर। ये सिर्फ आपको Elementor Pro में ही मिलता है। तो अगर आपने मेरा Hostinger का affiliate link Saddam Kassim dot com forward slash Hostinger use करके होस्टिंग परचेज की है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म का लिंक दिया है, उसको फिलअप कर दीजिएगा और मैं आपको Elementor Pro बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दूंगा। सो, यहाँ पर आपको मिल जाता है शेप्ड डिवाइडर।
अब ये शेप डिवाइडर इस सेक्शन के टॉप में है या बॉटम में है, आप ही बताओ कहाँ पर है? बॉटम में है ना, नीचे साइड है। तो यहाँ पे हमें बॉटम वाले टैब पे जाना पड़ेगा और बॉटम वाले टैब में आप माउंटेन लगा दो, माउंटेन जैसा डिज़ाइन हो जाएगा। आप यहाँ पे ड्रॉप्स लगा दो, बूंदें बन जाएंगी। बहुत सारे डिज़ाइन यहाँ पे दिए होते हैं। मुझे तो माउंटेन सही लग रहा है, माउंटेन ही कर देते हैं, है ना, ये बढ़िया लग रहा है यहाँ पे। इसके बाद एक बार अपडेट करो इस पेज को और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं। ये देखो कितना कमाल का पेज, कितना कमाल का डिज़ाइन हमने रेडी कर दिया। So it's really super super easy. आगे चलते हैं। नेक्स्ट कंटेंट क्या है हमारे पास, ये एक इमेज है, इसे भी राइट क्लिक करके डायरेक्टली सेव कर लेते हैं। पहले तो ये मैंने सेव कर लिया। अच्छा, एक माइंड में आपको क्वेश्चन ज़रूर आ रहा होगा, हम किसी वेबसाइट की इमेजेस को क्या ऐसे ही डायरेक्टली डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं? तो जी नहीं कर सकते, कॉपीराइट इशू आ सकता है। बट अगर आपको high resolution copyright free images चाहिए तो आप क्या करोगे, सिंपली इस वेबसाइट पे जाना, फ्री पिक पी आई के है, ठीक है, डॉट कॉम। इस वेबसाइट पर आपको high resolution copyright free images मिलती हैं। जैसे मान लो आपको डिजिटल मार्केटिंग की इमेजेस सर्च करनी है तो सर्च बॉक्स में टाइप कर देना D I G I T A L M A R K E T I N G, digital marketing. यहाँ पे काफ़ी सारी इमेजेस आपको देखने को मिलेंगी, इनको आप डायरेक्टली डाउनलोड भी कर सकते हो। बट जिस इमेज पे ये क्राउन बना होता है ना, ये क्राउन जैसा सिंबल दिख रहा है, ये पेड होती है, इसे आप नहीं ले सकते। जिस पे नहीं बना है उसको आप सिंपली क्लिक करना, यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। तो यहाँ की इमेजेस आप यूज़ कर सकते हो, या फिर आप सीधा कैनवा डॉट कॉम पे जा करके यहाँ से अपनी खुद की इमेजेस डिज़ाइन कर लेना, ठीक है। वापस आते हैं, तो इस इमेज को तो मैंने डाउनलोड कर रखा है। अब इस सेक्शन को क्रिएट करने से पहले हमें इसका स्ट्रक्चर समझना पड़ेगा। यहाँ पर एक पूरा का पूरा सेक्शन लिया गया है जो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट वाले पार्ट में एक बड़ी सी इमेज है, सेकंड वाले पार्ट में यहाँ पर एक हेडिंग है, एक टेक्स्ट है, एक बटन है, मतलब दो कॉलम्स वाला ये सेक्शन है। तो हम जाएंगे वापस और यहाँ पर प्लस पे क्लिक करेंगे और दो कॉलम्स वाला ये सेक्शन लेंगे, दो कॉलम्स। फर्स्ट वाले में इमेज दिखानी है, सेकंड वाले में दूसरे टाइप का कंटेंट क्रिएट करना है। तो फर्स्ट वाले में इमेज दिखाने के लिए पहले प्लस पे क्लिक करो और ये रहा इमेज विजेट। इमेज दिखाने के लिए भाई इमेज विजेट ही लेना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ही आप ड्रॉप करोगे इमेज की सेटिंग ओपन हो गई। यहाँ पे चूज इमेज में जाके हम सीधा उस इमेज को अपलोड करेंगे। तो कहाँ गई वो इमेज, ये रही, है ना। इसको भी हमने मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड कर दिया, सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ पे इमेज का साइज़ दिया होता है, साइज़ आपको हमेशा फुल करना है ताकि इमेज ब्लरी वगैरह ना हो, ठीक। इतना हमने कर लिया है। अब दूसरे वाले कॉलम में क्या क्रिएट करना है, एक हेडिंग क्रिएट करनी है। ये रही हेडिंग, सिंपली पहले कॉपी करो। अब बहुत फास्ट हम काम करेंगे। कहीं ना कहीं ये हेडिंग ऊपर वाली हेडिंग से ही तो मैच हो रही है ना, बस इसका फॉन्ट साइज बड़ा है, इसका छोटा है। तो क्यों ना हम इस हेडिंग को डुप्लीकेट करके यहाँ पे ड्रॉप कर दें, साइज छोटा कर देंगे, कलर चेंज कर देंगे, तो हमारा काफ़ी टाइम बचेगा, है ना। तो एक काम करते हैं, इस ऊपर वाली हेडिंग को राइट क्लिक करके डुप्लीकेट करते हैं और फिर इसको पेंसिल पर रख के उठा करके यहाँ लाते हैं, सेकंड कॉलम में छोड़ देते हैं। अब हमने यहाँ ड्रॉप किया, कुछ नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि इसका फॉन्ट कलर वाइट था, बैकग्राउंड भी वाइट है, इसलिए नहीं दिख रहा है। तो आप एक काम करो, इसकी सेटिंग में जाओ, स्टाइल पे, और यहाँ पर इसको कर देते हैं ब्लैक। अब दिख रहा है ये पूरी पूरी हेडिंग आ गई। कंटेंट में जाके सबसे पहले इसकी हेडिंग को चेंज करो, अलाइनमेंट कर दो लेफ्ट, और स्टाइल में जाके जाएंगे टाइपोग्राफी में और यहाँ से फॉन्ट साइज छोटा कर देते हैं, है ना। कितना फटाफट हमने काम कर लिया। अगला काम क्या है भाई, यहाँ पे ये लॉरेम इप्सम वगैरह लिखा हुआ है तो सीधा सीधा इसे डुप्लीकेट कर लेते हैं। यहाँ से इसे डुप्लीकेट करते हैं और उठा करके लाएंगे इस हेडिंग के नीचे और यहाँ स्टाइल में जा करके इसका कलर भी ब्लैक कर देते हैं। अलाइनमेंट लेफ्ट कर दो, अभी I think हुआ नहीं, अब लेफ्ट हुआ ये, है ना। टेक्स्ट थोड़ा ज़्यादा है, वहाँ पे कम है, तो एक काम कर सकते हैं, यहाँ से चाहें तो एक लाइन को हटा देते हैं भाई, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अब बटन भी यहाँ पे दिया हुआ है, देखो ये बटन है स्केड्यूल अ कॉल, ये वाला बटन डुप्लीकेट कर लो, टेक्स्ट चेंज कर देना। तो यहाँ पे राइट क्लिक करके डुप्लीकेट करते हैं बटन को और उठा के यहाँ ले आते हैं। अब बटन का अलाइनमेंट कर दीजिए लेफ्ट और टेक्स्ट चेंज कर देते हैं। यहाँ पे क्या लिखेंगे, S C H E D U L E schedule a call, है ना। आप चाहो तो आइकॉन भी चेंज कर सकते हो, एरो लगा हुआ है ना, एरो को हटा करके फ़ोन वगैरह लगा सकते हो। यहाँ पे सर्च करते हैं फ़ोन, क्योंकि कहीं ना कहीं कॉल की बात हो रही है, तो ये लो हमने इंसर्ट कर दिया कॉल वाला आइकन, ये ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। बैकग्राउंड कलर चेंज करना है इस बटन का, तो पहले क्या करोगे, यहाँ से कलर कोड निकालो, इंस्पेक्ट करो इस पेज को, कहीं पे भी राइट क्लिक करना है, इंस्पेक्ट आ जाएगा। ये आई ड्रॉपर है, उठा करके पहले इस कलर कोड को कॉपी किया हमने, अब स्टाइल में जाते हैं बटन में और पहले तो इस वाले कलर कोड को पेस्ट करते हैं, फिर दूसरा कलर कोड कौन सा वाला है, लाइट वाला है, तो यहाँ से इस लाइट कलर को कॉपी किया हमने, वापस गए और दूसरे वाले बॉक्स में हम लाइट कलर पेस्ट कर देते हैं। देखो वैसे बटन आ गया है ना, सिंपल है। अब अपडेट कर दो पहले पेज को, होम पेज को रिफ्रेश करते हैं और यहाँ पर ये सेक्शन क्रिएट कर लिया। एक चीज़ अब नोटिस करना आप, यहाँ पर क्या हुआ है, ये वाला जो एरिया है ना, ये इमेज काफ़ी बड़ी है और टेक्स्ट थोड़े से एरिया में आ रहा है, मतलब पूरे सेक्शन में जो फर्स्ट वाला कॉलम है वो ज़्यादा बड़ा होगा, तभी तो इमेज बड़ी दिख रही है। यहाँ पे क्या हुआ है भाई, फिफ्टी परसेंट ये भी है, फिफ्टी परसेंट ये भी है। अब फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ को बढ़ा दें तो इमेज अपने आप बड़ी हो जाएगी। तो फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ कैसे बढ़ेगी, ये ब्लैक ब्लैक आइकन दिख रहा है ना, ये कॉलम वन का आइकन है, कॉलम टू का आइकन है। फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ बढ़ाने के लिए दोनों कॉलम के बीच में आपको डॉटेड लाइन दिख रही होगी, लेफ्ट क्लिक करना और इसे स्ट्रेच कर देना इस तरह से, बस अब स्ट्रेच करते जाओ, देखो इमेज बड़ी हो गई है ना, काफ़ी आसान है। इसके बाद एक बार अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश कर देते हैं, ये देखो इमेज बड़ी हो गई। और बड़ा करना है तो यहाँ पे एक दिक्कत है, दिक्कत क्या है, ये सेक्शन बाय डिफॉल्ट यहाँ से लेकर के यहाँ तक ही बस कंटेंट क्रिएट करता है। बॉर्डर लाइन दिख रही है ना, यहाँ से लेकर मतलब यहाँ से स्टार्ट हो गई यहीं तक जाता है, ये बॉक्स्ड है बिल्कुल। इसे अगर फुल विड्थ बनाना है तो क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पे सेक्शन की सेटिंग में जाते हैं और ये देखो लेआउट में मिलेगा कंटेंट विड्थ। तो यहाँ पे बॉक्स दिया हुआ है ना, बॉक्स की विड्थ पहले सेट है, आप यहाँ से इंक्रीज करते जाओ बॉक्स की विड्थ को, जितना आप बढ़ाते जाओगे बॉक्स की विड्थ को उतनी बढ़ती जाएगी। देखो है ना। बारह सौ पिचासी पिक्सल हमने इस पूरे सेक्शन की विड्थ सेट कर दी है मैनुअली। पहले से बाय डिफॉल्ट तो कम रहती है, बट आप चाहो तो मैनुअली यहाँ से इंक्रीज या डिक्रीज भी कर सकते हो। अब इमेज भाई बड़ी हो गई। एक चीज़ और यहाँ पे देखो, सेकंड वाले कॉलम में ये जो हेडिंग लिखी है, ये जो टेक्स्ट लिखा है बटन है, ये ऊपर की तरफ चले गए, नीचे काफ़ी एक्स्ट्रा स्पेस आ रहा है। क्यों ना हम ऐसा कर दें कि इस सारे कंटेंट को बीच में शिफ्ट कर दें, मतलब ये जो एक्स्ट्रा स्पेस है सिर्फ नीचे ही ना रहे, ये डिवाइड हो या दो पार्ट में, इक्वल स्पेस ऊपर जाए, इक्वल स्पेस नीचे जाए, तो ये सारा कंटेंट बीच में आएगा तो थोड़ा बेटर लगेगा। तो वो कैसे करते हैं, इस कॉलम की सेटिंग में जाएंगे जिसके अंदर कंटेंट रखा हुआ है, आइकन पे क्लिक करोगे ना, इस आइकन ब्लैक वाले पे, तो कॉलम की सेटिंग ओपन होती है। देखो ये एडिट कॉलम, यहाँ पर आपको लेआउट में ही मिलेगा वर्टिकल अलाइन, तो यहाँ से आप ऐसे कर दोगे मिडिल, अपने आप सब कुछ मिडिल में आ जाएगा। दूसरी चीज़, हमारे रेफरेंस वेबसाइट में क्या हुआ है, ये वाली जो इमेज है ना, ये ऊपर ओवरलैप हो रही है, ऊपर वाले सेक्शन पे चढ़ गई है, देखो चढ़ी हुई दिख रही है ना, हमारे एंड पे ऐसा नहीं है। अब इसको ओवरलैप कैसे करवाते हैं, बड़ा आसान तरीका है। इस सेक्शन की सेटिंग में जाओ पहले तो, इसके बाद एडवांस्ड में जाओ। मैंने आपको क्या बोला था, सेक्शन के बाहर जो एक्स्ट्रा स्पेस होता है उसे हम मार्जिन कहते हैं। तो इस सेक्शन के ऊपर जो एक्स्ट्रा स्पेस होगा ये इस सेक्शन की टॉप मार्जिन कहलाएगी। अभी टॉप मार्जिन कितनी है, कुछ भी नहीं है, तो मतलब इतना आता है। अगर हम टॉप मार्जिन को इंक्रीज करेंगे तो गैप बढ़ेगा। देखो 34 पिक्सल मैंने टॉप मार्जिन कर दिया तो गैप बढ़ गया। मार्जिन अगर हम जीरो कर देते हैं तो भाई इतना गैप बचता है। आप मार्जिन को माइनस में भी सेट कर सकते हो और कम ले जाओ यहाँ से। जैसे जैसे माइनस करते जाओगे ना, नीचे वाला जो कुछ भी कंटेंट है वो अपने आप ऊपर चढ़ता चला जाएगा। देखो ओवरलैप कर गया। एक काम और करते हैं, इस सेक्शन की जो विड्थ है ना थोड़ी और बढ़ा लेते हैं ताकि इमेज और बड़ी दिखाई देगी। ठीक है, इतनी कर लेते, इतना ठीक है। ये देखो ओवरलैप कर गया ना, आप चाहो तो और ओवरलैप करवा सकते हो। एडवांस्ड में जाओ और इसको और ओवरलैप करवा दो ऐसे। अब पेज को अपडेट कर देते हैं और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं। It's really very simple. ये देखो कितना ब्यूटीफुल सा सेक्शन हमने बना लिया, ऑलमोस्ट सिमिलर है जैसा रेफरेंस वेबसाइट पे यहाँ पे बना हुआ था, है ना। बहुत आसान है एलिमेंटर में काम करना। अब इसके बाद इस तरह का सेक्शन हम क्रिएट करेंगे। सेक्शन क्रिएट करने से पहले उसका स्ट्रक्चर समझना बेहद ज़रूरी है। तो यहाँ पर एक सेक्शन लिया गया है, उस सेक्शन के अंदर पहले एक हेडिंग ली गई है, फिर उसी सेक्शन के अंदर एक और सेक्शन लिया गया है और अंदर वाला सेक्शन चार कॉलम्स में डिवाइडेड है। फर्स्ट वाले कॉलम में ये, सेकंड में ये, थर्ड में ये, फोर्थ में ये। अब ये नई चीज़ है, मैं करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पर हम एक काम करेंगे, प्लस पे क्लिक करेंगे, पहले एक कॉलम का सेक्शन लेते हैं। ठीक है, इसके अंदर हमें हेडिंग पुट करनी है। क्या हेडिंग लिखी है, we have got you covered, ऐसा कुछ हेडिंग है। तो इस हेडिंग को डुप्लीकेट करो, उठा के लाओ और यहाँ पे पुट कर दो। इसके बाद टेक्स्ट को चेंज करते हैं और इस हेडिंग को सेंटर कर देते हैं। पहले तो इतना काम करेंगे। ये है आउटर सेक्शन, बाहर वाला सेक्शन। अब इसके अंदर हमें क्या करना होगा, एक और सेक्शन लेना है। तो यहाँ पे डॉट्स पे क्लिक करेंगे, ये है इनर सेक्शन, इसे उठा करके यहाँ रख दो। ये बाहर वाला सेक्शन है, ये अंदर वाला सेक्शन है। इनर सेक्शन बाय डिफॉल्ट दो कॉलम्स में पहले से ही डिवाइडेड होता है। अगर आपको दो कॉलम और ऐड करने हैं या एक कॉलम और ऐड करना है तो क्या करना पड़ेगा, कॉलम पे राइट क्लिक करो, मतलब इसके आइकॉन पे, और ऐड न्यू कॉलम कर दो, एक कॉलम और आ गया। इसी तरह से ऐड न्यू कॉलम कर दो, एक और आ गया, चार कॉलम बन गए। अब चारों के अंदर कंटेंट क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अब कैसा कंटेंट बनाना है, सो अब हम अपनी रेफरेंस वेबसाइट चेक करते हैं। यहाँ पर ये वाला हमें कॉलम रेडी करना है। अब सबसे पहले समझो इसके अंदर क्या है। ये एक आइकॉन है, यहाँ पे आइकन में एक बैकग्राउंड कलर भी लगा हुआ है, पर्पल आइकन है तो लाइट पर्पल का बैकग्राउंड है। फिर एक हेडिंग है, एक थोड़ा सा टेक्स्ट लिखा हुआ है और यहाँ पर एक बटन है, ठीक है। तो चलो इसे क्रिएट करते हैं। सबसे पहले चीज़ हमें इस प्लस पे क्लिक करना है, आइकॉन दिखाना है, तो यहाँ पे हम सर्च करेंगे आई सी ओ एन, तो ये आ गया आइकॉन। इसे आप ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप कर दो, ठीक है। पहला काम ये हो गया। आइकॉन को चेंज करना है। देखो आइकॉन की सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। यहाँ पे हम आइकॉन लाइब्रेरी में जाएंगे और यहाँ पे कोई सा भी आइकॉन आप चाहो तो सर्च कर सकते हो अगर आपको उसका नाम याद है, या फिर आप यहाँ से कोई सा भी बढ़िया सा आइकॉन चूज कर लो। जैसे मान लो मैं यहाँ पे ये वाला आइकॉन चूज कर लेता हूँ, स्वैच नाम का है, इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो आइकॉन यहाँ पर आ गया। अब इसका कलर मुझे पर्पल करना है, तो यहाँ से पहले हम कलर कोड निकालेंगे। राइट क्लिक करेंगे, इंस्पेक्ट पे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे यह है आई ड्रॉपर, क्लिक किया हमने और इसका कलर कोड लेफ्ट क्लिक करके कॉपी कर लेंगे, है ना, बढ़िया चीज़। अब आते हैं वापस और इसका कलर हमें सेट करना है, तो कलर कहाँ से सेट होगा, स्टाइल में जाके सेट होगा। ये रहा आइकॉन की सेटिंग, प्राइमरी कलर। तो यहाँ पे आप कलर कोड को रिमूव करके और नया कलर कोड आप पेस्ट करोगे। दूसरी चीज़, रेफरेंस वेबसाइट पे इस आइकन के बैकग्राउंड में एक कलर सेट है, है ना। तो पहले तो मुझे इसके बैकग्राउंड में सर्कल लगाना होगा। तो कहाँ से लगाते हैं, आपको जाना है कंटेंट में। ये व्यू देख रहे हो, यहाँ पे डिफॉल्ट में हटा के स्टैक्ड करोगे तो ऐसा आ जाएगा, अगर आप फ्रेम्ड करते हो तो ऐसा आ जाएगा, ठीक है। तो जैसा आपको ठीक लगे वैसा आप यूज़ कर सकते हो। हम यहाँ पे स्टैक्ड लेते हैं, आइकॉन का साइज़ थोड़ा छोटा कर देते हैं। यहाँ से आइकन का साइज़ आप छोटा कर सकते हो, काफ़ी बड़ा आइकॉन है ये, तो मैं यहाँ से इसको इतना साइज़ रख देता हूँ, इतना मुझे बेटर लग रहा है। अब यहाँ पे कुछ सेटिंग्स दी हुई है। देखो जैसे ही मैंने स्टैक्ड चूज किया ना, तो यहाँ पे प्राइमरी कलर का ऑप्शन आ गया, सेकेंडरी कलर का ऑप्शन आ गया। अब प्राइमरी और सेकेंडरी क्या है मुझे सीधा समझ में आ रहा है। प्राइमरी कलर अगर यहाँ पे पर्पल है मतलब ये बैकग्राउंड कलर प्राइमरी कहलाता है और सेकेंडरी कलर आइकॉन का कलर कहलाएगा। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ से इसी कलर कोड को कॉपी कर लेते हैं जो डार्क वाला पर्पल कलर था, और सेकेंडरी में हम सेम कलर कोड को पेस्ट कर देते हैं। आइकॉन हाइड हो गया, कोई बात नहीं है। ये जो प्राइमरी कलर है ना, इसमें हमें लाइट वाला कलर पेस्ट करना होगा। तो लाइट वाले कलर का कलर कोड हम निकालते हैं यहाँ से, ये निकाल लिया मैंने। अब प्राइमरी के अंदर हम लाइट वाला कलर कोड पेस्ट करेंगे, तो देखो काफी बढ़िया आ गया ये। अच्छा, एक सेटिंग और दी हुई है, जैसे आप माउस रखते हो ना, माउस होवर पे इसका कलर चेंज हो सकता है। तो यहाँ पे होवर सेटिंग दी हुई है। हम चाहते हैं कि माउस होवर पे क्या हो, ये जो लाइट वाला कलर है ना, ये आइकन का कलर बन जाए और बैकग्राउंड वाला जो कलर है वो डार्क हो जाए। तो ऐसा कैसे होगा? प्राइमरी कलर सबसे पहले लाइट वाला कलर कॉपी कर लेते हैं, इसका कलर कोड हम यहाँ से, ठीक है, होवर में चलते हैं और यहाँ पर सेकेंडरी में हम लाइट वाला कलर पेस्ट करेंगे और डार्क वाला कलर जो है वो हम पेस्ट कर देंगे किसमें, प्राइमरी कलर में।
ओके, तो ये होवर का मतलब माउस जब रखते हैं ना उसे होवर स्टेट कहते हैं। अब देखो जैसे माउस रखूंगा ना, कलर देखो चेंज हो रहा है, है ना, तो इसे हम होवर स्टेट कहते हैं। अब इसके बाद अगली चीज़ क्या है, हेडिंग है यहाँ पे। इस हेडिंग को पहले मैंने तो कॉपी कर लिया। अब हेडिंग तो हम ऑलरेडी ऊपर यूज़ कर ही चुके हैं, इसे हम डुप्लीकेट करेंगे, उठा कर ले आते हैं फर्स्ट वाले कॉलम में। यहाँ पर हेडिंग को पहले तो चेंज कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद हेडिंग का साइज़ भी चेंज करेंगे, काफ़ी बड़ा फॉन्ट है तो हमने साइज़ छोटा कर दिया इसका। अलाइनमेंट सेंटर कर देते हैं, तो यहाँ पे ये अलाइनमेंट सेंटर है। मुझे लगता है फॉन्ट साइज़ थोड़ा सा और छोटा कर देना चाहिए ना, काफ़ी बड़ा फॉन्ट है, इतना सही रहेगा। इसके बाद अगला क्या है, यहाँ पे लॉरेम इप्सम वगैरह कुछ लिखा हुआ है, सेम टेक्स्ट है, तो इसे यहाँ से डुप्लीकेट करो और उठा करके हेडिंग के नीचे ड्रॉप करते हैं। ज़्यादा टेक्स्ट है तो टेक्स्ट को कम कर देते हैं, एक्स्ट्रा टेक्स्ट को हम डिलीट कर देंगे इस तरह से, और अलाइनमेंट आपको यहाँ से कर देना है सेंटर, ठीक है। इतना हमने कर लिया। अब इसके बाद एक चीज आप नोटिस करो, अभी हम बटन क्रिएट नहीं करेंगे, बटन बाद में क्रिएट करेंगे। यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, ये जो कॉलम है ना, इसमें बैकग्राउंड कलर व्हाइट है और बाहर साइड आपको थ्री डी टाइप का इफेक्ट दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहला काम क्या करना है मुझे, इस कॉलम के अंदर बैकग्राउंड कलर व्हाइट सेट करना है। तो कॉलम में बैकग्राउंड कलर व्हाइट कैसे सेट होगा, ये है कॉलम, ये कॉलम का आइकॉन है, इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे कॉलम की सेटिंग ओपन हो जाती है। अब कलर सेट करना है भाई, तो वो आपको मिलेगा स्टाइल में। बैकग्राउंड में जाएंगे, बैकग्राउंड टाइप है, यहां से आप कलर सेट कर सकते हो बिल्कुल व्हाइट, ठीक है। ये हमने व्हाइट कलर सेट कर दिया है। व्हाइट कलर का जो कलर कोड होता है वो छह बार F F F F F F hashtag के साथ स्टार्ट होता है, ठीक। इतना कर लिया। अब मुझे इस कॉलम में थ्री डी इफेक्ट लगाना है। यहां पर देखो नहीं, आपको थोड़ा सा ब्लरी टाइप का इफेक्ट दिखाई दे रहा है, ये कैसे लगता है। सबसे पहले कलर कोड निकालते हैं, ये कौन सा कलर होगा। तो सबसे बॉर्डर के नजदीक वाला कलर होना उसे कॉपी कर लेना, ये मैंने कॉपी कर लिया, ठीक। अब ये बॉक्स शेडो इफेक्ट लगाने के लिए आपको जाना होगा बॉर्डर वाली सेटिंग में और यहाँ पे बॉक्स शेडो दिया। जैसे क्लिक करोगे देखो तो यहाँ पे थ्री डी टाइप का इफेक्ट लग करके आ गया। अभी ये ब्लैक है तो यहाँ पे हम एक काम करेंगे, इस कलर बॉक्स को ओपन करते हैं, आर जी बी ए नाम से यहाँ पे फॉर्मेट दिया है कलर का, इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे आपको चूज करना है हेक्सा, ठीक है। हेक्सा चूज करने के बाद आप यहाँ पे कलर कोड पेस्ट कर दोगे तो अभी फिलहाल ये वाला कलर जो है ना वो सेट हो गया है as a box shadow colour. अब यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए हुए हैं, जैसे कि ब्लर है, स्प्रेड है। अगर आप स्प्रेड की वैल्यू बढ़ाते हो तो आप देखो राइट हैंड साइड पे यहाँ पर थ्री डी इफेक्ट आपको देखने को मिलता है और ब्लर बढ़ाने से ये थोड़ा सा और स्प्रेड हो जाता है। देखो अभी ब्लर अगर मैं कम करूंगा ना तो देखो लाइन जैसा दिखाई देगा, जो सही नहीं लगता है। जब आप ब्लर को इंक्रीज करते हो तो ये नहीं, मतलब बैकग्राउंड कलर में थोड़ा मिक्स हो जाता है। देखो अब काफ़ी बढ़िया लग रहा है ये, है ना। तो इस तरह से आप थ्री डी इफेक्ट लगाते हो। अब इसके बाद हमें क्या करना है भाई, यहाँ पे एक बटन भी क्रिएट करना है, उस बटन को ओवरलैप करवाना है, है ना। लर्न वाला बटन है, बटन का बैकग्राउंड कलर व्हाइट है और यहाँ पर जो बटन का टेक्स्ट कलर है वो देखो ग्रे टाइप का है, बट होवर करने पे पर्पल हो जाता है। इस तरह का बटन भी क्रिएट करना है। तो ऊपर से बटन को पहले हम डुप्लीकेट करते हैं, उठा करके फर्स्ट वाले कॉलम में ही नीचे ड्रॉप कर देते हैं। पहला काम तो मैंने ये कर लिया, ठीक। इसके बाद अगला काम क्या करना है, यहाँ पर मुझे टेक्स्ट चेंज करना है इस पर्टिकुलर बटन का, L E R N M O R E, learn more. Icon को हटा देंगे, आइकॉन नहीं था, और अलाइनमेंट कर देते हैं सेंटर। इतना काम पहले मैंने कर लिया। अब एक काम करते हैं, बटन का हम बैकग्राउंड कलर चेंज नहीं करते। रेफरेंस वेबसाइट पे बटन में उतना मजा नहीं आ रहा है, बट अपने एंड पे ये कलरफुल बटन है ना, ज्यादा अच्छा लग रहा है। ठीक है, बटन का साइज जरूर हम छोटा कर देते हैं। साइज कहाँ से कंट्रोल करते हैं, देखो ये कॉन्टेंट में यहाँ पे दिया होता है साइज का ऑप्शन, आप स्मॉल कर दो, बस इतना काफी है। ठीक, अब इस बटन को ओवरलैप कैसे करवाएंगे? ओवरलैप करवाने का बड़ा आसान तरीका है। सबसे पहले आप इस कॉलम की सेटिंग में जाओगे, एडवांस में जाओ और हर तरफ की पैडिंग बढ़ा दो। पैडिंग बढ़ाने से क्या होगा, ये कॉलम की जो बॉर्डर है ना, टॉप बॉर्डर है, राइट है, बॉटम बॉर्डर है और लेफ्ट बॉर्डर है, इसके और कंटेंट के बीच में अंदर ये आइकॉन है ना, अगर हम टॉप की पैडिंग बढ़ाएंगे तो आइकॉन और बॉर्डर के बीच में थोड़ा गैप आ जाएगा, राइट की पैडिंग बढ़ाएंगे तो यहाँ पे गैप आएगा, बॉटम की बढ़ाएंगे तो बटन और इसके बीच में गैप आएगा और लेफ्ट में भी इसी तरह से गैप ऐड हो जाएगा। तो सबसे पहले हम चारों तरफ की पैडिंग को इंक्रीज करते हैं। ठीक है, इतना मैंने कर लिया। अब इसके बाद इस आइकन को अनचेक कर दो, सारी वैल्यूज को हम इंडिपेंडेंट बनाते हैं। अब अगली चीज क्या है, ये हमारे पास बटन है। ठीक है, इस बटन की सेटिंग में जाएंगे, हमें इस बटन को नीचे को शिफ्ट करना है ताकि ये थोड़ा सा ओवरलैप दिखाई दे, बॉर्डर के ऊपर आ जाए। देखो है ना, तो कैसे लाते हैं, बटन की सेटिंग में गए एडवांस्ड में, यहाँ पे मार्जिन को आप पहले इस आइकन को अनचेक करो और बॉटम मार्जिन को निगेटिव में सेट करो। जब आप निगेटिव में सेट करते हो ना तो बटन मतलब नीचे की तरफ चला जा रहा है। देखो अपने कॉलम से बाहर हो गया ना बटन ये, ठीक। तो इस तरह से आप बटन को ओवरलैप करवा सकते हो। एक बार इस पेज को अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। ओके, सो अभी आप देखो ये हमने सेक्शन बना लिया। एक चीज और आप यहाँ पे नोटिस करो, ये जो कॉलम है ना बेसिकली इसका देखो कॉर्नर मुड़ा हुआ है, है ना, शार्प नहीं मुड़ा हुआ है। हमारे एंड पे क्या है, एकदम कोना है। अब इसको राउंड कैसे करते हैं, इस राउंड वाली चीज को हम कहते हैं बॉर्डर रेडियस। तो इसकी सेटिंग भी यहीं पे दी होती है। हमें कॉलम के कॉर्नर्स को राउंड करना है तो हमें किसकी सेटिंग में जाना होगा, कॉलम्स की सेटिंग में ही जाना होगा। कॉलम की सेटिंग ओपन करते हैं, स्टाइल में जाएंगे, ये रहा बॉर्डर और यहाँ पे दिया होता है बॉर्डर रेडियस। चारों बॉर्डर रेडियस हम एक साथ अगर इंक्रीज करते हैं तो आप देखो कॉर्नर्स मुड़ गए। जितना ज़्यादा वैल्यू इंक्रीज करोगे उतने ज़्यादा कॉर्नर राउंड होते जाएंगे। अगर हम कम करेंगे तो ये जो राउंडनेस है कम हो जाती है। तो यहाँ पे काम करते हैं, हम इसको सेट कर देते हैं ट्वेंटी पिक्सल पे। मुझे लगता है ट्वेंटी पिक्सल बेटर रहेगा, या और कम करते हैं, पंद्रह पे करके देखते हैं या ट्वेल्व पे। अब अपडेट करते हैं इस पेज को और एक बार अपने होम पेज को रिफ्रेश करते हैं। देखो अब राउंडेड यहाँ पे कॉर्नर्स हो गए। ठीक, हमने एक सेक्शन रेडी कर लिया है। अब बार-बार हमें दोबारा सारे सेक्शंस को क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है। आप एक काम करो, इस राइट वाले कॉलम को डिलीट करो, ठीक है। थर्ड वाले कॉलम को भी डिलीट करो और लास्ट वाले कॉलम को भी डिलीट करो। हमने चारों कॉलम्स को डिलीट कर दिया जो खाली कॉलम थे, चार नहीं तीन कॉलम थे। अब ये फर्स्ट वाला कॉलम हमने परफेक्ट बना लिया है, तो आप क्या करोगे, इस कॉलम को ही डुप्लीकेट कर दो। जब कॉलम डुप्लीकेट करोगे तो उसके अंदर जितना भी कॉन्टेंट होगा वो भी डुप्लीकेट हो जाएगा, ठीक है। इसको मैंने डुप्लीकेट किया, एक बार पेज को अपडेट करके अपने होम पेज को रिफ्रेश करते हैं फिर से, देखो आ गया। बस आपको अंदर का कंटेंट खाली चेंज करना होगा, हेडिंग वेडिंग चेंज करना, आइकन चेंज करना पड़ेगा। बट एक चीज आप यहाँ पे नोटिस करो कि दोनों कॉलम्स ना आपस में चिपक गए। देखो यहाँ पे ना ये जो दोनों कॉलम का बॉक्स शेडो इफेक्ट हमने लगाया था, तो दोनों का बॉक्स शेडो इफेक्ट एक दूसरे पे ओवरलैप हो गया, ये कॉलम सही नहीं लग रहा है। तो हम एक काम कर सकते हैं, दोनों कॉलम्स के बीच में थोड़ा सा गैप डाल देते हैं। गैप का मतलब क्या होगा, मार्जिन होगा। फर्स्ट वाले कॉलम की राइट मार्जिन को थोड़ा सा बढ़ा दें। अगर मैं पहले कॉलम की मार्जिन की बात कर रहा हूं, मार्जिन क्या होता है, कॉलम के बाहर का स्पेस कहलाएगा। तो कॉलम का जो बॉर्डर होगा राइट वाला, इसके बाहर एक्स्ट्रा स्पेस ऐड कर देते हैं तो अपने आप गैप आ जाएगा, है ना। तो चलिए वापस चलते हैं। ये फर्स्ट वाला कॉलम है, इसकी सेटिंग में जाएंगे, एडवांस्ड में पहले इस आइकन को करते हैं अनचेक, राइट की मार्जिन को आप थोड़ा इंक्रीज कर दो, यहाँ पे इसे हम रख देते हैं 20 पिक्सल, ठीक है। इसी तरह से राइट वाले कॉलम की सेटिंग में चलते हैं, एडवांस्ड में जाएंगे, मार्जिन वाले इस आइकन को अनचेक करते हैं और राइट वाले कॉलम की लेफ्ट मार्जिन थोड़ी सी बढ़ा देते हैं। तो लेफ्ट मार्जिन को भी हम कर देंगे 20। तो दोनों कॉलम्स के बीच में देखो गैप आ गया, है ना, गैप आ गया। एक बार पेज को अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं, देखो गैप इस तरह से आ जाता है ये, है ना। और एक काम और करते हैं, अब सेकंड वाले कॉलम को डुप्लीकेट करते हैं, तो फिर से देखो यहाँ पे ऑटोमेटिक गैप आ रहा है, लेकिन ये सेकंड वाला कॉलम है ना, इसके राइट में मार्जिन हमने कोई भी ऐड नहीं की थी, जिसकी वजह से यहाँ पे गैप नहीं है। तो एक काम करो, सेकंड वाले कॉलम की सेटिंग में फिर से चलते हैं, राइट में थोड़ी सी मार्जिन ऐड कर देते हैं, जैसे कि 10 पिक्सल या 15 पिक्सल की। और ये थर्ड वाला कॉलम है, इसकी लेफ्ट में मार्जिन ऐड कर देते हैं 15 पिक्सल करीब, 15-15 मिला के 30 पिक्सल का गैप यहाँ पे आ जाएगा। इसी तरह से इस कॉलम को फिर से डुप्लीकेट करो और यहाँ पर भी लेफ्ट में थोड़ी मार्जिन ऐड करेंगे, 15 है, राइट में फिलहाल कोई भी मार्जिन हमें ऐड करने की जरूरत नहीं है। एक बार पेज को अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को फिर से रिफ्रेश करके देखते हैं। देखो इस तरह से यहाँ पे ये बॉक्सेस दिखाई देते हैं। अब एक दिक्कत यहाँ पे आ रही है, दिक्कत क्या है, फर्स्ट वाले कॉलम में बटन ओवरलैप था, लेकिन अभी ओवरलैपिंग खत्म हो गई है। यहाँ पे देखो ओवरलैप आ रहा है और बाकी थर्ड और फोर्थ कॉलम में बटन अंदर चला गया। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि जब हम मार्जिन, निगेटिव मार्जिन वगैरह सेट करते हैं तो उस केस में होता क्या है, जितनी विड्थ होती है ना किसी भी कॉलम की, उसके हिसाब से वो मार्जिन सेट होती है। हमने यहाँ पे चार कॉलम ले लिए तो ऑब्वियस सी बात है विड्थ तो कम हो गई ना, पहले एक ही कॉलम था, अब उतनी जगह में चार कॉलम आ गए, तो बटन अपने आप ऊपर नीचे शिफ्ट हो गए। तो हम एक काम करते हैं, आपको याद होगा हमने इस ऊपर वाले सेक्शन की विड्थ को बढ़ाया था, सेम चीज हम नीचे वाले सेक्शन के साथ भी करेंगे। देखते हैं पहले ऊपर वाले सेक्शन की सेटिंग में चल के यहाँ पे हमने विड्थ कितनी सेट की थी, 1500 तो कॉपी कर लेते हैं। जो नीचे वाला सेक्शन है इसकी विड्थ को भी सेट कर देते हैं पंद्रह सौ बावन पिक्सल पे, है ना। देखो हमने विड्थ बढ़ा दी, जैसी विड्थ बढ़ाई बटन अपने आप फिक्स हो गए। अब एक बार फिर से इस पेज को अपडेट करके और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं। देखो स्पेस जब ज्यादा मिलता है ना तो अपने आप यहाँ बटन फिक्स हो गए, ठीक। तो इस तरह से भाई देखो आप क्या करोगे, इस टाइप के सेक्शंस को क्रिएट करोगे। अच्छा, अब ये जो ऊपर हेडिंग लिखी हुई थी ये बॉक्स शेडो इफेक्ट की वजह से हाइड हो रही है, तो आप क्या करोगे, यहाँ पर ये नीचे इनर सेक्शन लिया है ना हमने, इनर सेक्शन है, इसको पहले आप सेटिंग ओपन करो और इसके टॉप में थोड़ी सी मार्जिन ऐड कर दो, ऊपर थोड़ी मार्जिन ऐड करो तो अपने नीचे शिफ्ट हो जाएगा। ये नीचे शिफ्ट हो गया तो जो box shadow effect in columns का था वो इसके ऊपर अब नहीं चढ़ रहा है। एक चीज और, हमने बाहर वाले सेक्शन की विड्थ तो सेट कर दी है, बाहर वाला सेक्शन ये था, इसकी विड्थ सेट कर दी, बट अंदर वाला जो सेक्शन है ना, इनर सेक्शन है, देखो लेआउट में चलते हैं, ये अभी बॉक्स्ड है, इसकी विड्थ को भी हमें इंक्रीज कर देना चाहिए अपने हिसाब से। देख लेते हैं कितना बेटर सेट होता है, है ना। तो I think इतना सही लग रहा है ये। अब एक बार पेज को अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करके फिर से देख लेते हैं। ओके, अब कुछ ज़्यादा बेटर लग रहा है। बाकी आइकन वगैरह आप एक एक करके अपने हिसाब से चेंज कर लेना। जैसे मान लो इसका आइकन मुझे चेंज करना है तो आइकन लाइब्रेरी में गए, ये सूटकेस चलो ले लेते हैं, तो सूटकेस यहाँ पे आ जाएगा, कलर वगैरह अपने हिसाब से चेंज कर लेना, ठीक है। अब एक चीज़ यहाँ पे हम देखते हैं कि भाई ये जो चार कॉलम वाले बॉक्सेस बने थे इसके नीचे एक और चार कॉलम की रो आ रही है, तो ये कैसे क्रिएट करेंगे? बड़ा सिंपल है। जो इनर सेक्शन के अंदर हमने कंटेंट रखा है ना, इस इनर सेक्शन को पूरा का पूरा डुप्लीकेट कर दो। देखो डुप्लीकेट हो गया। बाकी इस इनर सेक्शन में टॉप में थोड़ी सी मार्जिन ऐड कर दोगे आप, थोड़ा गैप भी आ जाएगा, है ना। तो बड़ा सिंपल एलिमेंटर में काम करना। बाकी हर एक कॉलम के अंदर जो भी कंटेंट वगैरह है उसे आप चेंज करते चलना। फिर से अपने होम पेज को रिफ्रेश करके एक बार देख लेते हैं। ये देखो कितनी जल्दी हमने फटाफट बना लिया और अभी तक एक लाइन ऑफ कोड भी यूज़ नहीं किया है। तो भाई इसी बात है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं। अब इसके बाद ये क्या बना है, एक हेडिंग है, थोड़ा सा टेक्स्ट है, फिर एक बटन है, ठीक। इसको बनाना बड़ा आसान है। सबसे पहले चीज़ एक सेक्शन ले लेते हैं। सेक्शन के टॉप में हम पहले कुछ मार्जिन ऐड करेंगे ताकि ऊपर के जो बॉक्स शेडो इफेक्ट है वो उसके ऊपर ओवरलैप ना करे। तो यहाँ पे तकरीबन हम ले लेंगे 70 पिक्सल की टॉप मार्जिन, ठीक। इसके अंदर पहले मुझे एक हेडिंग लिखनी है, तो हेडिंग को मैं यहाँ से पहले कॉपी करूँगा, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाली हेडिंग डुप्लीकेट कर लेते हैं, इस हेडिंग को उठा के नीचे लाते हैं। अगर ये नीचे स्क्रॉल नहीं होता है ना, आप क्या करो, पहले इसको यहाँ पे छोड़ दो, फिर पेज को मैनुअली स्क्रॉल करो, फिर इसको उठाओ यहाँ कहीं छोड़ दो, ठीक है, फिर स्क्रॉल करो और फिर फाइनली उसके पर्टिकुलर सेक्शन में लाकर ड्रॉप कर दो। अब इस हेडिंग को हम यहाँ पे चेंज कर लेते हैं और अलाइनमेंट कर देंगे सेंटर। इसके बाद अगला टेक्स्ट भी कुछ लिखा हुआ है तो सीधा सीधा लॉरेम इप्सम को यहीं से डुप्लीकेट करते हैं, है ना। Lorem ipsum basically dummy text होता है। आप इसको यहाँ पहले पेस्ट करोगे, इसके बाद उठा करके हम इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर पेस्ट करते हैं और इसका अलाइनमेंट कर देते हैं हम सेंटर, ठीक है। टेक्स्ट अगर आपको थोड़ा और ज़्यादा लिखना है तो कुछ मत करो, यहीं से आप चाहो तो एक्स्ट्रा टेक्स्ट ऐड कर सकते हो या फिर इसी टेक्स्ट को हम कॉपी पेस्ट कर देते हैं, है ना। और यहाँ पे लाइन ब्रेक हो गई है तो सेम लाइन में ऐड कर देते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा टेक्स्ट आ गया। हमें बटन भी क्रिएट करना है, इस बटन को डुप्लीकेट करते हैं और इस बटन को भी सेम उठा के नीचे ले आते हैं और बटन का टेक्स्ट वगैरह बस चेंज कर देंगे। तो टेक्स्ट क्या है यहाँ पे, ट्रेनिंग्स एंड वर्कशॉप्स, है ना। बटन को पहले सेंटर अलाइन करो और यहाँ पे लिखते हैं T R A I N I N G S trainings and workshops. और आइकॉन भी हमें चेंज करना होगा तो यहाँ पे ले लेते हैं A N G L E angle. तो ये आइकॉन आ गया, इंसर्ट कर दिया और बटन का अलाइनमेंट कर दो centre. It's really super super easy, ठीक। अपडेट कर दिया। एक बार फिर से अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करेंगे। आप कुछ भी काम करो फ्रंट पेज को ज़रूर रिफ्रेश करो, पेज को अपडेट ज़रूर किया करो। देखो अभी तक हमने इतना पेज बना लिया है ना, आप इसी तरह से किसी भी टाइप का पेज डिज़ाइन कर सकते हो। एलिमेंटर में बहुत सारी पॉसिबिलिटी है। अगला काम क्या करना है भाई, यहाँ पे एक YouTube का मुझे वीडियो लगाना है, है ना, एक YouTube वीडियो दिखाना है और बैकग्राउंड कलर पर्पल टाइप का है। इसके बाद नीचे यहाँ पे एक you know image आ गई है, तो इस इमेज को पहले सेव करके रख लेते हैं कहीं पर, क्योंकि इमेज को बेसिकली हमें डाउनलोड तो करना ही पड़ेगा, है ना। चलो इस टाइप का सेक्शन बनाने के लिए पहले ले लेंगे हम एक सेक्शन। ये मैंने सेक्शन ले लिया है। इस सेक्शन के टॉप में हम थोड़ी सी मार्जिन ऐड कर देते हैं, अप टू 50 पिक्सल या 60 पिक्सल तक की मार्जिन ऐड करेंगे यहाँ पे, ठीक है। इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो कैसा रहेगा, पर्पल कलर रहेगा। इंस्पेक्ट करके ये आई ड्रॉपर उठाएंगे और यहाँ से कलर कोड मैंने कॉपी कर लिया और नीचे वाले सेक्शन में हम इसकी सेटिंग में जाके स्टाइल में ये बैकग्राउंड है, क्लासिक में जाकर के कलर बॉक्स में आप पेस्ट कर दोगे बैकग्राउंड कलर, ठीक है। इतना कर लिया। अब इसके अंदर मुझे एक यूट्यूब का वीडियो दिखाना है, तो वीडियो कैसे दिखाते हैं, यहाँ पे दिया है वीडियो विजेट, उठाइए और पुट कर दीजिए, दैट्स इट. अब यहाँ पे जैसे ही आप यूट्यूब का वीडियो बेसिकली जो विजेट है पुट करते हो तो एक डिफ़ॉल्ट यहाँ पे यूआरएल पहले से दिया हुआ है, ये यहाँ पे वीडियो डिस्प्ले करने लगता है। अब मैं अपने यूट्यूब चैनल से ही एक वीडियो निकाल लेता हूँ, तो मैं चलता हूँ अपने चैनल पे और यहाँ पे चैनल पे जाएंगे, कोई भी एक वीडियो निकाल लेते हैं। जैसे रिसेंटली मैंने फ्रीलांसिंग वाला एक वीडियो बनाया था, तो इसका सिंपली मैं यहाँ से यूआरएल निकाल लूँगा शेयर करके और ये कॉपी कर लेते हैं इसके यूआरएल को और यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे तो मेरा ही वीडियो आ जाएगा, ठीक है। अब इस वीडियो को हमें ऊपर शिफ्ट करना है, मतलब इस बॉर्डर के ऊपर, इस सेक्शन के बॉर्डर के ऊपर। तो हम क्या करेंगे, इस वीडियो विजेट की सेटिंग में जाते हैं एडवांस्ड में, यहाँ पे जो टॉप मार्जिन है ना इसको निगेटिव में सेट करेंगे। जब आप निगेटिव सेट करते हो अपने ऊपर शिफ्ट हो जाएगा, है ना। बटन के काफ़ी क्लोज आ गया है, तो एक काम करो, ये जो सेक्शन है ना इसके टॉप में थोड़ी मार्जिन और ऐड कर दो, तो अपने आप सेक्शन नीचे शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। सही लग रहा है ये।
थोड़ा सा वीडियो को और ऊपर शिफ्ट कर देते हैं, थोड़ा और निगेटिव में सेट करो। ओवरलैपिंग हो गई, बड़ा आसान है, है ना, बहुत बहुत ईजी है इस पर काम करना। अब एक काम करते हैं, इसके अंदर ले लेते हैं एक इनर सेक्शन वीडियो के जस्ट नीचे। इनर सेक्शन में क्या करना है मुझे, ये देखो आप यहाँ पे एक इमेज है मोबाइल फ़ोन की। तो इमेज दिखाने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे इमेज विजेट। एक बार इसको हम यहाँ पुट करते हैं, फिर जाएंगे चूज़ इमेज पे, अपलोड फाइल्स में, और ये रही वो इमेज। मैंने सीधा इसको मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड किया और सेलेक्ट कर लिया, इमेज यहाँ पे आ गई। बेहद सिंपल है ये, है ना। Then after यहाँ पे एक हेडिंग लिखी हुई है, तो भाई हेडिंग को तो कॉपी पेस्ट करना आप समझ ही गए होगे, बहुत आसान है। सीधा यहाँ से हेडिंग को कॉपी करो पहले तो, सॉरी कॉपी नहीं, डुप्लीकेट कर लेते हैं। चलो अच्छा, एक कॉपी करके एक नई चीज़ दिखाता हूँ मैं आपको। जैसे मान लो आपने हेडिंग को यहाँ से कॉपी कर लिया, ठीक है, तो आप सेम हेडिंग को इस कॉलम में राइट क्लिक करके पेस्ट भी कर सकते हो। वैसे ये भी एक तरीका है एलिमेंटर में चीज़ों को डुप्लीकेट करने का, और बढ़िया काम करता है ये, है ना। मैंने आपको करके दिखा दिया है। अब यहाँ से आप इस हेडिंग को उठा करके और सीधा रिप्लेस कर दो, बस अलाइनमेंट कर दो सेंटर। कलर मुझे यहाँ पे चाहिए तो इसका कलर कोड निकालना तो आपको आता ही है। इंस्पेक्ट पे जाएंगे और यहाँ से इसका कलर कोड निकालते हैं। फॉन्ट का कलर कोड निकाल लिया हमने, और यहाँ स्टाइल में जा करके टेक्स्ट कलर में हम कलर कोड को पेस्ट कर देंगे। That's really simple. Font size बड़ा करना हो तो आप यहाँ से इसे इंक्रीज कर सकते हो ऐसे, ठीक है। अब हर एक लाइन के बीच में गैप ज़्यादा है, अगर आपको गैप कम करना है तो ये कहलाता है लाइन हाइट, तो यहाँ से आप लाइन हाइट कंट्रोल कर सकते हो। ओके, इसके बाद पेज को अपडेट कर देते हैं और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करेंगे। तो ये देखो हमने बढ़िया से सेक्शन क्रिएट कर लिया है। इसके बाद रेफरेंस वेबसाइट पे यहाँ पे लॉरेम इप्सम का टेक्स्ट है, तो पहले टेक्स्ट को यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और इसके बाद चलेंगे एलिमेंटर पे। यहाँ पे लॉरेम इप्सम ये रहा, डुप्लीकेट करके इसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देते हैं। ओके, नाउ टेक्स्ट ऑलरेडी है यहाँ पे, बस टेक्स्ट का कलर हमें वाइट करना है। तो स्टाइल में चलेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट कलर को सेट कर देते हैं वाइट और अलाइनमेंट कर देंगे लेफ्ट, ठीक है। इतना हमने कर लिया। इसके बाद I think एक बटन भी है गेट स्टार्टेड का, तो ये सेम बटन हमने ऊपर भी बनाया हुआ है गेट स्टार्टेड का। राइट क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं सीधा इस बटन को और यहाँ पे आकर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देते हैं। That's it. Colour हम यही रख देंगे, हालांकि वहाँ पे ऑरेंज टाइप का कलर है बट हमने यहाँ पे ये वाला कलर ले लिया है। आप चाहो तो इसका साइज थोड़ा बड़ा जरूर कर सकते हो, लार्ज, और अलाइनमेंट कर सकते हो लेफ्ट। अब एक चीज नोटिस करो यहाँ पे, ये इमेज काफी बड़ी लग रही है, है ना, और ये जो टेक्स्ट है ये थोड़ा सा राइट में शिफ्टेड है। तो अब हम काम करेंगे, यहाँ पे जो हमने इनर सेक्शन लिया ना ये वाला, इसकी जो विड्थ है ना उसको इंक्रीज करते हैं। तो यहाँ से विड्थ आप बढ़ा सकते हो इस तरह से। यहाँ पे बॉक्स है ना, इसे फुल विड्थ कर दो। जब आप फुल विड्थ करते हो तो पूरे विड्थ हो जाती है, प्लस ऊपर जो सेक्शन हमने ले रखा है ना इसको भी आपको फुल विड्थ करना पड़ेगा। जब आप फुल विड्थ करते हो तो वीडियो पूरी फुल विड्थ में आ जाती है। अब यहाँ पे एक चीज आपको समझनी पड़ेगी, हमने ये जो वीडियो है ये आउटर सेक्शन में पुट कर दिया था। आउटर सेक्शन की विड्थ हमने फुल विड्थ कर दी है तो उसके अंदर जो कॉन्टेंट रहेगा वो भी फुल विड्थ हो जाएगा। तो हम एक काम करते हैं, यहाँ पर एक इनर सेक्शन ले लेते हैं, ये एक इनर सेक्शन लेते हैं इस वीडियो के नीचे साइड कहीं पे, ये इनर सेक्शन आ गया। इसका सेकंड कॉलम डिलीट कर देते हैं और ये जो वीडियो है ना इसको उठा करके हम इनर सेक्शन में ड्रॉप करते हैं, इनर सेक्शन के अंदर।
अभी I think ये गलत इनर सेक्शन में चली गई, हमें यहाँ पे पुट करना चाहिए, ठीक है। इनर सेक्शन के अंदर जब आप रखते हो ना, तो अब इस वीडियो की विद इनर सेक्शन की विद रहेगी, मतलब जितना इनर सेक्शन की विद है उतनी ही इस वीडियो की रहेगी। ये आउटर सेक्शन में वीडियो नहीं है, तो इनर सेक्शन बॉक्स टाइप का है, इसलिए वीडियो भी छोटी हो गई क्योंकि हमने इनर सेक्शन में पुट करा है, इसको आउटर सेक्शन में अब डायरेक्टली पुट नहीं किया है। नीचे वाला जो कॉन्टेंट है इसमें हमने बेसिकली क्या किया है, इनर सेक्शन तो है लेकिन ये फुल विद है, आप इसको बॉक्स करके अब इसकी विद मैनुअली बढ़ा सकते हो वैसे, ठीक है। तो इमेज देखो बड़ी लगने लगी है और यहाँ पे राइट हैंड साइड पे कंटेंट भी काफी हद तक बड़े, अ, विद वाला हो गया। अब राइट कॉलम की विद को आप थोड़ा कम कर दो, है ना, बहुत ज़्यादा थी इसे कम कर देते हैं। और ये फॉन्ट साइज है ना, इसे थोड़ा छोटा करते हैं, काफ़ी बड़ा फॉन्ट है ये, इसको कर देते हैं 50 पिक्सल, इतना सही रहेगा। प्लस इस कॉलम की सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे वर्टिकल अलाइन कर देंगे मिडिल, ताकि बीच में ये अलाइन हो जाए। अब ये काफ़ी हद तक बढ़िया लग रहा है। एक काम और करना है, यहाँ पे देखो शेप्ड डिवाइडर यूज़ किया गया है, है ना, तो हम भी कोई बढ़िया सा शेप्ड डिवाइडर यूज़ करते हैं आउटर सेक्शन में। आउटर सेक्शन की सेटिंग में जाएंगे, स्टाइल पे, और यहाँ पे दिया होता है शेप्ड डिवाइडर। अब ये सेक्शन के बॉटम में है, तो यहाँ पे हमें बॉटम की सेटिंग में जाना है। जो भी शेप्ड डिवाइडर आपको पसंद आए वो आप लगा सकते हो। माउंटेन्स है, कर्व है, है ना, काफ़ी तरह डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपको यहाँ पे शेप डिवाइडर मिलते हैं। मुझे तो माउंटेन्स या वेव्स ज़्यादा पसंद आता है, वेव अच्छा लगता है, आप माउंटेन्स ले सकते हो, ठीक है। ये माउंटेन्स हो गया। अब एक चीज़ और, यहाँ पे शेप्ड डिवाइडर तो ऊपर निकल गया, इमेज नीचे आ गई है, यानी बेसिकली किया क्या गया है, इमेज पे या तो बॉटम में निगेटिव मार्जिन सेट की गई है या जो सेक्शन है उसमें बॉटम में निगेटिव मार्जिन को सेट किया गया है। तो इस इमेज को ओवरलैप कैसे करवाएंगे, बेहद सिंपल तरीका है। इनर सेक्शन में जाएंगे जिसके अंदर हमने इमेज रखी हुई है, इसके बाद एडवांस्ड में जाते हैं और बॉटम की जो मार्जिन है उसको निगेटिव सेट कर दो। जब आप बॉटम की मार्जिन निगेटिव सेट करोगे तो ये इमेज अपने आप ओवरलैप कर जाती है, है ना, काफ़ी बढ़िया लग रहा है। अच्छा, इस इनर सेक्शन की विड्थ थोड़ी कम कर देते हैं, कुछ ज़्यादा ही विड्थ है, इमेज बहुत बड़ी हो गई है, जिसकी वजह से ना इमेज थोड़ी ब्लर टाइप की हो रही है। तो I think इतनी इमेज सही रहेगी। अब एक बार पेज को अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करते हैं। ये छोटी-छोटी सेटिंग्स जो होती है ना, आपको बार-बार करनी होती हैं ताकि आपके वेब पेज जो है वो परफेक्ट बन सके। तो देखो हमने काफ़ी हद तक बढ़िया सेक्शन यहाँ पे रेडी किया है, वीडियो भी लगा लिया और इमेज भी आ गई और यहाँ पे ओवरलैप भी करवा दिया इसको, है ना, बड़ा ईजी है ये काम। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, लेफ्ट हैंड साइड पर थोड़ा सा टेक्स्ट लिखा है, एक बटन है, राइट हैंड साइड पे बड़ी सी इमेज लगी है। तो पहले तो इस इमेज को मैं सेव कर लेता हूँ, ठीक। मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, आप डायरेक्टली ऐसे इमेजेस को डाउनलोड करोगे तो कॉपीराइट का इशू आ सकता है, इसलिए या तो आप फ्रीपिक डॉट कॉम यूज़ करो या फिर कैनवा डॉट कॉम पे जाके अपनी खुद की इमेजेस डिज़ाइन करना। ऑलराइट, तो अब यहाँ पे इस तरह का सेक्शन क्रिएट करना है जिसमें राइट हैंड साइड पे इमेज रहेगी, लेफ्ट हैंड साइड पे रिसेंट वर्क वगैरह सब कुछ लिखा रहेगा। चलिए इसे भी क्रिएट करते हैं। पहले हम ले लेंगे एक सेक्शन। अब यहाँ पर ये वन कॉलम वाला सेक्शन हम नहीं लेंगे, हम लेंगे टू कॉलम्स वाला section. Let's click on it. Okay, now यहाँ पर अभी आप देखो ये ओवरलैप कर गया ऊपर वाले सेक्शन पे, क्योंकि हमने ऊपर वाले सेक्शन की बॉटम मार्जिन निगेटिव में सेट की हुई है। तो एक काम करते हैं, नीचे वाले सेक्शन की सेटिंग में चलते हैं एडवांस्ड पे, और यहाँ पर टॉप मार्जिन सेट कर देते हैं हंड्रेड पिक्सल की या 150 पिक्सल सेट कर देते हैं, ठीक है। तो ये प्रॉपर तरीके से ऐसे दिखाई देगा। राइट हैंड साइड पे हमें एक बड़ी सी इमेज लगानी है, तो इमेज लगाने के लिए कौन सा विजेट यूज करते हैं, इमेज विजेट। इसे ड्रॉप कर दिया। अब हम चलते हैं चूज इमेज में, और आई थिंक मैंने ऑलरेडी उस इमेज को भी डाउनलोड कर रखा है। ये रही वो इमेज, सीधा हमने मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड किया, सेलेक्ट करते हैं और इमेज यहाँ पर आ गई, है ना। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे काफ़ी सारा टेक्स्ट लिखा है, जैसे कि रीसेंट वर्क, ये एक हेडिंग लिखी हुई है, है ना। तो चलो रीसेंट वर्क कैसे लिखना है हमें, ऊपर से हमने इस हेडिंग को, कहाँ गई हेडिंग, ये वाली हेडिंग, इसे करते हैं पहले कॉपी, ओके, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। देन आफ्टर यहाँ से हम लॉरेम इप्सम का टेक्स्ट भी ले लेते हैं, इसे कर लिया copy and then we can paste it over here, ठीक है। आई थिंक बटन भी हमें लेना है, तो बटन चलो हम यही वाला ले लेते हैं, कॉपी करते हैं और इसको भी पेस्ट कर देंगे। सो बेसिकली ये तरीका है जिससे आप फटाफट वेबसाइट बना सकते हो। अब रिसेंट वर्क हमने यहाँ से उठाया और हेडिंग को चेंज कर दिया लाइक दिस, अलाइनमेंट कर दिया लेफ्ट। देन आफ्टर दूसरा टेक्स्ट यहाँ पे क्या है, एलिगेंट थीम्स, ये भी कहीं ना कहीं एक हेडिंग ही है। आई थिंक मैंने लॉरेम इप्सम गलत उठा लिया है, इसे डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हेडिंग के लिए इस हेडिंग को पहले हम डुप्लीकेट करते हैं, सेकंड वाली हेडिंग को चेंज करेंगे, एलिगेंट थीम्स लिखा हुआ है। अब चलते हैं स्टाइल में, सबसे पहले इसका कलर चेंज करते हैं ना, इसका कलर थोड़ा नहीं लाइट टाइप का है, लाइट ग्रे टाइप का है, तो ये ले लिया। टाइपोग्राफी में चल के सबसे पहले चीज़ ट्रांसफॉर्म करना है सबको अपर केस में, और यहाँ पे जो फॉन्ट का वेट है ना 300 कर देते हैं, देखो एकदम लाइट हो गया, जैसा यहाँ पे लाइट टाइप का दिया हुआ है ना, एकदम लाइट है, वैसा यहाँ पे भी हो गया। अच्छा एक चीज़ और करनी है, हर एक लेटर के बीच में हमें एक्स्ट्रा गैप ऐड करना है, तो लेटर स्पेसिंग भी करनी है, तो लेटर स्पेसिंग हम इस तरह से कर सकते हैं और फॉन्ट साइज छोटा कर देते हैं। अब ये काफ़ी हद तक सही लग रहा है। अगली चीज़ यहाँ पे क्या दी है, ब्रांड आइडेंटिटी और जो कुछ भी सर्विसेज हैं, ये देखो बुलेट पॉइंट की हेल्प से लिखी गई है। अब इसको क्रिएट करने के लिए एक नया विजेट हम यूज करने वाले हैं। विजेट यानी एलिमेंट होता है। तो पहले तो डॉट्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम सर्च करेंगे L I S T list, तो ये आ गई आइकॉन लिस्ट, ठीक है। आइकॉन लिस्ट कुछ इस तरह की दिखाई देती है। आइकन के साथ में आप थोड़ा बहुत टेक्स्ट लिख सकते हो। लेफ्ट हैंड साइड पे ये इस तरह से दिखाई देता है। यहाँ पे तीन लिस्ट आइटम है, list item one, list item two, list item three. अगर किसी भी एक पे क्लिक करते हैं तो वो एक्सपैंड हो जाता है। अब यहाँ पे आप उसका टेक्स्ट चेंज कर सकते हो, आइकन चेंज कर सकते हो। अगर आप उसे क्लिकेबल बनाना चाहते हो तो यहाँ पे लिंक भी डाल सकते हो, जैसे गूगल डॉट कॉम वगैरह हम टाइप कर सकते हैं। तो फिलहाल एक काम करते हैं, जो दो अदर यहाँ पे लिस्ट आइटम्स हैं इसको हटाएंगे, पहले वाले को एक्सपेंड करते हैं। तो सबसे पहले में क्या लिखा हुआ है, ब्रांड आइडेंटिटी, इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया और यहाँ पर हम इसे पेस्ट कर देते हैं। आइकॉन भी चेंज करना है तो यहाँ पे आई थिंक डॉट टाइप का लेना पड़ेगा मुझे। डॉट तो खैर कुछ नहीं है, फुल स्टॉप है क्या, फुल स्टॉप भी नहीं है। चलो एंगल ले लेते हैं, ठीक है, ये डबल वाला एंगल लेते हैं, इंसर्ट कर देते हैं, तो ये एंगल कुछ इस तरह का दिखाई देगा। अब इसके बाद हमें क्या करना है भाई, हमें दूसरा आइटम क्रिएट करना है जिसमें लिखा होगा वेब डिज़ाइन एंड डेवलपमेंट।
तो भाई इसके लिए क्या कर सकते हैं, इसको सिंपली यहाँ से आप डुप्लीकेट करोगे, एक्सपेंड करो और बस टेक्स्ट को चेंज कर दो, फिर इसे डुप्लीकेट करो। थर्ड पॉइंट क्या है, एसईओ एंड एनालिटिक्स, तो ये हमने लिया एसईओ एनालिटिक्स, इसमें पेस्ट कर दिया, देन कोलैप्स, फिर से डुप्लीकेट किया। और लास्ट फोर्थ पॉइंट है सोशल मीडिया जनरेशन। अब सोशल मीडिया जनरेशन तो मैं फर्स्ट टाइम सुन रहा हूँ, सोशल मीडिया इंटीग्रेशन सुना है, सोशल मीडिया मार्केटिंग सुना है, बट ठीक है। तो चार पॉइंट हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिए। अब आइकॉन का कलर हमें चेंज करना है, तो कलर कहाँ से चेंज होता है, स्टाइल टैब से चेंज होता है। हम जाएंगे स्टाइल टैब पे, यहाँ पे लिस्ट की सेटिंग है, ये आइकॉन की सेटिंग दी है। आप इस सेक्शन को एक्सपेंड करोगे, ये रहा कलर। तो यहाँ से आइकॉन का कलर आप चाहो तो कुछ भी कर सकते हो। यहाँ पे काम करते हैं, थोड़ा ऑरेंज टाइप का ले लेते हैं कलर, है ना। और आइकन का साइज हम यहाँ से इंक्रीज भी कर सकते हैं इस तरह से। देखो आइकन बड़े हो गए। अब लिस्ट में चलते हैं, यहाँ पे देखो brand identity, website design and development, चारों लाइन के बीच में अगर आपको गैप बढ़ाना है या कम करना है तो आपको उसकी सेटिंग मिलती है लिस्ट में। ये है स्पेस बिटवीन, यहाँ से आप इंक्रीज करते जाओगे स्पेस बढ़ता जाएगा, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से स्पेस भी सेट कर सकते हो। सिक्स पिक्सल मेरे हिसाब से ठीक है। टेक्स्ट में जाकर के हम चाहें तो इस टेक्स्ट का कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, फॉन्ट साइज वगैरह यहाँ से बढ़ा सकते हैं। तो फिलहाल टेक्स्ट में कोई भी छेड़ा छेड़ी नहीं करूंगा। इतना करने के बाद इस पेज को अपडेट करते हैं, एक बार अपने होम पेज को फिर से रिफ्रेश करेंगे। ओके, सो यहाँ पर आप देखो ये सेक्शन कुछ इस तरह का दिखाई देता है, लेकिन अभी भी मज़ा नहीं आया। रीज़न ये है कि रेफरेंस वेबसाइट पे ये इमेज पूरी फुल विद है, बहुत बड़ी सी है, बट हमारे एंड पे कैसी है, छोटी सी है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके सेक्शन की सेटिंग में जाएंगे, लेआउट में जाकर के यहाँ इसे कर देंगे फुल विद। जैसे ही आप फुल विद करते हो इमेज तो बड़ी हो गई, बट टेक्स्ट भी लेफ्ट हैंड साइड पे शिफ्ट हो गया, ये भी चिपक गया। देखो पेज को अपडेट करके दिखाता हूँ। ये छोटी छोटी चीज़ें जो है ना, ये आपको परफेक्ट बनाएंगे, तो ध्यान देना मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे। इमेज तो देखो बड़ी हो गई, लेकिन ये जो कंटेंट है ना लेफ्ट वाला, ये भी लेफ्ट बॉर्डर पे चिपक गया। मैं चाहता हूँ ये यहाँ पे आ जाए कहीं पर, है ना। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इस सारे कंटेंट के लेफ्ट में हमें एक्स्ट्रा स्पेस ऐड करना पड़ेगा। तो ये जो सेक्शन है हमारा, ये जो सेक्शन है, इसमें एडवांस्ड में जाएंगे, यहाँ पे क्या करेंगे हम लेफ्ट वाली पैडिंग बढ़ा देंगे। जब लेफ्ट में पैडिंग बढ़ाओगे तो ये सेक्शन का बॉर्डर है और ये कंटेंट है। आप जैसे जैसे बढ़ाते जाओगे कंटेंट अपने आप राइट में शिफ्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे स्पेस ऐड होता जा रहा है, है ना। ये स्पेस ऐड हो गया। अब दूसरी चीज़ क्या है, यहाँ पे जो सेकंड वाला कॉलम है देखो ये भी श्रिंक हो रहा है, छोटा हो रहा है, क्योंकि इस पूरे सेक्शन के लेफ्ट में पैडिंग ऐड हो गई है। तो हम क्या करते हैं, इस फर्स्ट वाले कॉलम की विड्थ को कम कर देते हैं, तो सेकंड वाले कॉलम की विड्थ अपने आप बढ़ जाएगी। तो यहाँ पे रखेंगे माउस और इसको इस तरह से हम खींच देंगे, ठीक है। और आप चाहो तो इस कंटेंट को वर्टिकली मिडिल अलाइन भी कर सकते हो इस तरह से, तो ये और बढ़िया लगेगा। अब अपडेट करके अपने फ्रंट पेज को एक बार फिर से रिफ्रेश करते हैं।
तो ये देखो अब लग रहा है ना बढ़िया। तो मतलब ये छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, पैडिंग, मार्जिन, दुनिया भर की चीज़ें, ये आपको पता होनी चाहिए। सेक्शन को फुल विद वगैरह कैसे करना है, बॉक्स कंटेंट टाइप क्या होता है, सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए। इतना हमने कर लिया है। अच्छा, ये जो बटन का टेक्स्ट वगैरह है ये तो आप चेंज कर ही लोगे, है ना। मैं गेट स्टार्टेड ही छोड़ देता हूँ। अगले सेक्शन पे चलते हैं। अच्छा, एक चीज़ और है यहाँ पे, क्या है देखो, इस सेक्शन के बैकग्राउंड में यहाँ पर कुछ you know background colour वगैरह लगा हुआ है। इसका कलर कोड पहले निकालते हैं, बैकग्राउंड कलर भी थोड़ा सेट करना पड़ेगा ना। कोशिश करते हैं ज़्यादा से परफेक्ट बना सकें इसे। तो कलर कोड मैंने कॉपी कर लिया है। अब इस सेक्शन के बैकग्राउंड में कलर सेट कर देते हैं। तो सेक्शन की सेटिंग में जाएंगे, स्टाइल पे, बैकग्राउंड टाइप क्लासिक में जा करके यहाँ पे कलर कोड लगा दिया हमने। ये कलर कोड लग गया भाई, है ना। अब एक काम और करते हैं, ऊपर से इसको थोड़ा मैच करवाने की कोशिश करते हैं। ये भी नई चीज़ है जो मैं आपके सामने करने जा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल में क्या हुआ है, ये कलर ऊपर देखो मिक्स हो गया वाइट में, है ना। यहाँ पे वाइट में मिक्स हो गया, हमारे एंड पे अलग सा दिख रहा है। तो देखते हैं शायद ये किस तरह से हो सकता है। स्टाइल में चल के शेप डिवाइडर पे चलते हैं और टॉप में एक काम करते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं कर्व। देखें कर्व कैसा दिखेगा। नहीं, कर्व में मज़ा नहीं आया। ओके, शेप डिवाइडर को फिलहाल छोड़ेंगे, अभी चलते हैं बॉर्डर में। ठीक है, बॉर्डर में सबसे टॉप पे ले लेंगे सॉलिड। सॉलिड के बाद यहाँ पे टॉप की विड्थ सेट करते हैं वन पिक्सल। इसका कलर भी सेम रखेंगे, जो बैकग्राउंड कलर हमने लिया हुआ है वो कलर मैंने सेट कर दिया ताकि अलग से लाइन ना दिखाई दे। और यहाँ पे बॉक्स शेडो इफेक्ट ले सकते हैं। ठीक है, ये बॉक्स शेडो इफेक्ट हो गया। और बॉक्स शेडो को वर्टिकल में हम कुछ इस तरह से बढ़ा करके और यहाँ पे स्प्रेड को भी बढ़ा देते हैं और ब्लर को भी बढ़ा देते हैं। और इसका कलर हम सेट करते हैं वाइट, शायद मिक्स हो जाए, देखते हैं। हाँ, काफ़ी हद तक देखो मिक्स हो रहा है ये, है ना। थोड़ा ग्रेश ग्रेश टाइप का बस नहीं होना चाहिए, बाकी ये मिक्स तो हो रहा है। चलो अभी इतना करके देखते हैं। इतना मैंने किया तो नीचे तो यहाँ पे बॉक्स शेडो इफेक्ट आ रहा है, बट ऊपर ज़्यादा आ गया। थोड़ा मिक्स करने की मैंने कोशिश की है। आ, एक काम और करते हैं, दोबारा फिर से कलर कोड पेस्ट करके देख लेते हैं। चलो ठीक है, इतना इसको छोड़ के एक बार अपडेट करते हैं पेज को और फिर से अपने होम पेज को रिफ्रेश करते हैं। ओके, सो इस तरह का देखो कुछ दिखाई देता है। इस सेक्शन ऊपर हालांकि लाइन आ गई, इसमें मज़ा नहीं आ रहा है, तो एक काम करते हैं बॉर्डर को चलो हटा ही देते हैं ना, बॉर्डर में मज़ा नहीं आया। अभी अपडेट करते हैं और फिर से अपने होम पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं। ठीक है, अभी काफ़ी हद तक ये ठीक लग रहा है। कलर की मैचिंग आप और कर लेना। नीचे करना क्या होगा हमें, नीचे शेप्ड डिवाइडर लगाना है, तो सेक्शन की सेटिंग में जाएंगे शेप्ड डिवाइडर में, और यहाँ पे बॉटम में जा करके आप कोई सा भी शेप डिवाइडर लगा दो, कर्व वाला लगा दो, आप टिल्ट वाला लगा सकते हो। टिल्ट कहाँ गया, ये रहा टिल्ट, इस तरह दिखाई देता है। या फिर आप क्लाउड्स लगा सकते हो, जिगजैग लगा सकते हो, बहुत सारे यहाँ पे आपको you know options मिल जाते हैं। क्लाउड चलो एक नया है, वो मैंने आपको दिखा दिया। अब अपडेट कर देते हैं पेज को। अगला काम क्या करना है, अगला हमें यहाँ पे सक्सेस स्टोरीज बनानी है। अब ये सेक्शन कहीं ना कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा है जैसा हमने यहाँ पे ये वाला बनाया हुआ था, ऊपर एक हेडिंग थी और यहाँ पे कॉलम्स हैं। यहाँ बस चार कॉलम है, हमारे केस में तीन कॉलम है यहाँ पे, है ना, इस वाले में तीन कॉलम दिए हैं। तो क्यों ना हम इस पूरे के पूरे सेक्शन को ही कॉपी कर लें। ये पूरा सेक्शन है ना, इसे राइट क्लिक करके कॉपी कर लेते हैं पहले तो, फिर यहाँ पे ला करके नीचे इसे हम पेस्ट कर देते हैं।
तो पूरा का पूरा सेक्शन ही उठ करके आ गया। सेकंड वाले इनर सेक्शन को डिलीट कर दो, थर्ड वाले कॉलम को भी डिलीट कर दो, चलो ठीक है। अब इसके बाद एक काम करते हैं, फर्स्ट वाले कॉलम में हमें फोटो पुट करना है, तो यहाँ पे आइकॉन तो लेना नहीं होगा हमें, तो मेरे पास मेरा एक फोटो है, उस फोटो को मैं यहाँ पुट कर दूंगा, मतलब तीनों में अपना ही फोटो पुट कर दूंगा, बट आपको आइडिया मिल जाएगा, आप फोटोज वगैरह बाद में चेंज कर सकते हो। तो फोटो दिखाने के लिए बेसिकली हमें कौन सा विजेट लेना होता है, इमेज विजेट लेना होता है। ये मैंने इमेज पुट कर दिया। इसके बाद चूज इमेज पे चलते हैं और मैं अपना फोटो अपलोड करूँगा। सो फोटो कहाँ गया मेरा, ओके, तो यहाँ पर जैसे एक फ़ोटो ये है, एक फ़ोटो ये है, है ना, ये दो फोटोज़ चलो मैं ले लेता हूँ। दोनों एक साथ भी हम मीडिया लाइब्रेरी में अपलोड कर सकते हैं, फिर हमारी चॉइस है कि हम कौन सा वाला चूज़ करना चाहें। चलो ये वाला लगा लेते हैं। सेलेक्ट किया, फोटो देखो यहाँ पे आ गया। अब आपको फ़ोटो का साइज़ कंट्रोल करना है, फ़ोटो छोटा बड़ा कैसे करना होता है, तो सिंपल सा तरीका है। यहाँ पे देखो इमेज साइज़ का ऑप्शन दिया है, आप चाहो तो डेढ़ सौ बाई डेढ़ सौ भी कर सकते हो, छोटा हो जाएगा ये, या आप कस्टम साइज़ भी यहाँ पे दे सकते हो, जैसे कि विद मान लो आपको रखनी है सिर्फ हंड्रेड पिक्सल की, तो हाइट अपने आप एडजस्ट हो जाएगी, फोटो छोटा हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। ये अप्लाई हमने कर दिया। इस आइकन को डिलीट कर देते हैं। यहाँ पे आप नाम अपना दे दो, जैसे मैं अपना नाम दे देता हूँ, चलो Saddam Kassim, ठीक है। अपने बारे में कुछ थोड़ा बहुत लिख देना। आप चाहो तो सोशल मीडिया आइकन्स भी यहाँ पुट कर सकते हो, क्लाइंट के जो सोशल मीडिया पेजेस हैं उनको लिंक भी करवा सकते हो। इस बटन को फिलहाल डिलीट कर देते हैं, इसकी फिलहाल हमें कोई भी ज़रूरत नहीं है, तो इस बटन को हमने यहाँ से डिलीट कर दिया, ठीक है। अब एक सेक्शन मान लो आपका रेडी हो गया, तो दोनों कॉलम्स को पहले डिलीट करो। दोनों कॉलम्स को मैंने डिलीट किया है। अब इस कॉलम को हम क्या करेंगे, डुप्लीकेट करते चले जाएंगे, बस डुप्लीकेट हो गया। तीन कॉलम फटाफट रेडी हो गए। अब हर एक कॉलम में जाना, फोटो बस चेंज करते चलना। यहाँ पे ये वाली फ़ोटो लगा दी मैंने, है ना, नाम चेंज कर देना, यहाँ पे मान लो Saddam Kassim टू डाल दिया मैंने, एंड सो ऑन। फिर से पेज को अपडेट कर देते हैं। यहाँ पे अच्छा एक चीज़ और करनी है, हेडिंग भी हमें चेंज करनी है। मैं इसको लिख दूंगा कस्टमर टेस्टिमोनियल, कस्टमर टेस्टिमोनियल्स, ठीक है। अच्छा, इस सेक्शन में ऊपर से थोड़ा सा आपको you know margin वगैरह ऐड करनी पड़ेगी, तो थोड़ा हम डिस्टेंस ऐड कर दें, जैसे हम मार्जिन कहते हैं टॉप मार्जिन, तो ये भी हमने चलो यहाँ पे ऐड कर दी, दैट्स इट, ठीक। फिर से पेज को अपडेट कर दिया। अगला काम क्या बचा है, अब यहाँ पे न्यूज़ लेटर है, इसकी फिलहाल हमें कोई ज़रूरत नहीं है। मैं अभी कॉन्टैक्ट पेज आपको रेडी करना बताऊंगा, तो उसमें हम बढ़िया सा कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करेंगे, उससे आपको आइडिया मिल जाएगा इसे कैसे क्रिएट करना होता है। अब ये वाला लास्ट सेक्शन है जो फुटर के जस्ट ऊपर दिया हुआ है। ये सेक्शन आपको किसी चीज़ की याद दिला रहा होगा, सबसे टॉप वाला सेक्शन है ना। बस डिफरेंस क्या है, सबसे टॉप वाले सेक्शन के अंदर कंटेंट दूसरा लिखा है, बटन दूसरा है, और जो यहाँ पे बॉटम में शेप डिवाइडर था, नीचे वाले सेक्शन में क्या है, टॉप पे शेप डिवाइडर है, दैट्स इट, और कुछ भी चेंजेस नहीं है। तो हम एक काम करते हैं, ऊपर वाले पूरे सेक्शन को यहाँ से कॉपी करेंगे, देन आफ्टर आते हैं नीचे, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। ये पेस्ट हो गया। अब इसकी सेटिंग में पहले तो चलो स्टाइल में, और यहाँ पे है shaped divider. Right now bottom में माउंटेन था, इसको नन कर दो, बॉटम में कुछ नहीं रहेगा, टॉप पे सेट कर दो माउंटेन, ये लो, है ना। अगर आपको लग रहा है कंटेंट और इस माउंटेन वाले डिवाइडर के बीच में गैप कम है, तो आप क्या करोगे, इस सेक्शन की आप इंटरनल पैडिंग को बढ़ा दो, टॉप पैडिंग जो है इसको बढ़ा दो।
टॉप पैडिंग बढ़ाओगे तो बॉर्डर और कंटेंट के बीच में डिफरेंस आ जाता है, यानी डिस्टेंस आ जाता है, सॉरी ना, डिफरेंस नहीं डिस्टेंस आता है। अब यहाँ पर टेक्स्ट चेंज करना है, ये लिखा है लेट्स गेट स्टार्टेड, तो आपको पता ही है क्या करना है, कंटेंट को फटाफट चेंज कर देंगे बस, और कुछ नहीं करना होता। सेटिंग वेटिंग सब वही चाहिए थी हमें, तो सेम टू सेम सारी सेटिंग हमने ऑलरेडी कॉपी कर ही ली है, ये पेस्ट कर दिया, टेक्स्ट चेंज कर देना। एक नई चीज़ और दिया, सोशल मीडिया आइकन्स, इसको ज़रूर पुट कर लेते हैं। तो सोशल मीडिया आइकन्स के लिए आपको यहाँ पे सर्च करना होगा S O C I L social, ये है सोशल मीडिया आइकन, ड्रॉप कर दो यहाँ पे, ठीक है। बटन को डिलीट कर देते हैं चाहे तो। अभी सोशल मीडिया आइकन आ गए, इसकी सेटिंग लेफ्ट हैंड साइड पे ओपन हो गई। अगर आपके पास फेसबुक का पेज है, इसे एक्सपेंड करो, अपने फेसबुक पेज का लिंक यहाँ पे टाइप कर सकते हो, H T T P S colon slash slash Facebook dot com forward slash web Guru Saddam. ये मेरे फेसबुक पेज का ऑफिशियल यू आर एल है, आप चाहें तो मुझे इस यू आर एल पे जाके भी फॉलो कर सकते हैं पेज को। अगर आप इंस्टाग्राम पे हैं, यहाँ पे मैं इंस्टाग्राम का अकाउंट भी आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये रहा इंस्टाग्राम का आइकन, ठीक है। इंस्टाग्राम का मेरा यूज़र नेम है, पहले तो मैं पूरा यू आर एल ही टाइप कर देता हूँ, I N S T A G R A M dot com forward slash only Saddam. ये ओनली सद्दाम ही मेरा यूज़र नेम है इंस्टाग्राम का। अगर आप यूट्यूब पे हैं तो यूट्यूब का लिंक भी आपको सिंपली इसी तरह से डालना होता है, YouTube dot com forward slash at the rate Saddam Kassim, आप जानते ही हो, एंड I am sure कि आपने सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो इस तरह से आप आइकॉन्स वगैरह ऐड कर सकते हो। यहाँ पे अलाइनमेंट है, लेफ्ट करना है, सेंटर करना है, राइट करना है, तो ये अपने ही कॉलम के अंदर ही लेफ्ट राइट सेंटर वेंटर शिफ्ट होते रहते हैं। अगर आइकन का साइज छोटा या बड़ा करना है या कलर वलर चेंज करना है तो वो सब आपको स्टाइल टैब में मिलेगा। जैसे साइज़ यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, छोटा बड़ा कितना बड़ा आइकन रखना है, वो काफ़ी बड़ा आइकन भी हो जाता है, है ना। तो आप चाहो तो छोटा आइकन यहाँ पे रख सकते हो इस तरह से। पेज को अपडेट कर देते हैं और अपने होम पेज को रिफ्रेश कर लेते हैं। हियर वी गो, ये सबसे टॉप का सेक्शन है, स्क्रॉल डाउन करेंगे, ओके, तो यहाँ पे हमने अभी खूबसूरत से सेक्शंस वगैरह रेडी किए हैं। देन आफ्टर यहाँ पर ये वीडियो भी आ गया, यहाँ पे हमने इमेज लगाई है और इसके बाद ये टेस्टिमोनियल सेक्शन है, एंड देन आफ्टर यहाँ पे बॉटम वाला सेक्शन आ गया। अब एक नई चीज़ आपको और बताता हूँ, किसी भी एलिमेंट में एनिमेशन कैसे लगाते हैं। जैसे मान लो जब ये पेज लोड होगा तो ये इमेज थोड़ी सी एनिमेट होकर के आए, वो कैसे करेंगे। यहाँ पे हम जाते हैं सबसे टॉप पे और इस इमेज को पहले सेलेक्ट करेंगे। हमें इमेज को एनिमेट करना है ना, तो इमेज की सेटिंग में जाएंगे। आपको जाना होगा एडवांस्ड में और यहाँ पे मिलेगा मोशन इफेक्ट्स। ये मोशन इफेक्ट्स आपको सिर्फ एलिमेंटर प्रो प्लगइन में ही मिलेगा। एलिमेंटर प्रो की एक्चुअल कॉस्ट 59 डॉलर्स है, बट ये प्लगइन आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट ले सकते हो, जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ। अगर आप मेरा affiliate link Saddam Kasim dot com forward slash Hostinger use करके Hostinger से वेब होस्टिंग परचेस करते हैं और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म दिया हुआ, उस फॉर्म को फिलअप करके सबमिट करते हैं, तो मैं आपको within five minutes Elementor Pro plugin absolutely free provide करूंगा, जिसकी हेल्प से आप अपनी वेबसाइट पे इजीली डिजाइनिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे मोशन इफेक्ट्स में हम आ गए। अब यहाँ पे दिया हुआ है एंट्रेंस एनिमेशन, मतलब जब वेबसाइट लोड होगी तो कोई एलिमेंट कैसे एंटर करेगा आपके वेब पेज पे। यहाँ पे आप चाहो तो फेड इन करोगे, देखो प्रीव्यू आपको यहाँ पे दिखाई देगा, ठीक है। अभी मैं दूसरा चेंज करता हूँ, फेड इन डाउन, ये ऐसे आएगा। आप चाहो तो फेड इन लेफ्ट कर सकते हो, लेफ्ट से खिसक के आ जाएगा एंड सो ऑन, ठीक है। अभी फिलहाल मैंने इस इमेज पे लगा दिया एनिमेशन। इसके बाद यहाँ पे ये वाली इमेज है, इस पे भी लगा देते हैं। आप किसी भी एलिमेंट पे लगा सकते हो, हेडिंग पे भी लगा सकते हो, बटन पे भी लगा सकते हो। मैं सिर्फ आपको इमेज पे लगा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसके बाद फिर से हम मोशन इफेक्ट्स में आ गए। यहाँ पर एंट्रेंस एनिमेशन है, फेड इन राइट कर सकते हैं या फेड इन बॉटम भी कर सकते हैं, अप वगैरह नीचे से उठ करके आएगा, ठीक। देन आफ्टर यहाँ पे एक और इमेज है, इसमें फेड इन राइट करेंगे ताकि राइट की तरफ से ये इमेज आती हुई दिखाई दे। तो यहाँ पर हमने फेड इन राइट कर लिया। पेज को अपडेट करते हैं और अपने होम पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। आप गौर से देखना इफेक्ट्स, ये देखो इमेज एनिमेट होके आ गई। देन आफ्टर नीचे वाली इमेज भी देखो एनिमेट हो गई, ये एनिमेट हुई, ये देखो एनिमेट होके आ गई, है ना। बहुत बहुत सिंपल है। इसी बात पे भाई चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, आपके सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। तो हमारे प्लान के हिसाब से भाई हमने अपना होम पेज भी डिज़ाइन कर लिया है। अब हमें कॉन्टैक्ट पेज क्रिएट करना है। Contact page is really very very important, उसके ऊपर आपके सारी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन होती है। तो वापस चलते हैं अपने WordPress के डैशबोर्ड में। अब WordPress का डैशबोर्ड कैसे ओपन करते हैं, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पर ये लाइन्स आपको दिख रही हैं, इस पर आप क्लिक करो, देन एग्जिट करना। जब पहली बार आप एग्जिट करोगे तो इस तरह का पॉपअप आएगा, ये आपसे पूछेगा कि एग्जिट करने पे क्या ओपन होना चाहिए WordPress के डैशबोर्ड में। क्या आपको होम पेज का ही बैकएंड ओपन करना है तो यहाँ पे दिस पोस्ट रहना चाहिए, कुछ और ओपन करना है जैसे कि WordPress डैशबोर्ड, तो आप ये चूज़ कर सकते हो। अब मैं चाहता हूँ भाई जब भी मैं एग्जिट करूँ सीधा WordPress का डैशबोर्ड ओपन हो जाए, तो मैंने डब्ल्यू पी डैशबोर्ड किया, अप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे हम स्टे ऑन पेज करके एक बार पहले इस पेज को फिर से अपडेट करना होता है ताकि चेंजेस सेव हो जाएं। अब जब आप एग्जिट करोगे तो ये आपसे नहीं पूछेगा, सीधा देखो WordPress का डैशबोर्ड ओपन हो गया, ठीक है। अब पेजेस में चलते हैं, ऑल पेजेस पे हमने कॉन्टैक्ट पेज ऑलरेडी बना रखा है पहले से ही, ये है कॉन्टैक्ट अस, एडिट करते हैं इसको। और यहाँ पे सबसे पहले सेटिंग करनी होती है एस्ट्रा थीम वाली, कंटेनर लेआउट फुल विद रहेगा और साइड बार रहेगा no side bar, title, bread crumb, featured image, banner area, चारों के चारों डिसेबल करके हमें पेज को पहले अपडेट करना होता है। इसके बाद एडिट विथ एलिमेंटर पे चलते हैं और अब अपना कॉन्टैक्ट पेज रेडी करेंगे। तो सबसे पहले चीज़ मैं चाहता हूँ गूगल मैप डिस्प्ले होना चाहिए, है ना, तो उसके लिए एक सेक्शन लेते हैं। अब गूगल मैप डिस्प्ले करवाने से पहले आपका बिजनेस मैप्स डॉट गूगल डॉट कॉम पर रजिस्टर्ड होना चाहिए। अगर रजिस्टर्ड नहीं है अभी तक तो आप मेरा ये वाला वीडियो जाके देखना, इसमें मैंने डिटेल में हालांकि इंग्लिश में समझाया है कि कैसे आप अपने बिजनेस को गूगल मैप्स पर रजिस्टर करवा सकते हो। इस वीडियो को जाके देखिएगा तो आपका बिजनेस भी गूगल मैप पे यहाँ पर आ जाएगा। जैसे देखो सारे बिजनेस के नाम यहाँ पे दिख रहे हैं ना, मोहल्ला क्लिनिक दिख रहा है, यहाँ पे होटल सिटी पार्क दिख रहा है, दिल्ली हरियाणा वगैरह दिख रहा है। तो इसी तरह से आपका बिजनेस भी यहाँ पे दिखाई देगा। अब मान लीजिए मुझे माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिस का मैप लगाना है, तो मैं यहाँ पे टाइप करूंगा माइक्रोसॉफ्ट, ठीक है। जैसे हम एंटर पुश करते हैं, नियर बाय जो भी माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस होगा वो दिखाई देगा। जैसे देखो ये वाला आ गया, क्लिक करने पे यहाँ पे अपडेट भी हो जाता है, है ना। ये देखो माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस कहाँ दिख रहा है, ये रहा माइक्रोसॉफ्ट, ठीक। हम चाहें तो इसको और जूम इन कर सकते हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट दिख रहा है। अब इस मैप को मैं अपने कॉन्टैक्ट पेज पे लगाना चाहता हूँ, तो पहले तो हमने बिजनेस को यहाँ पे सर्च कर लिया। इसके बाद देखो लेफ्ट हैंड साइड पे यहाँ पे टॉप पे लाइंस दिख रही है, क्लिक करना है इस पे। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा शेयर और एम्बेड मैप, क्लिक करेंगे एक पॉपअप आपके सामने आ जाएगा। इस पॉपअप में आपको एम्बेड अ मैप वाले ऑप्शन पे जाना है और इस एच टी एम एल कोड को कॉपी कर लेना, इस एच टी एम एल कोड को। वापस आएंगे कॉन्टैक्ट पेज पे। अब H T M L code मुझे यहाँ पेस्ट करना है, तो H T M L code H T M L widget में ही पेस्ट होगा। तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं एच टी एम एल, ये है एच टी एम एल विजेट। आप सिंपली ड्रैग करके ड्रॉप कर दो और यहाँ पे आप कोड को पेस्ट कर देना। जैसे आप पेस्ट करोगे गूगल मैप दिखने लग जाएगा। एक काम और कर लेते हैं, इस सेक्शन को पूरा फुल विड्थ करते हैं ताकि बड़ा सा मैप दिखाई देगा। अपडेट कर दो इस पेज को और अपने फ्रंट पेज को रिफ्रेश करेंगे। फ्रंट पेज तो ओपन हुआ ही नहीं है, तो एक काम करते हैं यहाँ से न्यू टैब में व्यू पेज करके ओपन कर लेते हैं। ये देखो गूगल मैप आ गया है ना। कितना इजी है गूगल मैप को डिस्प्ले करवाना। आपने अक्सर कई सारे वेबसाइट्स पे देखा होगा, आप इसको जूम इन जूम आउट सब कर सकते हो, है ना, कमाल की चीज़। तो एलिमेंटर की हेल्प से चीज़ पॉसिबल हो पाती है। अब मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट फॉर्म क्रिएट करना चाहता हूँ, तो फिर से एक सेक्शन ले लेंगे दो कॉलम्स का। यहाँ पर एक हेडिंग लेते हैं, पहले हेडिंग में लिख देंगे write to us, W R I T E, write to us, ठीक है। इस हेडिंग का जो टेक्स्ट कलर है वो चेंज करते हैं, ब्लैक कर देते हैं, और टाइपोग्राफी में जाकर के फॉन्ट साइज थोड़ा सा चेंज करते हैं। फॉन्ट वेट काफ़ी ज़्यादा है, 500 कर दिया हमने ये, ठीक है। अब यहाँ फॉर्म क्रिएट करना है, तो फॉर्म के लिए एलिमेंटर में पहले से ही फॉर्म विजेट दिया होता है, ये है, आप ड्रैग करके ड्रॉप करिए, ये एक डमी फॉर्म आपके सामने आ गया जिसमें नेम फील्ड पहले से ऐड है, ईमेल ऐड है, मैसेज ऐड है। अगर आप कोई और नई फील्ड ऐड करना चाहते हो, जैसे कि फ़ोन नंबर कलेक्ट करना है आपको, तो लेफ्ट हैंड साइड पे देखो तीन टैब यहाँ पे दिख रहे हैं, आप ऐड आइटम पे क्लिक करो। अब फ़ोन नंबर बेसिकली किस टाइप की फील्ड होती है, नंबर टाइप की फील्ड होती है, तो यहाँ से आपको चूज़ करना होगा नंबर, ये रहा नंबर। लेबल में आप टाइप कर दो फ़ोन, P H O N E, और प्लेस होल्डर में टाइप कर दो फ़ोन नंबर। ये प्लेस होल्डर बेसिकली इस बॉक्स के अंदर लिखा हुआ टेक्स्ट होता है और लेबल जो ऊपर लिखा होता है। अब हम चाहते हैं फ़ोन नंबर ऊपर आ जाए, तो यहाँ से उठा के आप ऐसे शिफ्ट कर दो, तीसरे नंबर पे फ़ोन नंबर आ गया। तो जितनी चाहो उतनी फील्ड आप यहाँ से ऐड कर सकते हो। अब बात आती है कि जब कोई भी यूज़र इस फॉर्म को फिल करेगा तो ये सारी डिटेल्स किस ईमेल एड्रेस पे सेंड होगी, वो ईमेल एड्रेस हम कहाँ पे सेट करेंगे। उसके लिए आपको जाना होगा ईमेल्स वाले टैब पे और इस टू वाले बॉक्स के अंदर आप अपना ईमेल एड्रेस पुट कर देना। जब कोई भी यूज़र फॉर्म फिलअप करके सबमिट करेगा तो वो सारी डिटेल इस पर्टिकुलर ईमेल पे ही चली जाती है। अपडेट कर देते हैं इस पेज को। अब राइट हैंड साइड पे हम कुछ एड्रेस वगैरह अपना पुट करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे इस हेडिंग को डुप्लीकेट करते हैं और उठा के सेकंड वाले कॉलम में डालेंगे और कंटेंट में जाकर के यहाँ पे ऐसा कुछ लिख देते हैं, लोकेट अस, ठीक है। आप जो चाहो वो टेक्स्ट लिख सकते हो। अब एड्रेस और फ़ोन नंबर, फैक्स वगैरह दिखाने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं आइकॉन लिस्ट। आइकन लिस्ट जो सबसे बढ़िया विजेट है मुझे लगता है पर्सनली, और मैं हमेशा एड्रेस वगैरह के लिए यही वाला विजेट यूज़ करता हूँ। तो ऑलरेडी मैं आपको पहले भी होम पेज पे दिखाई चुका हूँ कैसे यूज़ करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम एड्रेस पुट कर देते हैं, जैसे कि लेन नंबर वन टू थ्री नज़ीराबाद, मैं नज़ीराबाद सतना से हूँ बेसिकली, सतना, और यहाँ पे मैंने टाइप कर दिया एम पी, ठीक है। तो ये बेसिकली एड्रेस के लिए हो गया। अब यहाँ पे आप एड्रेस के लिए आइकॉन भी चूज़ कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ मैप, तो ये रहा मैप, है ना, ये एड्रेस को बेटर रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद इसे ही डुप्लीकेट कर लेते हैं और यहाँ पे हम पिन कोड भी टाइप कर देते हैं, P I N C O D E। तो यहाँ पे ऐसा कुछ टाइप कर दिया four eight five zero zero one, okay. Pin के लिए भी सेम यही वाला आइकॉन रख लेते हैं, डुप्लीकेट करते हैं। अब फ़ोन नंबर के लिए बेसिकली हम यहाँ पे चूज़ करेंगे फ़ोन, है ना। फ़ोन नंबर को फ़ोन वाला आइकन बेटर रिप्रेजेंट करता है और यहाँ पे आप कुछ भी फ़ोन नंबर डाल सकते हो, one two three four five six seven eight nine ten, कुछ भी नंबर डाल सकते हैं। हालांकि ये मेरा नंबर नहीं है, ये ये मैंने जैसे एक फेक नंबर डाल दिया है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे आप चाहो तो फैक्स वगैरह डिटेल भी पुट कर सकते हो। तो फैक्स में कोई भी नंबर हो, जैसे ज़ीरो छिहत्तर बहत्तर और two double three double seven three, ऐसा कुछ भी डाल सकते हैं। आइकॉन यहाँ से आप चेंज कर लेना, टाइप करोगे एफ ए एक्स फैक्स, तो ये फैक्स का आइकॉन आपको यहाँ पे मिल ही जाएगा। देखो फैक्स का आइकन भी आ गया। अगर आपको ईमेल एड्रेस ऐड करना है तो यहाँ पे पहले आप ईमेल एड्रेस पुट कर दो, जैसे मैं पुट कर देता हूँ Saddam Kassim dot I G B at Gmail dot com. और ईमेल को रिप्रेजेंट करता है सबसे बढ़िया icon envelope, E N V होगा, है ना, ये है एनवलप, ये ईमेल रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद आपको you know icon का कलर वगैरह चेंज करना है तो आइकन में जाओ, यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हो, जैसे मैं आपको पहले भी करके बता चुका हूँ। तो यहाँ पर हम कलर पैलेट का यूज़ कर लेंगे। आइकन साइज बड़ा करना हो भाई तो यहाँ से बड़ा कर लेना, अगर गैप ऐड करना है तो यहाँ से गैप ऐड कर लेना, that is completely up to you. बाकी सोशल मीडिया आइकन्स वगैरह आप पुट कर ही लोगे। अब हम अपनी चेकलिस्ट चेक कर लेते हैं। तो भाई हमने यहाँ पे कॉन्टैक्ट पेज भी रेडी कर लिया है। अब एक फ्री लोगो डिज़ाइन करते हैं। लोगो डिज़ाइनिंग के लिए आपको सबसे बढ़िया वेबसाइट ओपन करनी है कैनवा डॉट कॉम। कैनवा पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगो डिज़ाइन कर सकते हो। हालांकि मैं तो पेड वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, बट आप फ्री वाले वर्जन से भी अच्छा खासा लोगो बना सकते हो। सबसे पहले आप साइन अप कर लेना इस वेबसाइट पे आकर के, फेसबुक जीमेल से जैसे साइन अप करना हो। उसके बाद आपको ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। सबसे टॉप पे यहाँ पे दिया है क्रिएट अ डिज़ाइन, इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे कस्टम साइज में जाकर के लोगो का एक साइज हम देते हैं। साइज ऐसा हो सकता है 250 पिक्सल विद रहेगी और यहाँ पे हम 70 पिक्सल हाइट ले लेते हैं, ठीक है। हमेशा लोगो आप ऐसा ही लेना ताकि हेडर में बेटर तरीके से वो सेट हो जाएगा। क्रिएट अ न्यू डिज़ाइन पे क्लिक करेंगे और न्यू टैब में आपके सामने डिजाइनिंग एरिया ओपन हो गया, ठीक है। अब इसमें आप अपना लोगो डिजाइन करोगे। अब मान लीजिए हमारी जो वेबसाइट है बेसिकली डिजिटल मार्केटिंग इंडस्ट्री से रिलेटेड है, तो यहाँ पे हम एलिमेंट्स में जाएंगे और सर्च करेंगे डिजिटल मार्केटिंग, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी सारे ग्राफिक्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे कि ये वाला ग्राफिक है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे राइट हैंड साइड पे ऐसे आ जाएगा। ये आइकन कहीं ना कहीं डिजिटल मार्केटिंग को रिप्रेजेंट करता है, तो हमने यहाँ पे आइकन ले लिया। इसके साथ अगर मुझे टेक्स्ट भी ऐड करना है तो लेफ्ट हैंड साइड पे ये दिया है टेक्स्ट वाला ऑप्शन। यहाँ पे काफ़ी सारे फॉन्ट स्टाइल्स आपको देखने को मिलते हैं, जैसे ये वाला अगर आपको पसंद आ रहा है बस क्लिक कर देना, राइट हैंड साइड पे आ जाएगा। आप इसे उठा के यहाँ पे राइट में शिफ्ट कर सकते हो। कोई भी टेक्स्ट अगर आपको चेंज करना है, सबसे पहले इसको अनग्रुप करते हैं ताकि ऊपर वाली लाइन और नीचे वाली लाइन दोनों डिस्कनेक्ट हो जाएंगी।
अनग्रुप कर दिया हमने, दोनों अलग अलग हो गए। अब टुडे में मान लो मुझे ऐसा कुछ लिखना है, जैसे कि हमारी वेबसाइट का ही नाम है हाउ टू, तो मैंने हाउ टू लिख दिया और नीचे वाले लाइन में हम क्या लिखेंगे, सर्च। तो यहाँ पे लिख देते हैं S E A R C H search, ठीक है। तो हाउ टू सर्च मैंने लिख दिया। अगर आपको हाउ टू का साइज़ बड़ा करना है और, तो यहाँ पे फॉन्ट स्टाइल का ऑप्शन दिया होता है, मतलब फॉन्ट साइज़ वगैरह का, या फिर आप इस कॉर्नर को भी ऐसे स्ट्रेच करोगे तो भी साइज़ बड़ा हो जाएगा। इसी तरह सर्च का भी साइज़ बढ़ाना हो तो आप ऐसे बढ़ा सकते हो, ठीक है। सब कुछ बहुत बहुत ईजी है कैनवा में भी, और कैनवा की हेल्प से आप अमेजिंग लोगोज डिज़ाइन कर सकते हो। तो ये भाई हमने लोगो बना लिया। अगर आपको कलर वगैरह चेंज करना है तो आप सिंपली पहले तो किसी भी एक टेक्स्ट को सेलेक्ट करोगे, इसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलता है टेक्स्ट कलर का। तो यहाँ पे हम जाते हैं और कोई सा भी कलर आप यहाँ से चूज कर सकते हो, जैसे पर्पल कलर है या कोई सा भी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स हैं, तो that is completely up to you. फिलहाल मैं ऑरेंज पे ही छोड़ूंगा। अब हमें इस लोगो को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए टॉप राइट कॉर्नर पर शेयर का ऑप्शन मिलता है, आपको जाना होगा डाउनलोड में। यहाँ पे मेक श्योर फाइल टाइप आपकी होनी चाहिए पीएनजी, पीएनजी टाइप का ही ये बेसिकली ग्राफिक होना चाहिए, पोर्टेबल नेटवर्क ग्राफिक। इसके बाद सिंपली हम डाउनलोड कर लेंगे, कुछ ही सेकंड्स में ये हमारे कंप्यूटर पे डाउनलोड हो जाएगा। देखो डाउनलोड हो गया, ये लोगो आ गया। एक्चुअल लोगो ये है। यहाँ पे डिजाइनिंग स्क्रीन हमें बड़ी दिखाई देती है, बट जो साइज हमने दिया है उसी साइज का लोगो निकल करके आता है। अब इस लोगो को हम अपने हेडर में पुट करेंगे। हमारा अगला काम ही है कि हमें अपना हेडर डिजाइन करना है और कस्टम हेडर डिजाइन करेंगे एलिमेंटर की हेल्प से। तो सबसे पहला काम करते हैं, डैशबोर्ड ओपन करेंगे। अब हमें खुद का हेडर डिजाइन करना है, तो कैसे डिजाइन करेंगे, आपको टेम्पलेट्स में जाना होगा। यहाँ पे दिया होता है theme builder, let's click on it. फिर से एलिमेंटर का इंटरफेस ओपन होगा। हेडर बनाना है तो यहाँ पे दिया है हेडर टेम्पलेट का ऑप्शन, क्लिक कर दो, एक नई स्क्रीन लोड हो जाएगी एलिमेंटर वाली। इस पॉपअप को बंद कर देना। यहाँ पे ले लेते हैं एक सेक्शन, ये सेक्शन आ गया। इस सेक्शन के अंदर एक इनर सेक्शन भी लेंगे, तो ये आ गया इनर सेक्शन, ठीक है, इतना हो गया। लोगो बेसिकली एक ग्राफिक होता है, एक इमेज होती है। तो लोगो दिखाने के लिए हमें कौन सा विजेट लेना पड़ेगा, इमेज विजेट लेना होगा। ये हमने ड्रॉप कर दिया। अब आप जाएंगे सीधा चूज इमेज में, जहां पर भी आपने लोगो को डाउनलोड कर रखा है उसे आप सीधा अपलोड कर दो। तो ये लोगो भी हमने अपलोड कर दिया, लोगो यहाँ पे आ गया। पहले वाले कॉलम की विड्थ को कम कर दो, बहुत बड़ी विड्थ है, जब विड्थ कम होगी तो लोगो भी अपने आप छोटा हो जाएगा, है ना। दूसरे वाले कॉलम में मुझे मेन्यूज़ दिखाने हैं, तो ये है WordPress मेन्यू का विजेट जो मेन्यू दिखाने का काम करता है। बट इससे पहले आपको अपीयरेंस में जाकर के मेन्यूज़ क्रिएट करने होंगे, ठीक। ये मेन्यू आ गए, इसे आप यहाँ पे ऐसे शिफ्ट कर दो, देखो सारे के सारे मेन्यू आ गए। इसका ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो गया है। अलाइनमेंट कर देते हैं राइट, सब राइट में शिफ्ट हो जाएंगे। स्टाइल में जा करके यहाँ पे टाइपोग्राफी थोड़ी चेंज करेंगे, पहले कलर चेंज करते हैं, ब्लैक कर देते हैं, ठीक है। इसके बाद टाइपोग्राफी में जाते हैं, यहाँ पर वेट 400 कर देंगे, ठीक, 400 में थोड़ा लाइट फॉन्ट अच्छा लगता है। अब आप देखो यहाँ पे होवर स्टाइल, जैसे मैं माउस रखता हूँ तो लाइन बन के आती है, है ना। आप चाहो तो इस स्टाइल को चेंज कर सकते हो, इसे हम कहते हैं पॉइंटर। तो यहाँ पे देखो लेआउट में, सॉरी कंटेंट में लेआउट में दिया होता है पॉइंटर, अंडरलाइन। आप ओवरलाइन करोगे देखो इस तरह का दिखाई देगा, लाइन ऊपर आ जाएगी। अगर आप यहाँ पे डबल लाइन करोगे तो ऊपर नीचे दोनों तरफ लाइन आएगी। अगर आप इसको फ्रेम्ड करते हो तो फ्रेम ऐसा दिखाई देगा, है ना। तो ये आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हो।
अभी फिलहाल हमने एक हेडर बनाया है जिसमें लोगो पुट किया है और यहाँ पे मेन्यूज पुट किए हैं। अब एक बार इस पेज को पब्लिश करते हैं। यहाँ पे बेहद इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं आपको बताने वाला हूँ। जब आप पब्लिश करते हो किसी भी हेडर टेम्पलेट को तो यहाँ पे आपको कंडीशन ऐड करनी होती है। ये जो आपने कस्टम हेडर बनाया है, कस्टम का मतलब खुद से डिजाइन किया है हेडर, इसको आप कहाँ दिखाना चाहते हो, तो हम यहाँ पे चूज करेंगे इंक्लूड एंटायर साइट, पूरी वेबसाइट पे दिखना चाहिए। ऐड कंडीशन कर दिया, अपने आप यहाँ पे आ जाएगा। सेव एंड क्लोज कर देना, दैट्स इट. अब जब आप अपने होम पेज को रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे देखो हेडर दूसरे तरीके से बन के आ गया, लोगो भी आ गया और यहाँ पर मेन्यूज भी बन करके आ गए। तो बेहद ईजी है हेडर क्रिएट करना। इसी तरह से अब आपके लिए होमवर्क रहेगा, आप फुटर क्रिएट करोगे। फुटर क्रिएट करने के लिए हिंट दे रहा हूं मैं आपको, है ना। हिंट क्या है आपके लिए, सिंपली आप टेम्पलेट्स में जाओगे थीम बिल्डर पे और यहां पर आप चूज करोगे फुटर, क्लिक करना, उसके बाद एलिमेंटर की स्क्रीन लोड हो जाएगी। जो भी डिजाइनिंग आप कर दोगे ना उस पेज पे, जो भी कंटेंट पुट करोगे वो सब यहाँ फुटर में दिखाई देगा। ये वाला फुटर हट जाएगा कंप्लीटली, आपका बनाया हुआ फुटर दिखाई देगा। तो इस तरह से कस्टम हेडर और कस्टम फुटर डिजाइन करते हैं। अब एक बहुत बड़ी कमी मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। अभी हमारा डोमेन नेम क्या है, how to search dot in. जब मैं इस डोमेन को ओपन करता हूँ तो यहाँ पे हेलो वर्ल्ड लिख के आता है, हमारा होम पेज नहीं आ रहा है। मैं फिर से एक बार रिफ्रेश करता हूँ, होम पेज नहीं आया। बट जब मैं होम मेन्यू पे क्लिक करता हूँ तो होम पेज आता है। ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है, हमने एक पेज बनाया है होम नाम का। हमें मालूम है ये होम पेज है, WordPress को तो नहीं मालूम ना। हमें WordPress को बताना पड़ेगा भाई कि जब कोई भी यूजर आपका मेन डोमेन ओपन करेगा how to search dot in तो उसे होम पेज दिखाओ। तो ये सेटिंग हमें करनी पड़ेगी। कहाँ से होती है? आप जाओगे WordPress के डैशबोर्ड में, यहाँ पे दिया है ये सेटिंग्स वाला ऑप्शन और आपको इसके अंदर मिलेगा रीडिंग। तो right now your home page displays your latest post. अभी हमारा होम पेज हमारी लेटेस्ट पोस्ट को डिस्प्ले करता है। आपको चूज करना होगा स्टैटिक पेज और होम पेज वाले ड्रॉप डाउन में से आप उस पेज को चूज कर दो जिसको आप एज अ होम पेज दिखाना चाहते हो। तो मैंने होम को चूज किया है, सेव चेंजेस पे क्लिक कर देते हैं। अब जब हम अपने होम पेज को रिफ्रेश करेंगे, मतलब मेन डोमेन पे जब विजिट करेंगे, तो आप देखना होम पेज दिखाई देगा। ये कैश मेमोरी का इशू है, एक बार कैश क्लियर कर देते हैं। ये देखो मेन डोमेन पे हमारा होम वाला पेज दिख रहा है। तो ये गलती मोस्टली लोग करते हैं, इसलिए ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर आपको हमेशा सेटिंग करनी होती है कि जिस पेज को आप एज अ होम पेज बनाना चाहते हो, जिस पेज को फ्रंट पेज बनाना चाहते हो, उसे आपको सेट करना होता है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके काम कर रहा होगा। प्लीज़ इसी बात पे वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ये दो ढाई घंटे का जो you know session होता है, जो वीडियोज़ हम लोग रिकॉर्ड करते हैं, इसमें बड़ी मेहनत लगती है, कई दिन लग जाते हैं एक ही वीडियो रेडी करने में। तो आपसे बस इतनी गुजारिश होती है कि एक लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे और जैसा भी आपको वीडियो लगा है कमेंट करके बताएंगे, बस वही समझ लीजिए हमारे लिए एक रिटर्न गिफ्ट है आपकी तरफ से। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके काम कर रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।